तो जय हिंद दोस्तों, मैं विक्की वर्मा और आप सभी का स्वागत है हमारे इस आज की क्लास में। आज की क्लास में 3rd Semester का सब्जेक्ट लेके आ गया हूँ Environmental Science, मीन्स आपका पर्यावरणीय विज्ञान की बात करेंगे। मतलब विज्ञान वर्ड आया है तो मतलब चैप्टर के अंदर जो सिलेबस है वो विज्ञान से ही रिलेटेड होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने सिलेबस पे एंड then फिर स्टार्ट करेंगे हम अपने क्वेश्चंस को, क्योंकि क्वेश्चंस के थ्रू ही आपके इस पूरे सिलेबस को हम कवर करवाए जाते हैं। इसके अंदर एक वर्ड और ऐड किया गया है, थ्योरी इनटू प्रैक्टिस। थ्योरी तो रहेगा, उसके साथ साथ आपको प्रैक्टिकल नॉलेज प्रैक्टिस भी करवाया जाएगा। तो इसके लिए हम बात करते हैं। सबसे पहले इसे 3 यूनिट में डिवाइड किया गया है आपके पूरे सिलेबस को, जिसमें आपका फिफ्थ, सिक्स्थ एंड सेवन्थ, इसमें बोथ मीडियम में कवर किया जाएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों बच्चों को मजा आने वाला है। देखो सबसे पहला आपका आता है global environmental issues and policies, मतलब वैश्विक पर्यावरणीय मुद्दे एंड नीतियाँ। मतलब कौन-कौन से ग्लोबली आपके Environmental issues, मतलब सबसे पहला ही होता है पॉल्यूशन कही जाए तो, है ना। तो पॉल्यूशन के ऊपर कौन-कौन से लॉज बनाए गए हैं, Environmental issues के पॉलिसीज क्या-क्या बनाई गई है, वो सभी चीजें देखेंगे। Then आपका आता है six unit biodiversity and conservation. Biodiversity मतलब क्या होता है, क्वेश्चन भी आएगा, अभी मैं यहीं पे बता देता हूं आपको। बायो एंड डाइवर्सिटी वर्ड है यहाँ पे। अब बायो मतलब आप जानते हो कि जीव होता है और डाइवर्सिटी मतलब होता है विविधता। जीव जंतु की अलग-अलग प्रकार जो पाए जाते हैं उसे ही हम Biodiversity कहते हैं। या फिर यहाँ पे आप पेड़ पौधों की भी कह सकते हो, पेड़ पौधों में भी बहुत तरह तरह के पौधे पाए जाते हैं, जंगलों में जाके देखो आपको पता चल जाए। तो यहाँ पे जैव विविधता और उनके संरक्षण कैसे किया जाएगा, उन सब चीज़ों की बात करें, क्योंकि धीरे धीरे कुछ पौधे कुछ जानवर ऐसे होंगे जो आपको पहले जो दिखते थे वो अब दिखते भी नहीं होंगे। तो वो धीरे-धीरे कहाँ चले गए, वो लुप्त हो गए, वो धीरे-धीरे खत्म होते गए। उनका रीज़न क्या है, उन्हीं के लिए कंजर्वेशन के लॉज बनाए गए कि भैया इन्हें बचा के रखो, आगे वाली पीढ़ियाँ भी तो इन्हें देखे, है ना। तो इसके ऊपर 4 यहाँ पे चैप्टर्स है, Biodiversity and थ्रेट्स, मतलब जैव विविधता और जो इसका खतरा होता है जैव विविधता के, उसके ऊपर हम बात करेंगे इस चैप्टर में। फिर Biodiversity and its conservation, जैव विविधता एंड उसका संरक्षण कैसे किया जाए उसके ऊपर पूरी बात की जाएगी। Sustainable development, मतलब अपना जो आज के टाइम पे जैसे कोयला और पेट्रोलियम का अंधाधुंध यूज किया जा रहा है इस टाइम पे, है ना, उसका यूज कर रहे हो किसी चीज़ का, तो आगे की चीज़ों को देख के आगे के फ्यूचर के जो लोग आने वाले हैं उनको भी इसका फ़ायदा मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि अपने आप ही सारा फ़ायदा उठा लो, उनको कुछ मिले ही ना। फिर sustainability की बात भी करेंगे, सतत विकास एवं स्थायित्व का भी बात करेंगे, Global environmental issues की बात करेंगे। फिर हम आते हैं सेवन्थ यूनिट पे। सेवन्थ यूनिट में आप इन्वायरमेंटल लॉज कौन-कौन से बने, इन्वायरमेंटल लॉज की बात करोगे, है ना, 1972, 1974, 1986, ये सारे लॉज की बात की जाएगी इसके अंदर, ठीक है। भारत में पर्यावरणीय कानून और पर्यावरण विधान का। फिर उसके बाद Human community and Environment की बात करेंगे, मानव समुदाय और पर्यावरण की बात करेंगे, कैसे कैसे समुदाय हैं पर्यावरण पे, कैसे कैसे वो रिलेटेड होते हैं। रिलेशन हर चीज का याद रखना। यहाँ पे हम बात करेंगे एक पारिस्थितिकी तंत्र का, एक सिस्टम का, जो सिस्टम एक सिस्टम दूसरे पे डिपेंडेंट है। जैसे हम जो है खाने के लिए पेड़ पौधों पे डिपेंडेंट होते हैं, अगर पेड़ पौधे नहीं तो हम नहीं, तो एक एक पारिस्थितिकी बन जाता है, मतलब एक रिलेशनशिप बन जाता है, उस रिलेशनशिप के बारे में बात करेंगे। फिर इन्वायरमेंटल मूवमेंट की बात करेंगे, मतलब यहाँ पे हम भारत में पर्यावरण आंदोलन कौन से, सबसे पहला और फेमस जो होता है हमारा वो चिपकू आंदोलन, सबके सब जानते हैं, तो ये सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। फिर Disaster management, भूकंप आ गया, साइक्लोन आ गया, इन सब चीज़ों के बारे में, आपदा प्रबंधन। फिर practical understanding the environmental science, आप फिर इसके बाद प्रैक्टिकल अंडरस्टैंड करोगे कि Environmental Science होता क्या है। साइंस है भैया, तो इन्वायरमेंटल में साइंस वर्ड आया है तो साइंस आपको थोड़ा तो मजा दिलाएगा। साइंस मतलब ही होता है इंटरेस्ट, है ना। तो हम यहाँ पे एक छोटा सा एक मैंने माइंड मैप बनाया है जिसे आप इजीली रिमेंबर कर पाओ ना, तो आपके लिए बहुत इजी होगा इस क्वेश्चन को करने के लिए अगर Biodiversity से आता है तो। तो क्या करना है, जैसे मैंने यहाँ पे Biodiversity and its conservation, क्या होता है Biodiversity, उसको डिवाइड किया गया कि Biodiversity कैसे कैसे इकोलॉजिकल होता है, स्पीसीज होता है, ठीक है, एंड जेनेटिक होता है। इन तीन भागों में Biodiversity को कन्वर्ट किया गया। फिर यहाँ पे स्पीसीज रिचनेस क्या होती है, फिर यहाँ पे स्पीसीज इवननेस क्या होता है, फिर ग्लोबल Biodiversity क्या होती है, फिर कंजर्व कैसे कर सकते हो, कंजर्व के तरीके, ex situ, in situ conservation, तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे डिवाइड कर दी गई है। इन्हीं को मैं आगे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन, हिंदी में देखो कुछ वर्ड्स ऐसे आएंगे जैसे लग रहा हो कि बहुत ज्यादा खतरनाक है, तो वहां पे इकोसिस्टम जैसे ये शब्द है, अगर आपको साइंस की लैंग्वेज में वो चीज नहीं पता तो यहाँ पे मैंने अपनी लैंग्वेज में यहाँ पे एक्सप्लेन भी कर दिया और यहाँ की पॉइंट दे दिए जो और मजे आएंगे आपको इस नोट्स को पढ़ने में। क्या है सबसे पहला, what is biodiversity, write their type and method of measuring biodiversity, मतलब जैव विविधता क्या है और जैव विविधता के मापन के प्रकार एवं तरीके लिखिए। यहाँ पे हम इसकी बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पे जैव विविधता होता क्या है। तो मैंने ये भी बताया ना अभी कि जितने प्रकार के, जितने तरह तरह के एनिमल हो गए, प्लांट्स हो गए, पौधे, पक्षी, जीव जंतु जो पाए जाते हैं अलग अलग तरह के, उन्हें ही हम जैव विविधता का प्रकार कहते हैं। दुनिया में देखा जाए तो एक स्टेप में किसी को देख रहे हो तो दूसरे स्टेप में आप दूसरे जानवर को देखोगे, तीसरे स्टेप में तीसरे जानवर को देखोगे। कैसे है ये अलग अलग स्पीसीज, डॉग है, कैट है, फिर अब छोटे होते हैं फिर बड़े होते हैं, तो यही चीज तो है, यही चीज आपकी Biodiversity कहलाती है। और Biodiversity आपका एक इकोसिस्टम को बनाती है। इकोसिस्टम का मतलब होता है पारिस्थितिकी तंत्र, मतलब एक इंसान दूसरे इंसान पे किस तरीके से डिपेंडेंट है, यही एक इकोसिस्टम का रोल बनाती है। लाइक जो आपका ह्यूमन बीइंग है वो खाने के लिए किस चीज पे डिपेंड है, पेड़ पौधों पे। पेड़ पौधे अगर फोटोसिंथेसिस करेंगे, खाना बनाएंगे, तभी जाके खाना उनका जो फल है वो तोड़ेंगे और उनको हम खाना बना के खा पाएंगे। तो हम उन पे पूरा का पूरा डिपेंडेंट होंगे, एक इकोसिस्टम बनाया जाता है। डॉग जो होता है क्या करता है, डॉग को अगर देखा जाए तो वो कैट के ऊपर डिपेंडेंट है, देख लेगा तो उसके पीछे ही भागना स्टार्ट हो जाता है। कैट किस पे, रैट को देख ले, चूहे को देख ले, वो उसके पीछे। तो एक इकोसिस्टम बना रही है ना, ये एक सिस्टम है और ये एक सिस्टम को जो बनाती है वो इकोसिस्टम एक जना दूसरे के जने के साथ रिलेशन बना के चलता है, इसी को हम इकोसिस्टम कहते हैं। तो तरह तरह के लोग जो होते हैं जो आपके सिस्टम में पाए जाते हैं और वो एक इकोसिस्टम।
को बनाते हैं, इसी को आप Biodiversity का नाम देते हो। अब मीनिंग ऑफ Biodiversity में यहाँ पे क्या किया गया है, Biodiversity के टाइप्स में, मतलब मीनिंग क्या है इस Biodiversity का, साइंटिफिक मीनिंग। अभी तक तो मैं जो बता रहा था वो आपके लिए एक सिंपल मीनिंग थी। साइंटिफिक मीनिंग की बात की जाए तो यहाँ कहा जाता है कि Biodiversity में आपके जितने प्रकार के पेड़ पौधे हो गए, जीव जंतु हो गए, अलग अलग तरह के जो बायोलॉजिकल पाए जाते हैं जैव विविधता में, उन्हीं को हम Biodiversity कहते हैं। और इसके अंदर आपके सभी जीव जंतु इसमें मिक्सअप होते हैं। तो ऐसा नहीं कह सकते कि हम ओनली एक को लेके चलेंगे, सभी जो होते हैं जीव जंतु इसमें पाए जाते हैं, इन्हें हम Biodiversity कहते हैं। तो मीनिंग आपका ये हो जाता है। देन एक साइंटिस्ट ई ओ विलियमसन, जिन्होंने 1988 के अंदर साइंटिफिक रूप में बोला कि जो Biodiversity पाई जाती है वो जीन्स के कारण पाई जाती है। किसके कारण पाई जाती है? जीन्स। अब जीन्स आप जानते हो ना, सिंपल सी बात में गुणसूत्र कहते हैं एक ह्यूमन बीइंग के अकॉर्डिंग। तो हमारे अंदर गुणसूत्र होता है ना, बोलते हैं ना यहाँ पे कि इसके अंदर जो नाक है वो मम्मी पे गया है, मुंह जो है पापा पे गया है, तो ऐसे ऐसे चीजें हम बोलते हैं ना, ये किसके कारण आती है? जीन्स के कारण ही पेरेंट्स से बच्चे के अंदर आती है। तो वहीं पे जीन्स वर्ड जो मैंने उस तरीके से एक्सप्लेन किया, बट यहाँ पे जो Biodiversity पाई जाती है वो जीन्स की वजह से ही मिलती है और वो अलग अलग जंतुओं में अलग अलग होती है, सब में अलग अलग तरह के पाई जाती है। तो जीन्स ही आपके Biodiversity का रीजन बनता है। यहाँ पे Biodiversity और जैव विविधता में बिना जीवन कायम नहीं रह सकता। सपोज मानो कि पूरी की पूरी जो एक एरिया के अंदर जो लोग रह रहे हैं वो सभी एक ही जीन्स के अगर बन गए और उन सभी में उनकी लिमिटेशन है कि टेम्परेचर बढ़ते ही वो सारे के सारे मर जाएंगे। और सपोज मानो कि अभी ग्लोबल वार्मिंग हुआ, वहां का टेम्परेचर बढ़ा, तो उस एरिया के तो सारे के सारे जने एक ही साथ मर जाएंगे, वो जगह तो खाली हो जाएगी। तो इसलिए जीन्स में जो है वो अलग अलग तरह के जीन्स होने की वजह से कुछ टेम्परेचर को झेल पाएंगे, कुछ नहीं झेल पाएंगे। तो इसकी वजह से कुछ जो झेल पाए वो तो रह जाएंगे और जो नहीं झेल पाए वो मर जाएंगे। तो इस तरीके से जैव विविधता जरूरी है, मीन्स आपकी Biodiversity जरूरी है, ये बताते हैं ई ओ विलियमसन 1988 में। अब आते हैं हम टाइप्स पे। तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। एक आपका डाइवर्सिटी जो है वो जेनेटिक है, स्पीसीज है एंड इकोसिस्टम के अकॉर्डिंग है जैव विविधता। जेनेटिक की बात करें हम सबसे पहले तो वो आपका आता है अनुवांशिक विविधता। अनुवांशिक मतलब अभी जीन की बात की ना मैंने, वही है, उसमें अलग कुछ नहीं है। अब क्या होता है कि जैसे पर्यावरण की स्थिति, ये इन्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि इन्वायरमेंट कैसा है जेनेटिक वाला। अब सपोज मानो अभी मैंने एग्जांपल दिया, वही एग्जांपल इसके अंदर ले लो। एक जना जो है वो टेम्परेचर झेल सकता है, एक जना टेम्परेचर नहीं झेल सकता। टेम्परेचर बढ़ गया तो जो नहीं झेल सकता वो खत्म, जो झेल सकता वो बच जाएगा। तो ये जेनेटिक जो डाइवर्सिटी है वो होनी जरूरी है, तभी ये आपका इकोसिस्टम चल सकता है, अदरवाइज इकोसिस्टम नहीं चलेगा। तो जेनेटिक स्पीसीज में क्या होती है, जो प्रजातियां होती है व्यक्ति के भीतर, उनके बीच अनुवांशिक जानकारियों की भिन्नता होती है। अनुवांशिक जानकारी मतलब अलग अलग तरह के जीन्स उनमें पाए जाते हैं, ताकि आपकी जो पर्यावरणीय परिस्थिति की जो होती है उसकी वजह से आपकी वो जेनेटिक चीजें कम होती है और उसकी वजह से वो चीज जो इन्फॉर्मेशन ट्रांसफर हो रहा है वो ट्रांसफर हो पाता है, जिसमें जीनोटाइप और फेनोटाइप की जो संख्या होती है वही डिपेंड करती है। तो जेनेटिक वाला आई थिंक आप समझ गए होंगे। कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। फिर आता है आपका स्पीसीज डाइवर्सिटी। स्पीसीज डाइवर्सिटी मतलब प्रजातीय विविधता। अब आपने देखा होगा अलग अलग लोग अलग अलग प्रजातीय विविधता मिलती है अलग अलग जगह पे। आप देखोगे प्रजातीय ठंडी जगह पे चले जाओ तो वहां पे आपको गर्म वाला इंसान तो दिखेगा नहीं, या फिर यहाँ पेंगुइन को ठंडे इलाके से लाके गर्मी जैसे इलाके में लाके रख दोगे तो वो क्या जिंदा रहेगी? नहीं रहेगी ना। तो वो स्पीसीज विविधता भी दिखती है और वो विविधता किस अकॉर्डिंग, उनके स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग होती है। तो प्रजातीय विविधता होती है वो एनवायरमेंटल के अकॉर्डिंग प्रजाति की सापेक्ष बहुतता को कहते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि सिंपल सी बात कही जाए तो स्पीसीज विविधता जो होती है अलग अलग लोगों में अलग अलग पाई जाती है और इसके कारण आपकी जो विविधता होती है प्रजातियों की संख्या पर डिपेंड करती है। तो स्पीसीज विविधता मतलब समझ गए, अलग अलग जगह पे अलग अलग हो। अब इकोसिस्टम डाइवर्सिटी, अभी मैंने पेंगुइन वाला एग्जांपल दिया कि जानवर अलग अलग है, अब यहाँ पे इकोसिस्टम डाइवर्सिटी के अंदर इन्वायरमेंट अलग अलग है। इन्वायरमेंट मतलब ठंडा इलाका, गर्म इलाका, इन सब चीजों के लिए इकोसिस्टम बना हुआ है। तो एक पारिस्थितिकी तंत्र विविधता भी होती है जिसके अंदर क्या होता है आपका इकोसिस्टम डाइवर्सिटी होती है, जिसमें आपका ट्रॉपिक लेवल में कैसे कैसे लोग रह रहे हैं, यही आपकी विभिन्नता जो होती है वो इसमें पाई जाती है। तो विभिन्न पारिस्थितिक तंत्रों में बड़ी विविधता है जिसमें विशिष्ट प्रजातियां ये पारिस्थितिकी तंत्र के निवास स्थल और उसकी प्रजातियों के अंतर के अनुसार मिलते हैं। मतलब किस तरीके से उनका रहन सहन है वो अपने अकॉर्डिंग रहेंगे। अब ठंडे इलाके वाले लोग तो गर्म इलाके में नहीं रह जाएंगे ना, वो इकोसिस्टम के अकॉर्डिंग रह सके। तो इस तरीके से तीन चीजों में उनकी डाइवर्सिटी को डिवाइड कर दिया गया, एक genetic, species and ecosystem. Then आपका आता है यहाँ पे मेथड ऑफ मेजरिंग, मतलब कैसे आप बायोडाइवर्सिटी कैसे आप मेजर कर सकते हो कि डाइवर्सिटी कहाँ कैसी है। तो इसमें तीन टाइप्स की डाइवर्सिटी होती है, एक अल्फा, बीटा एंड गामा। तो मैं सिंपल लैंग्वेज बताऊं जो आपको रिमेंबर करने के लिए, अल्फा जो डाइवर्सिटी होती है वो आपके नंबर्स को मेजर करती है। किसके नंबर्स को मेजर करती है, मतलब कितने नंबर्स ऑफ उसके जीव जंतु वहां पे पाए जाते हैं, ये पता करने के लिए हम अल्फा का यूज करते हैं कि उस डाइवर्सिटी में जैसे अभी आपका प्रजातियों के अंदर बात की जाए, मैंने उठा लिया कोई एक जानवर को उठा लिया, लाइक मानो कि डॉग की भी अलग अलग प्रजातियां होती है, अलग अलग तरह के डॉग दिखते हैं आपको, वो अलग अलग प्रजातियां होती है, तो उनकी जो काउंटिंग करता है ना, काउंटिंग करके बताता है अलग अलग प्रजातियों की काउंटिंग जो करे वो अल्फा डाइवर्सिटी कहलाता है। बीटा डाइवर्सिटी स्ट्रक्चर को बताता है कि कैसे कैसे स्ट्रक्चर है आपके जानवरों के, स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग जो काउंटिंग होती है कम्युनिटी की उसे बीटा डाइवर्सिटी बताता है। स्ट्रक्चर काउंटिंग जो इन्वायरमेंटल के अंदर करे कि अलग अलग जानवरों में कैसे कैसे स्ट्रक्चर है, एक ही प्रजाति का होता है लेकिन स्ट्रक्चर उन सभी के अलग अलग होते हैं, तो ऐसे जो होते हैं उनकी काउंटिंग करने के लिए हम बीटा डाइवर्सिटी का यूज करते हैं। एंड थर्ड होता है गामा डाइवर्सिटी, जो इन दोनों का मिक्सअप होता है, नंबर की भी काउंटिंग करे और उसके साथ साथ उनके स्ट्रक्चर की भी काउंटिंग करे, संरचना की भी काउंटिंग करे कि कैसे कैसे संरचना है उनकी, तो उन चीजों को काउंटिंग सम्मिलित रूप में किया जाए, मतलब एक जगह पे एक ही साथ जब किया जाने लगे तो उसे हम कहते हैं आपका गामा डाइवर्सिटी। तो तीन तरह के डाइवर्सिटी होते हैं मेजरमेंट के, अल्फा, बीटा एंड गामा। मैंने डीपली आपको एक्सप्लेन कर दिया ताकि आपको इजीली समझ आ सके। तो हम कह सकते हैं कि कंक्लूजन सिंपल सी बात में कि जो अर्थ पे इकोसिस्टम है हमारा, वो इकोसिस्टम पारिस्थितिक तंत्र को बनाए रखने के लिए हमें जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी का होना जरूरी है और वो डिपेंडेंट करता है ओनली जीन्स पे, और जो जीन्स है वो अलग अलग होंगे तो सभी के विटल पावर, एक आंतरिक जो शक्ति होती है वो बहुत ज्यादा होगी और वो सभी चीजों को बैलेंस कर पाएगी। क्योंकि कंक्लूजन आपके अकॉर्डिंग लिखना होता है, जो आपने समझा उसके अकॉर्डिंग उसको कंक्लूड कर दो उस चैप्टर को। तो Biodiversity किस लिए इंपॉर्टेंट है और क्या होता है, इस चीज़ों के ऊपर मैंने बता दिया। तो इस तरीके से आपको ये फर्स्ट क्वेश्चन समझ आ गया और देन स्टार्ट करते हैं हम सेकंड क्वेश्चन को। Describe the importance and various threats to biodiversity, मतलब जैव विविधता के महत्व बताने हैं और विभिन्न खतरों का वर्णन करना है कि जैव विविधता में कौन कौन से खतरे होते हैं। इनसे पहले मैंने हिंदी में कुछ की पॉइंट्स ऐड कर दिए हैं, जिनको ये नोट्स मिलेगा हिंदी मीडियम वाला, बड़ा ही मजा आने वाला है, क्योंकि इसके अंदर मैंने जो ये की पॉइंट्स ऐड किए हैं, कुछ वर्ड्स हैं ऐसे जो साइंटिफिक वर्ड्स हैं, तो उनको साइंटिफिक रूप में नीचे यूज किए गए हैं, तो इनकी एक्सप्लेनेशन यहाँ पे मैंने प्रोवाइड कर दी है। जो भी चीज आपके लिए आपके सरदर्द बनने वाली है उन चीजों को पहले ही खत्म कर दिया गया इस नोट्स के माध्यम से। चलिए स्टार्ट करते हैं इसका इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए, रिसोर्सेज जो है वो प्रोवाइड करने का काम हमने नेचर पे छोड़ दिया और नेचर जो है वो एक पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम को बनाएगा। अब ये इकोसिस्टम जो है उसमें लचीलेपन होने का रीजन क्या है, मतलब जो आपका रेजिलेंस जो होता है उसके होने का सिस्टम क्या है कि जो भी चीजें हमें चाहिए होती है वो सभी चीज हमें किससे मिल रही है, Biodiversity से। लाइक मुझे दवाई के लिए चाहिए तो दवाई भी बनने के लिए हम किसका यूज करते हैं, हमारे जो जानवर होते हैं उनकी खालों का यूज किया जाता है। हम ये शेर के खाल का यूज दवाई बनाने में कर रहे हैं, बताओ। तो वो सभी चीजें Biodiversity, अलग अलग तरह के जो हमारे जीव जंतु मिलते हैं उनका यूज हम इन चीजों में करते हैं। अब ना जाके मेडिसिन आई है, पहले मेडिसिन थोड़ी ना हुआ करती थी, घरेलू उपचार करके ही लोग अपने जो डिसीज होते थे, जो भी कमियां उन चीजों को ठीक कर पाते थे। तो ये सभी चीजें हमारी ये आती है। फिर क्या किया गया, Biodiversity को दो पार्टों में डिवाइड किया गया, सोशल एंड कल्चर आपका इंपॉर्टेंस में। अब यहाँ पे सामाजिक और सांस्कृतिक क्या क्या है इंपॉर्टेंस उसकी बात करते हैं। हम देखेंगे पूरे टॉपिक को इजीली तरीके से देखेंगे और जल्दी जल्दी, ताकि आपका टाइम भी ना जाए और आप इजीली तरीके से समझ पाओ। अब इंपॉर्टेंस क्या है इसके Biodiversity के, सबसे पहला हमारा आता है इकोसिस्टम सर्विसेज। तो आप जानते हो कि जो Biodiversity होती है इकोलॉजिकल सिस्टम होता है। इकोलॉजिकल मतलब मैंने आपको पहले भी डिफाइन किया है कि इकोलॉजिकल मीन्स पारिस्थितिकी तंत्र, मतलब क्या होता है कि एक जीव दूसरे जीव पे निर्भर होता है किसी भी काम के लिए। हम भी हैं, सभी हैं, सबके सब एक दूसरे पे निर्भर रहते हैं किसी भी काम को करने के लिए, इसी को पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं और इसमें जैव विविधता का होना जरूरी है। अब इको सर्विसेज में सबसे पहला यहाँ पे आपका कौन सा आ जाता है, जल संसाधन का संरक्षण, प्रोटेक्शन ऑफ वाटर रिसोर्सेज। कैसे किया जाता है, किस तरीके से किया जाता है, तो ये हमारा पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो जल संसाधन का संरक्षण किस प्रकार से करेगा। आप समझ रहे हो कि आपने जैसे पारिस्थितिकी तंत्र अलग अलग तरह के पेड़ पौधे आपके पाए जाते हैं, तो कुछ पेड़ पौधे आपके ऐसे भी पेड़ पौधे होते हैं नेचुरली जो होते हैं आपके पौधे उग जाते हैं, कुछ आपके पौधे जो होते हैं पानी को बचा के रखते हैं, फ्लड को रोक देते हैं। तो ये सभी चीजें क्या करते हैं, जब इन सभी को रोका जा रहा है तो इसका मतलब ये वाटर रिसोर्सेज को बचा रहे हैं और वो बचाने का काम आपके वनस्पति करते हैं, मीन्स आपके जो पेड़ पौधे हैं वो कर लेते हैं, तो फ्लड को बचाने का, तो इससे आपका जल संरक्षण हो जाता है। तो यहाँ पे यही है कि नेचुरल आपका वेजिटेशन जो कवर करता है वो मेंटेनिंग हाइड्रोलॉजिकल साइकिल को। अब हाइड्रोलॉजिकल साइकिल क्या होते हैं वो यहाँ देख सकते हो आप, लाइक बादल बने, बरसात हुई, बरसात पानी नीचे गई, पानी जाने के बाद इवेपोराइजेशन हुआ, मतलब सूरज जी आए, उन्होंने गर्माहट दी, उसके बाद दोबारा ये ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद ठंड का मौसम आया, फिर वो ठंडा हुआ, ठंडा होने के बाद बादल बना, फिर वापस नीचे आ गया। तो ये पूरा प्रोसेस ऐसा ही चलता रहता है हाइड्रोलॉजिकल सिस्टम में। इसमें क्या होता है, वाटर को कंजर्व करना होता है, तो ये वाटर का सिस्टम यहाँ पे पूरा प्रोसेस हो जाता है। देन इसके बाद सॉइल प्रोटेक्शन कैसे किया जाता है। अब सॉइल प्रोटेक्शन, अब ज्यादा से ज्यादा सिंपल सी बात क्या है कि Biodiversity में अगर पेड़ पौधे हैं, आपके यहाँ पे पेड़ पौधे उगे हुए हैं, आप पेड़ पौधों को काट दोगे तो पेड़ पौधे जैसे ही अगर कट गए तो कटने के बाद वो मिट्टी जो है, आपकी सॉइल जो है, वो सॉइल तो बच गई। अभी पेड़ पौधे थे तो उसके जो रूट थे उसकी वजह से मिट्टी बंधी पड़ी थी, अब मिट्टी खुल गई तो उसकी वजह से मिट्टी क्या होगी, वो एक जगह से दूसरी जगह जो होगी वो ट्रांसफर, अपरदन होना स्टार्ट हो जाएगा मिट्टी का, तो उससे हम बचा लेते हैं। तो सॉइल का भी प्रोटेक्शन होता है अगर Biodiversity होती है तो। अब पॉल्यूशन रिडक्शन, कैसे पॉल्यूशन का रिडक्शन कर सकते हो? तो पॉल्यूशन होने का रीजन ये होता है, ये नाइट्रोजन सल्फर है क्या, तो सिंपल सी लैंग्वेज में समझो, ये दो एक पॉल्यूटेंट है जो पॉल्यूशन फैलाने का काम करते हैं। अब ये गैसेस जो होते हैं आपके एयर में मिल जाते हैं और मिलने के बाद वो पॉल्यूशन को क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। तो इस चीजों को कम करने के लिए क्या है, पेड़ पौधे, ज्यादा से ज्यादा आप पेड़ पौधे लगाने लग जाओगे तो इससे आपका क्या होगा कि आपका जो पॉल्यूशन होगा वो कम होने लग जाता है। पॉल्यूशन भी कम होते हैं Biodiversity से। तो ये सारे बेनिफिट्स ही है हमारे लिए। फिर आते बेनिफिट्स में आपका क्या, बायोलॉजिकल। यहाँ देखो मैंने इंपॉर्टेंस को यहाँ पे आपको एक इमेज के थ्रू भी समझाया है, बहुत ईजीएस्ट वे में समझाया हुआ है। देन आपको क्या यहाँ पे पॉइंट आया आपका बायोलॉजिकल रिसोर्स इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। अब यहाँ पे आर्थिक जो महत्व है इसका वो बताना है कि आर्थिक महत्व मतलब ही बात ही पैसे आगे आ जाती है। तो हम क्या कहते हैं यहाँ पे breeding material for crop improvement, मतलब फसल सुधार के लिए प्रजनन सामग्री। अब फसल सुधार कैसे कर सकते हैं, मतलब आपकी जो जेनेटिक होती है, जेनेटिक मैंने बात पहले भी की थी जीन्स की, तो हर पौधों में अलग अलग प्रकार के जीन्स पाए जाते हैं और जीन्स जो होते हैं वो हमारे लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होती है। और कुछ पौधे तो ऐसे भी होते हैं हमारे लिए मेडिसिन का काम करने लग जाते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, देखो एशिया में उगाया जाने वाला चावल एक ही जंगली चावल के किस्म के जीन द्वारा चार मुख्य बीमारियों से सुरक्षित रखता है। तो ये जो क्रॉप उगाए गए तो ये हमारे लिए क्या है, अब वो क्या काम कर रहा है, मेडिसिन का काम कर रहा है। तो अब हम मेडिसिन है तो वो हमारे लिए क्या, आर्थिक, मतलब हमारे लिए अर्निंग का काम करेगा। तो सेम हो गया फ्यूचर रिसोर्सेज, हमें वो रिसोर्सेज को देख के चलना होता है। मतलब यहाँ पे बिजनेसमैन का दिमाग आ गया, भविष्य के संसाधन। हम क्या करेंगे, अभी जो कोई ऐसे जैविक विविधता जो अभी यूज नहीं हो रहा लेकिन हमें पता है कि आगे चल के इसका बहुत बड़ा यूज होने वाला है, तो हम उस चीजों को पहले से ही अभी क्या कंजर्व करके रखेंगे, संरक्षित करके रखेंगे, तो वो आगे चल के हमारे लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होने वाली है। तो ये चीज हमारे इन दोनों पॉइंट के अंदर बताया हुआ है, रीड आउट आप कर सकते हो, मैंने इजीली वे में लिखा हुआ है। देन आता है सामाजिक लाभ। अब सोशल बेनिफिट्स क्या क्या है इसके, हम मनोरंजन मतलब यहाँ पे चलचित्र से बात है, मतलब फिल्मी हो गई, फोटोग्राफी हो गई, पेंटिंग हो गई, ये सभी चीजें भी आप इसके Biodiversity के अकॉर्डिंग कर सकते हो। फिल्म के अंदर अलग अलग नई नई चीजों को दिखा दो तो वो आपके मनोरंजन का काम करता है, रिक्रिएशन का काम करता है। कल्चरल वैल्यू की बात करें तो कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो Biodiversity में पाए जाते हैं जिनकी हम पूजा करते हैं, जैसे पीपल का पेड़ हो गया, तुलसी का पेड़ हो गया। अब यहाँ पे टीट्स क्या है, खतरे क्या क्या है हमें Biodiversity होने के। सबसे पहला क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज होगा एकदम से, अभी जो था गर्मी थी अचानक से यहाँ बरसात आ गई, तो वेदर चेंज की वजह से बहुत चीज़ें भी चेंज होती है, हमारे लिए क्या होती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है। हैबिटेट की बात की जाए, आवास में परिवर्तन, मतलब अगर भैया अभी बैठे हुए आराम से बैठे हुए भूकंप आ जाए, घर गिर जाए, तो आप वहां से जगह चेंज करो, भूस्खलन हो जाए, कुछ भी हो जाए वहाँ पे, है ना, अर्थक्वेक आ जाए, वॉल्केनो हो जाए, तो इसकी वजह से आवास में चेंजेस आ जाती है। आपके पॉल्यूशन न्यूट्रिएंट की बात की जाए तो जो फंक्शंस होते हैं, नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया, सल्फर हो गया, इन सब चीज़ों का मिल जाना, यही आपका पॉल्यूशन का कारण बनते हैं। तो आप पॉल्यूशन हो गया, यहाँ पे प्रदूषण में जो पोषक तत्व होते हैं ये वो मिल जाते हैं। अब एक वर्ड आता है पोचिंग। पोचिंग मतलब आता है आपका अवैध शिकार। जिस चीज़ों को पता है कि भैया ये लुप्त हो रहे हैं, हमने मना कर रखा है कि भैया इसके शिकार आपको नहीं करना, और जाके वो लोग उसी का शिकार कर देते हैं। लाइक आपका यहाँ पे दिया हुआ हाथी के दांत, शेर हो गए, शेर की खाल उतार दी भैया, उसको भैया खत्म कर दिया, उसका हम दवाई बना रहे, दवाई बना के क्या क्या कर रहे हैं। तो ये सभी चीज़ें क्या होती है, अवैध शिकार है, हमें ये नहीं करना चाहिए, लेकिन क्या करें, आप कितना भी बोल लो, रूल तो बना पड़ा है। अब यहाँ पे क्या ओवर एक्सप्लोटेशन, मतलब अति दोहन की बात की जाए, नवीकरणीय संसाधन, उनका रिटर्न जो है उपयोग घटते रिटर्न के बिंदु तक किया जा रहा है। मतलब भैया हमें पता चल गया है कि इसके बाद वो खत्म हो जाएगा और बनने में भी बहुत टाइम लगेगा, लेकिन फिर भी किए जा रहे हैं, यूज किए जा रहे हैं, अति दोहन किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, लेकिन इस तरीके से हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो संसाधन अगर हम इतना ज़्यादा यूज़ करेंगे तो वो जल्दी ही खत्म हो जाएगा और हमारे आने वाले फ्यूचर की जो जनरेशन है उन्हें उसका लाभ उठाने को नहीं मिलेगा। तो इन दी लास्ट में आप कंक्लूजन लिख सकते हो कि जो आपका ये Biodiversity है वो इकोलॉजिकल है, मतलब जैव विविधता की रक्षा करना ना केवल पारिस्थितिकी तंत्र के लिए बल्कि हमारे नैतिक मूल्य मीन्स कह सकते हो कि आपके लिए फायदेमंद जो है इकोलॉजिकल वो भी रहना आवश्यक है। तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, जो पृथ्वी पर जो भी चीज़ें मिल रही है Biodiversity के अकॉर्डिंग उसको मेंटेन करके रखना चाहिए और आने वाली जो जनरेशन है उसको देखते हुए Sustainable development का जो रूल है उसको फॉलो करना चाहिए, ताकि जो हमारे एनिमल है जो कंजर्व करने लायक है, क्योंकि पहले पॉल्यूशन इतना नहीं हुआ करता था, अब इतने पॉल्यूशन हो रहे हैं क्योंकि हम पेड़ पौधों को तो हटाए जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो कार्बन डाइऑक्साइड हर तरीके की गैस उसको छोड़ते जा रहे हैं, तो उन चीज़ों से तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो ये पूरा आपका कंक्लूजन हो जाता है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से हर चीज़ों को मेंटेन करके रखना चाहिए और जो खतरे हैं उनसे बच के रहना चाहिए। ये आपका कंक्लूजन यहाँ पे खत्म हो जाता है ये क्वेश्चन। Then चलते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन है differentiate between in situ and ex situ conservation. मतलब दो तरह के कंजर्वेशन होते हैं, कैसे कंजर्व किया जा सकता है in situ and ex situ conservation के बीच में अंतर आपको बताने हैं। And write the needs of conserving biodiversity, मतलब इसकी जरूरत हमें क्यों पड़ी ये भी बताना है। और आपको throw the some light on the national park and the sanctuaries, means आपको राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्यों पे कुछ प्रकाश भी डालना है। एक और में इसके क्वेश्चन दिया हुआ है, what are the different methods of biodiversity conservation, मतलब जैव विविधता संरक्षण के विभिन्न तरीके क्या क्या हैं उनके बारे में बताना। इसमें कुछ की पॉइंट भी दिए हुए हैं हिंदी में मैंने कि ये दो वर्ड्स का मतलब अपने लैंग्वेज में मैंने एक्सप्लेन कर दिया ताकि आपको इजीली मेथड से समझ आ सके, तो ये आपके पढ़ने के लिए। Then हम स्टार्ट करते हैं अपने आंसर को। कंजर्वेशन मतलब क्या होता है, सिंपल सी बात मैं करूं कि कंजर्व करना मीन्स आपको ऐसे प्राणी या ऐसे पौधे या ऐसे जीव जंतु जो लुप्त होने की कगार पे आ चुके हैं। सिंपल सी बात की जाए तो वो अभी खत्म होने वाले हैं, तो उनको बचाने के लिए हम कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन बना देते हैं ताकि उनसे वो बचे रह सके और हमारे साथ साथ आने वाली जो पीढ़ी है वो भी उसका फायदा उठा सके। इसलिए हम क्या करते हैं, उसको कंजर्व कर लिया जाता है। दो मेथड है जिसमें हमारा इन सितू कंजर्वेशन के अंदर क्या होता है, वो अपने ही इन्वायरमेंट के अंदर उनको रखा जाता है। सिंपल सी बात की जाए तो जैसे कि आपका इन्वायरमेंट है उसी इन्वायरमेंट में आपको कंजर्व करके रूल के अकॉर्डिंग रख दिया जाए तो वो इन सितू, और जब आपको कहीं और भेज दिया जाए, आपके जगह से दूसरी जगह कंजर्व करने के लिए भेज दिया जाए तो वो कहलाता है एक्स सितू कंजर्वेशन। लाइक आप कह सकते हो कोई नेशनल पार्क बनाया हुआ है तो उस पार्क के अंदर जैसे जिम कार्बेट का नाम दिया मैंने, तो वो जिम कार्बेट आपका कहाँ है, उत्तराखंड में बनाया गया। तो उत्तराखंड में टाइगर जो होते हैं उनको बचाने के लिए उसको बनाया गया, तो वो उनके इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है, तो वो इन सितू कहलाया। अब मैंने बना दिया आपके इन सितू की जगह दूसरा क्या बना दिया मैंने, जू के अंदर अगर आप जाओगे तो वहां पे आपको अलग अलग जानवर दिखेंगे अलग अलग जगह के, तो उन लोगों को यहाँ लाके संरक्षित किया गया है, तो वो कहलाए आपके एक्स सितू कंजर्वेशन। तो इनकी कंजर्वेशन की ये पूरी की पूरी फैसिलिटीज जो होती है वो आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट बना के भी हम इसको कर सकते हैं। तो अब ये हमारा इंट्रोडक्शन हुआ। देन चलते हैं हम इंट्रोडक्शन के साथ। यहाँ पे मैंने बताया हुआ है इन सितू में कौन कौन आते हैं, नेशनल पार्क आ जाता है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आ जाती है, बायोस्फीयर आ जाते हैं, एंड यहाँ पे जियोलॉजिकल पार्क आ जाता है, बोटेनिकल आ जाता है, आपके जीन बैंक आ जाते हैं, ये आपके एक्स सितू में आ जाते हैं। एक फिलोसफर हुए, उन्होंने क्या कहा, जेफरी मोसेफ मैसन ने, इन्होंने क्या कहा कि जो आपके जानवर है हमारी तरह एक लुप्त प्राय ग्रह पे लुप्त प्राय प्रजाति है। सिंपल सी कह सकते हो कि एंडेंजर्ड स्पीसीज जो है वो एंडेंजर्ड प्लेनेट पे रह रहे हैं और हम ही हैं जो उन्हें भी अपने आप को भी खतरे में डाल रहे हैं। वो हमारे द्वारा निर्मित नर्क में निर्दोष पीड़ित हैं। मतलब हमने ही, वो तो भैया बहुत भोले भाले इंसान है, हमने ही उनके लिए हेल क्रिएट कर दिया है, नर्क क्रिएट कर दिया है। इनका कहना ये है, सिंपल सी लैंग्वेज। अब इनके बीच में डिफरेंशिएट आते हैं। तो डेफिनेशन बेस में कही जाए तो डेफिनेशन बेस में क्या होती है, जो इन सितु होती है वो अपने ही इन्वायरमेंट में क्रिएट की जाए कंजर्वेशन के लिए जो बनाई जाती है स्पीसीज, जो नेचुरल हैबिटेट होती है, मतलब वो अपने ही नेचुरल हैबिटेट में प्रोटेक्शन किए जाते हैं और उनके लिए रूल एंड रेगुलेशन उसके अंदर ही बनाया जाता है ताकि वो सर्वाइव कर सके। एक्स सितु के अंदर क्या होता है, ये भी नेचुरल हैबिटेट होता है बट ये आउटसाइड होता है, ये इनसाइड होता है विद इन जो नेचुरल होता है, और ये आउटसाइड में बनाया जाता है। इसमें भी रूल्स होते हैं, जूज होते हैं, इन चीजों को बनाया जाता है। एग्जाम्पल दे सकते हो इसमें, ये जो मैंने ऊपर दिया है ना, ये एग्जाम्पल्स आप इसमें भी दे सकते हो। तो ये सभी चीजें पूरे फॉर्मेट वाइज मैंने लिख के दिया, फॉर्मेट वाइज लिखो, ये हो गया। देन आपके लोकेशंस आ जाते हैं, स्थान आ जाता है, परिभाषा मैंने यहाँ पे आपको बता दिया स्थान। अब स्थान कहाँ होगा ये, तो ये स्थान जो होते हैं वो आपके कहीं भी नेशनल पार्क हो सकता है, वाइल्ड लाइफ हो सकता है, या जू हो सकते हैं, और सभी चीजें भी, बोटेनिकल गार्डन कुछ भी बनाए जा सकते हैं आपके आउटसाइड के अंदर, या इनसाइड में बनाए जाते हैं, ये आपके आउटसाइड में बनाए जाते हैं कंजर्वेशन के लिए। स्कोप की बात की जाए, स्कोप मतलब दायरे की बात की जाए, कहां तक दायरे में इसे रखा जाता है, तो focus on the preserving the entire ecosystem.
मतलब इससे आपको सारे के सारे संपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र को विभिन्न प्रजातियों के बीच में परस्पर क्रिया को संरक्षित करने के लिए ध्यान केंद्रित किया जाता है। मतलब जो भी लग रहा हो कि ये भैया लुप्त होने वाला है, इसको पकड़ लो और पकड़ के इसको यहाँ पे रख लो ताकि ये लुप्त ना हो। ये सिंपल सा स्कोप रखा जाता है, दायरा रखा जाता है। तो मुख्य रूप में विशिष्ट प्रजातियों के संरक्षण के लिए लक्षित है। ये विशिष्ट सिंपल मायने मान लिया कि कोई एक पक्षी है, वो पक्षी खत्म हो रहा है तो उसके लिए हमने इसको बना दिया। देन आता है आपका कंजर्विंग टेक्निक, मतलब कंजर्वेशन जो टेक्निक्स होते हैं आपका, इसमें संरक्षण तकनीक कैसे कैसे आप इसे कंजर्व करोगे, किस तरीके से किया जाता है। तो कंजर्वेशन का तो सबसे पहला ही फॉर्मूला इनका Sustainable development के ऊपर होता है कि जो भी चीज काम किया जाएगा वो आगे के फ्यूचर मैनेजमेंट को देख के किया जाएगा, ताकि आप उनका फायदा उठा रहे हो, आप उन्हें देख पा रहे हो, उन चीजों को कर पा रहे हो, तो आगे चलने वाली पीढ़ी भी उस चीजों को देख पाए। तो ये सबसे पहली टेक्निक उनमें यूज की जाती है। उद्देश्य जो होता है इसके प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य और अखंडता को बनाए रखना होता है। इसमें जो होता है आपका यहाँ पे जो बीज बैंकिंग, उत्तक संवर्धन, उत्तक संवर्धन मतलब क्या होता है, ये देखो कुछ ना साइंटिफिक वर्ड आए हुए हैं, तो साइंटिफिक वर्ड में आप उन चीजों को यूज कर लो ना तो लगेगा बच्चा बिल्कुल अच्छे तरीके से पढ़ गया है, तो उन चीजों को यूज कर लो, अदरवाइज आप लैंग्वेज में लिख सकते हो। मैंने ऊपर की पॉइंट के अंदर एक्सप्लेन कर दिया उस चीजों को। चैलेंजेस क्या क्या है, तो सबसे पहला आवास होता है, जो वो कहाँ रहते हैं, किस तरीके से है। हमने लिया ही कोई ठंडे इलाके वाले जानवर को और यहाँ क्लाइमेट चेंज हो, ठंडे की जगह गर्माहट हो जाए, वो तो मर जाएगा। एक्सितु के अंदर आए तो एनकाउंटर जो चैलेंजेस होते हैं related to the maintaining the genetic diversity, अनुवांशिक विविधता जो होती है आपकी, उसके ऊपर हम बात करते हैं कि अनुवांशिक विविधता को बनाए रखने के लिए कैद में संभावित अनुकूल और प्रजातियों को जंगल में सफलतापूर्वक पूर्ण पेश करने की कठिनाई भी होती है। मैंने एक्सप्लेन इसलिए पढ़ के आपको कर दिया, कुछ वर्ड इसके अंदर आए ताकि आपको इजीली तरीके से समझ आए। तो चैलेंजेस हमारे बीच में सिंपल सी है कि अनुवांशिक जेनेटिक जो होती है, जीन्स के बारे में मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपको, दोबारा करने की जरूरत नहीं पड़ी। ये चुनौतियां, आप चुनौतियां अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो, जो भी आपको बेस्ट लगे। देन आते हैं हम नेक्स्ट पे, नीड्स ऑफ कंजर्विंग Biodiversity, मतलब जैव विविधता के संरक्षण की आवश्यकता क्यों पड़ती है हमें, क्यों पड़ी आपको आवश्यकता कि इन जानवरों को बचा के रखो। अब सपोज मानो कि कोई एक ऐसा पेड़ है जो आपके लिए क्या है, वो आपके मेडिसिन का काम कर रहा है। अब वो मेडिसिन का पेड़ आपका धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है और एक टाइम ऐसा आएगा वो खत्म हो जाएगा, तो वो मेडिसिन तो बनना बंद हो जाएगी। जिसको वो मेडिसिन की जरूरत है, मेडिसिन नहीं मिल पा रही, तो वो तो धीरे धीरे खत्म होता जाएगा। अब इसकी वजह से ये भी खत्म, तो इसकी वजह से इकोसिस्टम अनबैलेंस्ड हो गया, और इकोसिस्टम अनबैलेंस्ड होगा तो यहाँ से आपका इकोसिस्टम पारिस्थितिकी तंत्र वो हमारा खत्म होता जाएगा। तो इसलिए इकोसिस्टम को बैलेंस रखने के लिए हमें सबसे पहली चीज Biodiversity को कंजर्व करना बहुत बड़ी चीज जरूरी है। तो यहाँ पे हम प्रिवेंट करते हैं लॉस ऑफ जेनेटिक डाइवर्सिटी, मतलब आप क्या कर सकते हो, किसी जो प्रजाति की अनुवांशिक विविधता है उसके नुकसान को रोक सकते हो इस चीज से, कोई सेव कर सकते हो स्पीसीज को, किसी प्रजाति के विलुप्त होने से बचा सकते हो उसे। और लास्ट होता है आपका कि protect ecosystem damage and degradation, मतलब पारिस्थितिकी तंत्र जो होती है, सिंपल सी कही जाए तो एक इकोसिस्टम जो होती है वो बड़ी सुंदर सी लगती है जब उस सुंदरता में आप चार चांद लगाने के लिए आपके जीव जंतु हो। अब धीरे धीरे वो खत्म होते जाएंगे तो जीव जंतु खत्म होते जाएंगे। तो अगर देखा जाए तो कुछ ऐसी पक्षियां भी होती थी जो मॉर्निंग में आपको उनकी चहचहाने की आवाज आती होगी, लेकिन अब वो नहीं दिखती। क्यों? क्योंकि धीरे धीरे वो खत्म होते चले गए। अब उनको कंजर्व करने के लिए हमने कौन कौन सी जगह बनाई? जगह है हमारी कौन सी? नेशनल पार्क, मतलब राष्ट्रीय उद्यान। अब नेशनल पार्क एक ऐसा एरिया होता है जो प्रोटेक्शन, बिल्कुल लीगल प्रोटेक्शन के साथ बनाई जाती है। भैया ये रूल एंड रेगुलेशन है, इसके अंदर घुसना जाए कोई भी, ये चीज रहना चाहिए। यहाँ पे आपके बायोटिक, जैविक, अजैविक, अबायोटिक, उन सभी कंपोनेंट को क्या किया जाता है, यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाता है एक लीगल वर्क करके। लीगल में भी दो चीज होती है, यहाँ पे दो स्ट्रेटजी अपनाई जाती है। एक कोर बफर स्ट्रेटजी होती है जो पूरा प्रोटेक्टेड होता है, वहां कोई नहीं जा सकता। एक होता है बफर जोन, जहां पे आप कोई जो लिमिटेड टूरिज्म से होते हैं ना, उनको हम जाने दे सकते हैं, ऐसा होता है। तो ये पूरा प्रोटेक्टेड होता है। और इसमें जैसे मैंने एग्जांपल दिया जिम कार्बेट जो उत्तराखंड के अंदर नेशनल पार्क है, शेरों के लिए प्रसिद्ध है। राजाजी नेशनल पार्क उत्तराखंड के, उसमें भी बहुत सारे हैं, लेकिन प्रसिद्ध जो है वो आपके एलिफेंट के लिए। तो इन सभी को बचाना जरूरी है, आगे चल के देखना भी तो है इनको। जिम कार्बेट हो गया, राजाजी हो गया। देन इसके बाद आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है। वाइल्ड लाइफ मीन्स आपका वन्य जीव अभ्यारण्य। अभ्यारण्य इसलिए बनाई जाती है, देखो एक नेशनल पार्क होता है जिसमें सभी है। अभ्यारण्य मतलब सेंचुरी मतलब होता है एक स्पेसिफिक बंदे के लिए पकड़ लो कि भैया ये खत्म होने वाला है, सिर्फ यही लोग यहाँ पे रहेंगे, उनकी प्रजातियों को वहां पे रख दो। एक ऐसा पार्क बनाया गया जिसका चिल्का बर्ड सेंचुरी है ओडिशा के अंदर, जिसमें चिल्का जो पक्षी है उनको रखा गया। तो एक ये गवर्नमेंट द्वारा एक चलाया गया जिसमें स्पेसिफिक उसी को रखा जाता है, एक ही जने को रख दो पर्टिकुलर स्पीसीज को, ताकि वो सारी स्पीसीज एक जगह पे आपको मिल जाए। तो ये आप जाओगे उड़ीसा के अंदर देखें चिल्का को, तो चिल्का जो होती है वो एक ही पक्षी जो है वहां पे आपको मिलेगी। तो एक स्पेसिफिक बनाया जाए तो वो अभ्यारण्य, और सभी के लिए बनाया जाए तो वो नेशनल पार्क। ये दोनों चीज मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी। लास्ट में आप कंक्लूजन कर सकते हो, निष्कर्ष निकाल सकते हो, उस कंजर्वेशन को बनाने के लिए हमारे लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। अदरवाइज कंजर्वेशन नहीं तो आपका ये जो Biodiversity है, इकोसिस्टम है, ये बिल्कुल तहस नहस हो जाएगा। उस तहस नहस को बचाने के लिए, स्टेबिलिटी को बनाने के लिए हमें कंजर्वेशन की बहुत ज्यादा नीड पड़ती है। तो यहीं पे हमारा ये क्वेश्चन हो जाता है खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fourth, what is sustainable development, brief describe the concept and important pillars of sustainable development. और में क्वेश्चन दिया हुआ आपको what is sustainable development and explain the types of sustainable development, मतलब सतत विकास क्या होता है और उसके जो प्रकार है उनका वर्णन करना है। क्वेश्चन का हम इंट्रोडक्शन देखते हैं, देन हम आगे बढ़ते हैं। इंट्रोडक्शन क्या है, सतत विकास हमने पहले भी पढ़ा है, आगे जो क्वेश्चंस हुए हैं उनमें आपने देखा था सोसाइटी को प्रोग्रेसिव बनाना है तो Sustainable Development की बहुत ज्यादा जरूरत होगी, क्योंकि हमें सामाजिक विकास में इसकी जरूरत पड़ती है। Sustainable Development का काम ही इतना सा होता है कि अगर हम कोई चीज यूज कर रहे हैं, आगे आने वाली जो भविष्य में पीढ़ी है उनकी नीड्स को देख के ही प्रेजेंट में हम उस चीज का यूज कर रहे हैं, उसी तरीके से यूज करेंगे ताकि उन लोगों को इसका फायदा मिल सके। वरना अगर अभी देखा जाए तो हम कोयला पेट्रोलियम इतनी ज्यादा यूज कर रहे हैं, लगता नहीं आने वाली जो पीढ़ी है मतलब भविष्य में उन्हें ये चीज मिल भी पाएगा, इसका वो फायदा उठा भी पाएंगे। इसीलिए हम विंड एनर्जी, इन सब एनर्जी का आपको सपोर्ट किया जाता है कि इनका यूज ज्यादा से ज्यादा करें। ये आपका इंट्रोडक्शन हो जाता है। इसके बाद कुछ फिलोसफर हुए जिन्होंने इसके ऊपर बताया है और Sustainable Development के बारे में ग्रो हार्लेम ब्रंटलैंड ने कहा है कि sustainable development is a development, ये एक तरह का सतत विकास होता है जो मीट करता है needs of the present without comprising the ability of the future generation to meet their own needs. मतलब आने वाली जो भविष्य पीढ़ी है, ऐसा सोचे कि मेरे को ये चीज नहीं मिलेगा, उनके साथ हम क्यों समझौता करें, हमें जो भी चीज यूज करना चाहिए वो आने वाली पीढ़ियों को देख के करना चाहिए ताकि उसका वो यूज कर सके। पीटर ड्रकर ने क्या कहा है, the best way to predict the future is to create it. इससे फ्यूचर को बहुत अच्छे तरीके से क्रिएट कर सकते हैं कि फ्यूचर में कैसा क्या होने वाला है। तो आप फ्यूचर में प्रेडिक्ट कर सकते हो कि ये चीज बचेगी कि नहीं बचेगी। तो ये आपका इंट्रोडक्शन हुआ। देन इसके बाद आ जाते हैं इनके इंपॉर्टेंट पिलर्स कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले आप जानो कि अगर हम किसी चीज के फ्यूचर के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो हम इन्वायरमेंटल इशू पे बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे कि अभी हमारी कंपनी इस तरीके से चल रही है, हम इस चीज पे काम करने लग जाए तो हम कंपनी में इतना प्रॉफिट कर सकते हैं, तो मतलब हम इकोनॉमिक पे भी बात करने लग जाएंगे। इन्वायरमेंट पे बात किया, इकोनॉमी पे बात किया, ये चीज हो रहा है तो हम देखेंगे कि अभी जो हमारे लोग हैं वो पढ़ाई को भी बढ़ा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, हमारा जो सोसाइटी है वो एजुकेशनल सोसाइटी बन रहा है। तो हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि जो सोसाइटी है वो आगे चल के ऐसा हो जाएगा। तो हमारा जो सोशल प्रोग्रेस है वो भी प्रोग्रेस करने लगी है। तो ये तीन तरह के Sustainable development के पिलर्स हो गए, इन्वायरमेंटल इश्यूज, इकोनॉमिक और सोशल। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन्वायरमेंटल sustainability की। एनवायरमेंट में आपको ऐसी चीजों का यूज ज्यादा से ज्यादा करना होगा जिससे कि पॉल्यूशन कम हो। तो हम जो गैसेज यूज कर रहे हैं, जो गैसेज हमारी निकल रही है, जो हानिकारक है हमारे लिए, उसको कम से कम यूज करो, मिनिमाइज करो, जिससे कि मिनिमाइज करोगे तो उससे पॉल्यूशन मिनिमाइज हो जाएगा, प्रदूषण कम होगा, एनवायरमेंट अपने आप से ठीक हो जाएगा। और इसके लिए हमें क्या करना होगा, जो आपका रिन्यूएबल रिसोर्सेज होता है ना, जैसे विंड एनर्जी हो गई आपकी, सोलर एनर्जी हो गई, इन सब एनर्जी को हमें ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करना चाहिए ताकि हमें कोयला और पेट्रोलियम का यूज कम से कम हो जाए, जिससे कि पॉल्यूशन ज्यादा होता है। अब एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, स्वीडन में स्टॉकहोम करके जगह बता सकते हो, लिमिट से भी कम पॉल्यूशन करता है एक प्यारा सा शहर, जिससे एयर क्वालिटी जो है बेटर हो जाती है। और एयर क्वालिटी अगर बेटर हो जाएगी तो पॉल्यूशन लेवल कम हो जाएगा। अगर हमें ब्रीथिंग करने में, सांस लेने में जो प्रॉब्लम आती है, सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो अस्थमा का होता है, वो सबसे पहले पकड़ता है इस पॉल्यूशन के कारण। Environmental development होगा, वो प्रोटेक्ट भी हम कर पाएंगे। ये बेस्ट एग्जाम्पल है इसका हमारा। सेकंड एग्जाम्पल दिया हुआ है एक समूह, सपोज एक ग्रुप बनाया गया, जैसे बिम्बो ग्रुप अभी वर्क कर रहा है, वो पॉल्यूशन के ऊपर वर्क करता है कि जो हम यूज करते हैं नवीकरणीय ऊर्जा का उपयोग और अपशिष्ट में कमी के साथ पुनर्योगी कृषि के माध्यम से इसके पर्यावरणीय प्रभाव को कम करना। अब क्या करना है कि जो हमारा बिम्बो ग्रुप होता है उसका काम है ये देखना कि जो कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है उस कार्बन डाइऑक्साइड को कम से कम कर देना, जीरो कार्बन डाइऑक्साइड का इमिशन करना, जिससे कि इमिशन कम होगा। कार्बन डाइऑक्साइड ही होता भैया जो हमारा खराब करने का काम करता है, तो उसको कम से कम इमिशन करो जिससे कि एनवायरमेंटल इशू खत्म हो जाए। देन आता है हमारा यहाँ पे इकोनॉमिक sustainability. इकोनॉमी मतलब ही समझ गए भैया, यहाँ पैसे की बात होगी, इसमें इन्वायरमेंटल भी आ जाता है। अगर कोई इंडस्ट्री लग रही है तो इंडस्ट्री के अंदर से बहुत सारी गैसेज भी निकलती हैं, रॉ मटेरियल निकलता है, वो रॉ मटेरियल वाटर के अंदर जाता है, वाटर पॉल्यूशन करता है। एयर के अंदर गैसेज जाएगी तो आपकी एयर पॉल्यूशन करेगी। तो रिसोर्सेज जो है कंजप्शन भी कम करो, खपत कम करो, रिसाइकलिंग करो, जो चीज रिसाइकल हो सकती है उस चीज को रिसाइकल करो, बार बार यूज करो, हो सकती है तो। रिड्यूस करो पॉल्यूशन को भैया, जो रॉ मटेरियल आप बाहर निकाल रहे हो उस रॉ मटेरियल को रखो ताकि आप बाद में यूज कर सको, अगर नहीं हो रहा तो उसको बिल्कुल खत्म करो। एक्सपेंडिंग पब्लिक ट्रांसिट ऑप्शन मतलब सार्वजनिक परिवहन विकल्पों का विस्तार करना, और creating the more efficient and sustainable product, अधिक कुशल और टिकाऊ उत्पाद बनाना। ऐसा नहीं कि चल गया तो चांद तक और नहीं चला तो शाम तक, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसा प्रोडक्ट हमें बनाना चाहिए। देन आता है हमारा नेक्स्ट पॉइंट आपका सोशल sustainability, मतलब सामाजिक स्थिरता। सामाजिक स्थिरता में जो अभी चल रहा है, पहले बहुत देखा जाता था इनइक्वालिटी हो गई, बच्चों को पढ़ाया नहीं जाता था, एजुकेशन नहीं मिलता था, स्वास्थ्य पे हम ध्यान दे, सोशल जस्टिस मतलब हम सामाजिक न्याय पे ध्यान दे, तो ये सभी चीजों को अगर हम ओवरकम कर देते हैं तो हमारा सोशल sustainability अपने आप से प्रूव हो जाए, क्योंकि यही तो है जो सोशल sustainability को कम करते हैं। इसको बनाए रखने के लिए हमें क्या करना है, बस इन चीजों को कम करना है। सपोज मानो कि ये चीज कम हो गई तो अब कोई लड़ेगा तो है ना, नहीं लड़ेगा, आपकी सामाजिक चीजें हैं वो अपने आप से बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी और वो इंप्रूव हो गई तो बड़ा ही प्यारा मजा आने लग जाए। तो सोशल sustainability आपकी कम्युनिटी पे बात करती है। इसके एग्जाम्पल में आप देखो तो एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, एक कंपनी है आपका सीमैक्स, समुदायों को सामाजिक विकास में योगदान देने के लिए काम कर रहा है। अब ये सामाजिक विकास क्या है, जैसे किसी को लोन चाहिए तो उस लोन को देता है ताकि उस लोन को देके उनकी जो नीड्स है उस नीड्स को पूरा कर दिया जाए। वो ऐसा एक ग्रुप बनाया हुआ है और इस कार्यक्रम में इस ग्रुप का ऋण दिया जाता है, तो ये जगह दी जाती है, इन चीजों के ऊपर ये वर्क कर रहा है। तो इससे आपका सोशल जो sustainability है वो भी इंक्रीज हो रही है, जिससे जो भी उनकी नीड्स है वो पूरी हो जाती है। तो नीड्स पूरी हो जाएगी तो उसके अकॉर्डिंग वो वर्क करने लग जाएंगे। फिर आपका गिंगाटे है एक समूह, जो उदाहरण के लिए गिंगाटे जो है फाउंडेशन है, माध्यम से कई सामाजिक कारणों के लिए धन और संसाधन का योगदान देता है। अब देखो धन और संसाधन का योगदान दे रहा है और ये भी ऐसा ही है, तो ऋणों के माध्यम से आपका सभ्य आवास प्रदान करती है, मतलब रहने के लिए घर प्रदान कर देती है, होता है ना होम लोन मिल जाता है, ये सब मिल जाता है, तो ये चीज है। तो ये ग्रुप्स जो होते हैं ऐसे वर्क कर रहे हैं, तो आपका सोशल sustainability क्या हो रही है, इंप्रूव हो रही है। तो इस तरीके से हम ये देखते हैं इंपॉर्टेंट पिलर। इसी के साथ हम लास्ट में कंक्लूजन करते हैं, निष्कर्ष निकालते हैं। तो इसमें कहा गया कि sustainable development is a comprehensive approach that seeks to address the interlinked challenges of economic growth, social equality and environmental preservation. तो सतत विकास जो है वो आपका व्यापक दृष्टिकोण है जो आर्थिक विकास, सामाजिक समानता और पर्यावरणीय संरक्षण की परस्पर जुड़ी चुनौतियों का समाधान करना चाहता है। मतलब हमने जो तीनों पिलर पढ़े उन तीनों के जो समाधान है, उनकी जो कोशिशें हैं वो ये करके हमें देता है, जिससे कि हमारी जो आने वाली भावी पीढ़ियां हैं उनको हर चीजों का जो नीड्स है उनकी वो चीज उन्हें मिल सके। यही आपका Sustainable Development का एम होता है, जिससे कि हमारी जो पूरा एक इकोसिस्टम है, मतलब ये पूरा सिस्टम है वो पूरा बना रहा है। तो आप ये बता सकते हो अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको बेस्ट लगे। तो ये कंक्लूजन, निष्कर्ष यहीं पे हमारा खत्म हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fifth question, define causes and effect of acid rain on environment. मतलब पर्यावरण पे अम्लीय वर्षा के कारणों और प्रभावों को परिभाषित करना है। अम्लीय वर्षा होता क्या है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एसिड रेन क्या है, फिर उसके हम कॉजेस पढ़ेंगे कि क्या कारण से अम्लीय वर्षा होती है, और फिर उसके इफेक्ट पढ़ेंगे कि हमारे ऊपर उसका क्या इफेक्ट पड़ता है। तो सबसे पहले आइए हम इंट्रोडक्शन पे चलते हैं। अम्लीय वर्षा एसिड रेन को साइंटिफिक लैंग्वेज में कही जाए तो ये कहता है कि अम्लीय वर्षा में सल्फर और नाइट्रोजन ये दोनों पॉल्यूटेंट है, मतलब प्रदूषक के एक तत्व होते हैं ना, मान लो कि तत्व है जो मिल जाए तो प्रदूषण होता है। तो सल्फर और नाइट्रोजन जब हम फॉसिल फ्यूल हो गया, जीवाश्म ईंधन, कोयला, पेट्रोलियम, ये सब, इन चीजों को हम जब जलाते हैं तो सल्फर और नाइट्रोजन उसमें से इमिट होते हैं, बाहर निकलते हैं, उससे ये दोनों के दोनों मिल जाते हैं। अब जब मिल गए तो सल्फर ने बनाया सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ने बनाया नाइट्रोजन ऑक्साइड। ये दोनों के दोनों गैसेस बन के ऊपर की ओर उड़ गए और उड़ने के बाद एक जगह पे जाके जम गए। जैसे यहाँ पे देखो आप, सल्फर का ऑक्साइड और ये नाइट्रोजन दोनों के दोनों जाके एक जगह पे इकट्ठा हो गए और इकट्ठा होने के बाद जब बारिश हुई, इसीलिए कही जाती है पहली बारिश में नहीं नहाना चाहिए, क्योंकि जब पहली बारिश हुई वो पानी जब नीचे आ रही थी, यहाँ पॉल्यूटेंट का पूरा का पूरा एरिया जमा हुआ था, ये नीचे की ओर आया, पानी के साथ मिला और पानी जो है वो एसिड बन गया। अब जो नीचे आया वो गंदा पानी आ रहा है, बिल्कुल पॉल्यूशन के साथ मिलके, तो वो कहला जाता है आपका एसिड रेन। जब रेन वाटर के अंदर सल्फर एंड नाइट्रोजन के ऑक्साइड मिलके सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड बना लेते हैं और वो बारिश जो कहलाती है वो आपकी एसिड रेन कहलाती है। ये आपका पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन था एसिड रेन का। तो पॉल्यूटेंट कौन है यहाँ पे? आपके सल्फर और नाइट्रोजन। रॉबर्ट एंगस जो स्मिथ है, इन्हें फादर ऑफ एसिड रेन कहा जाता है। इन्होंने ही कहा था कि वायुमंडल में जो दूषक तत्व है वो नाइट्रोजन और सल्फर ही है, यही दोनों इन दोनों प्रदूषण को फैलाते हैं और जो ऑक्साइड बनाते हैं वो वर्षा जल में मिल जाते हैं और पानी जब नीचे आती है तो वो अम्लीय वर्षा कहलाती है। ये मैंने प्रोसेस इमेज के थ्रू भी दिखा दिया है कैसे आपकी इंडस्ट्री से ये दोनों निकल रहे हैं, फिर ऊपर जा रहा है, फिर बादल के साथ आ रहा है और बादल जब बारिश कर रही है तो पानी नीचे आ जा रहा है। अगर इमेजिन करोगे तो आप इस चीज को कभी भूलोगे नहीं। अब आता है इसके कॉजेज, क्या कारण है। कॉजेज में सबसे पहला पता चल गया emission of sulphur dioxide and nitrogen oxide. Point याद रखो, अंदर की बातें आप खुद लिख दोगे। सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड का वर्षा जल में मिलना कहाँ से निकलता है? इंडस्ट्री से निकलता है, बिजली संयंत्रों से निकलता है, फॉसिल फ्यूल जलाने से, ऑयल जलाने से, कोयल जलाने से, पावर प्लांट से, इंडस्ट्री से, इन सभी चीजों से जो निकलता है वेपर जो हो जाती है वो गैसेज पानी के साथ मिलती है और वो पानी आपका अम्लीय वर्षा कहला जाता है। ऑटोमोबाइल इमिशन की बात करें तो ऑटोमोबाइल इमिशन मतलब व्हीकल्स हो गए। अब उसके अंदर क्या डलता है, वो भी तो गैसोलीन ही है ना, गैस ही तो है, डीजल ही तो है, वो भी आपके ऑक्साइड बनाते हैं, है तो फॉसिल फ्यूल ही। जब ये ऑक्साइड बना रहे हैं तो वो ऑक्साइड आपके नाइट्रोजन और सल्फर जाके एयर में मिल जा रहे हैं, प्रदूषक तत्व बन रहे हैं, पॉल्यूटेंट बन रहे हैं और वो पॉल्यूटेंट आपके फॉर्मेशन कर रहे हैं एक नाइट्रिक एसिड का, और वो एसिड पानी में मिल जा रहा है, वो बना रहा है आपका एसिड रेन। सेकंड कारण ये बन गया। थर्ड आपका इंडस्ट्रियल प्रोसेस बन गया, मतलब औद्योगिक प्रक्रिया बन गई। इंडस्ट्रियल प्रोसेस से जो भी आपका रॉ मटेरियल बाहर निकलता है वो भी पॉल्यूशन का कारण बनता है, और पॉल्यूशन में उसमें भी नाइट्रोजन एंड सल्फर के ऑक्साइड मिलते हैं जो आपके एयर में मिल जाते हैं, और एयर में मिलने के बाद ऊपर जाके वाटर में मिलने के बाद वो आपके एसिड रेन का रीजन बनता है। यहाँ दो रिएक्शन भी लिख दिया है मैंने, सल्फर डाइऑक्साइड ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा, फिर ऑक्सीजन वाटर के साथ रिएक्ट करेगा तो एक आपका सल्फ्यूरिक एसिड बनाता है और ये कि नाइट्रिक एसिड बनाता है। ये सल्फ्यूरिक एसिड है, ये नाइट्रिक एसिड जब पानी में मिल जाता है तो ये अम्लीय वर्षा कहलाता है। तो तीन ये कॉजेस मैंने आपको बता दिया। अब इफेक्ट क्या क्या होंगे। अब कोई अम्ल है, कोई एसिड है, तो एसिड का क्या इफेक्ट होगा। सबसे पहले तो सॉइल एसिडिफिकेशन हो, मृदा अम्लीकरण। अब हमें कोई भी पौधा उगाने के लिए या हमें कृषि भी करने के लिए सॉइल चाहिए होती है, उसकी पीएच वैल्यू न्यूट्रल चाहिए होती है, ना वो एसिड होनी चाहिए ना ही बेस होनी चाहिए, मतलब उदासीन होना चाहिए। हमने क्या कहा कि अगर ऐसी केस है तो हमें उदासीन चाहिए, तो यहाँ तो उदासीन तो है नहीं, हम उदासीन को कैसे बचाएंगे। तो इस चीज को करने के लिए हमने एसिड रेन की वजह से जो सॉइल होता है वो एसिडिक हो जाता है, और एसिडिक मीडियम होने की वजह से सॉइल की जो उर्वरकता क्षमता, मतलब पौधों को उगाने की क्षमता, वो कम हो जाती है। सेकंड आते हैं वाटर बॉडीज। अब यहाँ पे आपका कंटेमिनेशन, जहां से जल आ रहा है, बारिश हुई, बारिश होने की वजह से सपोज मानो कि एक वेल था, मतलब एक कुआं था, उसमें पानी वो एसिड वाला गिर गया तो वो तो सारे के सारे पानी को गंदा कर देगा, वो हो गया। रिवर हो गया, लेक्स हो गए, मतलब जहां जहां से पानी आते हैं, अम्लीय वर्षा का जो प्रभाव होता है नदियां, झीलों और झरनों, इन सभी चीजों को अम्लीय कर देता है, खराब कर देता है, जिसमें उसमें जो पनपने वाले जीव जंतु है, एक्वेटिक लाइफ है, वो भी हमारी इससे हार्मफुल होती है, उसकी वजह से वो मरना स्टार्ट हो जाते हैं, तो उससे हमारा वाटर पॉल्यूशन स्टार्ट हो जाता है। कि जो हमारी पीएच वैल्यू एक से लेके फोर्टीन तक काउंटिंग होती है। सपोज मानो कि एक पर्ची है जो बताती है कितना एसिड स्ट्रॉन्ग है और कितना वीक है। अगर सात से कम होता है तो एसिड होता है, सात से ऊपर होता है तो बेस होता है। तो सात से कम है मतलब जो अम्लीय वर्षा होता है, जो एसिड रेन होती है, उसकी पीएच वैल्यू 5.7 होती है। अब आता है कि corrosion of building and infrastructure. तो इसका मतलब कोरोजन हो रहा है तो एसिड रेन जो होता है वो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। और एग्जाम्पल आप यहाँ पे देख सकते हो, एसिड की वजह से बिल्डिंग्स के जो कलर्स वगैरह ये सब जो मार्बल्स होते हैं वो चीजें खराब होनी स्टार्ट हो जाती है। एग्जाम्पल के लिए ताजमहल के आसपास पहले इंडस्ट्रियाज थी, वो इंडस्ट्रिया इतनी ज्यादा थी जिससे अम्लीय वर्षा होने लगे, एसिड रेन हुआ तो उसकी वजह से जो ताजमहल का कलर था वो चेंज हो गया, इंडस्ट्रियों को हटा दिया गया वहां से। और स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी के बारे में तो आप जानते हो, अभी भी दो कलर यहाँ पे दिखते हैं। तो ये डेली लाइफ एग्जाम्पल है जो आप देख सकते हो, ये एसिड रेन के रीजन से ही हुए। देन इसके बाद आपका आ जाता है यहाँ पे इंपैक्ट ऑन ह्यूमन हेल्थ। ये बहुत ईजीएस्ट कॉन्सेप्ट है, इसलिए मैं आपको इस तरीके से बता रहा हूँ ताकि आप एक बार भी पढ़ोगे ना तो आपको समझ आ जाएगा। मैंने समझा दिया, एक बार आप रीड आउट करो। अब ह्यूमन हेल्थ की बात करो, अब एसिड रेन हो रहा है, एसिड आ रहा है, एसिड की वजह से सॉइल खराब हो रहे हैं, सॉइल की वजह से आपका एयर खराब हो रहा है। जब एयर खराब हो रहा है हमें तो एयर ही चाहिए होता है, ऑक्सीजन ही तो चाहिए होता है। जब ऑक्सीजन हम ले रहे हैं तो वो ऑक्सीजन अगर हमारा पॉल्यूशन के साथ आएगा इंपैक्ट करेगा हमें, और हमें इंपैक्ट करेगा तो वो हमारे रेस्पिरेशन को इंपैक्ट करेगा, वो जो हमारी हेल्थ है अपने आप खराब होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये पूरा का पूरा कनेक्शन होता है इसमें, इंपैक्ट होना ह्यूमन हेल्थ, मानव स्वास्थ्य पर प्रभाव। देन आता है फॉरेस्ट डिक्लाइन मतलब वनों का ह्रास, जैसे जैसे एसिडिफिकेशन होगा तो उसकी वजह से सॉइल खराब होंगे, सॉइल खराब होगा तो उसकी वजह से आपके जो जितने भी वन है उन सभी चीज़ों के जड़ें जो होगी, रूट्स होगी, वो खराब होने लग जाएगी और इसकी वजह से आपके जो वन है वो भी खत्म होने स्टार्ट हो जाएगी। उर्वरक मिलेंगे नहीं, फर्टिलाइजेशन मिलेगा नहीं तो क्या होगा, खत्म। इन द लास्ट में हम कंक्लूजन कह सकते हैं कि जो एसिड रेन होता है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल इफेक्ट करता है और इसके लिए जो हमारा मेन सोर्स है वो सल्फर एंड नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं। तो हमें कम से कम जो है उनका यूज करना चाहिए ताकि हमारी जो एनवायरमेंट है उसको हम बचा सके और इसकी वजह से इफेक्ट हमारे ऊपर डेली लाइफ पे हो रहा है, हमारी स्वास्थ्य पे हो रहा है, हमारी हेल्थ पे हो रहा है, उसे हम मेंटेन रख सके ताकि हमारी सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट है उसको हम बनाए रख पाए। तो ये पूरा निष्कर्ष हो पाता है, आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, explain the cause and effects of the ozone layer depletion, मतलब ओजोन परत क्षरण के कारण एवं प्रभाव बताइए। सबसे पहले इसके इंट्रोडक्शन पे बात करते हैं, देन हम आगे की ओर बढ़ेंगे। ओजोन लेयर सिंपल सी बात में कही जाए तो हम जानते हैं कि जो हमारा ऑक्सीजन होता है वो ऑक्सीजन हम O2 जो इनहेल करते हैं वो हमारे लिए लाभदायक होता है, हम जिससे जीवित रह पाते हैं। जब इसके साथ एक ऑक्सीजन अभिक्रिया कर लेता है तो ये बनाता है O3 जो हमारे लिए बहुत ज्यादा हानिकारक होता है। इसी को हम ओजोन कहते हैं। ये हमें हानिकारक रेज से बचा रहा है। ये बहुत ज्यादा पॉइजनस गैस होता है। ये गैस हमारे लिए लाभदायक है, बेनिफिशियल है। जब एक ओ बढ़ जाए तो ये हमारे लिए पॉइजनस हो जाता है, जहर बन जाता है, बहुत गंध जैसी बदबू आती है इसमें से। कि जो सनलाइट से जो रेज आ रही है उनको ब्लॉक करना और एटमोस्फेयर को आपके बचा के रखना ही ओजोन लेयर का काम होता है। ओजोन लेयर का जो फॉर्मूला होता है वो O3 होता है। तो ऑक्सीजन पर सूर्य के प्रकाश की क्रिया में ओजोन का निर्माण होता है। सपोज आपका यहाँ पे कुछ स्पेयर है, जैसे ये हमारा अर्थ दिख रहा है, अर्थ से 10 किलोमीटर के अंदर में हमारा ट्रोपोस्फेयर होता है और 10 टू 50 किलोमीटर के अंदर हमारा स्ट्रेटोस्फेयर होता है, जिसे समताप मंडल भी कहा जाता है हिंदी में। इसके बीच में ये लेयर होता है ओजोन लेयर, जिससे सनलाइट से जो हमारी रेज आ रही है उस रेज को हमारे यहाँ पे वापस भगा देता है। तो ये ओजोन लेयर इस चीज में, बट ओजोन लेयर में धीरे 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 डिप्लीशन हो गए, छेद हो गए। उस छेद का कारण क्या बना और इसकी वजह से हेल्थ पे बहुत सारे इफेक्ट पड़ रहे हैं, उन चीजों को हम धीरे धीरे जानते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं एक बार, ओजोन लेयर जो रीजन होता है वो स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर होता है, प्रोटेक्ट करता है हमें हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रे से जो सन से आ रही है। अब ओजोन लेयर के लिए एक हमने मैडम जी लिया है, उन्होंने ओजोन लेयर के बारे में क्या कहा है सुनिए। Earth without the ozone layer is like a house without a roof, save the ozone layer. जैसे एक घर बिना छत के है वैसे ही हमारा अर्थ ओजोन लेयर है, उसके बगैर बिल्कुल ऐसा ही दिखेगा। इसलिए ओजोन लेयर को बचाओ, अपने जीवन को स्वस्थ बनाओ। इसके साथ हमारे ओजोन लेयर के क्षरण के कारण क्या है, कॉजेस क्या है, इसके बारे में पढ़ते हैं। कारण में क्या होता है कि जो ओजोन लेयर डिप्लीशन का रीजन बना है, इसमें छेद होने का क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC, और इसके निकलने का रीजन होता है रेफ्रिजरेटर हो गया, मतलब हम जो भी चीजें यूज करते हैं ठंडी चीजें, सॉल्वेंट हो गया, रेफ्रिजरेटर हो गया। सबसे बेस्ट होता है रेफ्रिजरेटर, जिसमें से सबसे ज्यादा क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है वो निकलता है। जब ये बाहर निकलेगा तो ये निकलने के बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्या करता है, जो हमारी अल्ट्रावायलेट रे आ रही है उससे टकराता है, उससे टकराने के बाद क्लोरीन बनाता है, और क्लोरीन जब बनती है वो क्लोरीन ही आपके ओजोन लेयर है उसमें डिप्लीशन का रीजन बनती है। डिप्लीशन करने का रीजन जो गैस है वो क्लोरीन गैस को सबसे खतरनाक माना गया है। तो ये क्लोरीन गैस बनता है और वो क्लोरीन जो है वो एटम ही आपका इसका डिप्लीशन का कारण बनता है। तो सीएफसी जो होता है वो आपका स्ट्रेटोस्फीयर में जाके अल्ट्रावायलेट रे से रेडिएशन से रिएक्ट करता है और क्लोरीन बनाता है। सपोज मानो कि यहाँ से अल्ट्रावायलेट रे आ रही है, आपने सीएफसी को भेजा, दोनों को दोनों टक्कर खाए, क्लोरीन बना और क्लोरीन स्ट्रेटोस्फीयर में गया और वहां पे जो ओजोन लेयर था उसमें जाके उसने छेद कर दिया। और वो छेद करने का रीजन सबसे ज्यादा है ठंडा इलाका। ठंडा इलाका आपका क्या है, जो अंटार्कटिका जैसे जगह है जहां बहुत ज्यादा ठंड है, सिर्फ बर्फ है। क्या होता है, लेयर ऐसे जा रही है सपोज, और ठंडे इलाके में क्या हो जाती है, वो लेयर आपकी थोड़ी सी पतली हो जाती है। पतली के कारण जितनी ज्यादा क्लोरीन जाएगी वो टक्कर मारते जाएगी, एक टाइम आएगा वो छेद हो गया। तो वो डिप्लीशन जो हुआ वो डिप्लीशन ही हमारे लिए आज तक हानिकारक हुआ है। सेकंड रीजन है आपके अनरेगुलेटेड रॉकेट, मतलब जो रॉकेट को रेगुलेट ना कर पाए और उसे को भेज दे तो उसकी वजह से क्या होता है, हाईली मात्रा में सीएफसी जो होता है वो लॉन्च होता है और सीएफसी जो होता है वो लॉन्च होने की वजह से उससे डिप्लीशन बढ़ता है। तो हम कह सकते हैं कि इमेजिन किया गया है कि 2050 तक ऐसा ही चलता रहा तो हमारा जो ओजोन लेयर है उसमें बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा, जो जीवन है वो अर्थ पे बचे भी ना, तो इसलिए हमें बचाना पड़ता है। देन आपका वोल्केनो इरप्शन, मतलब ज्वालामुखी विस्फोट, तो उसकी वजह से आपका क्लोरीन और ब्रोमीन निकलता है। ये दोनों के दोनों ही डिप्लीशन का रीजन बनते हैं, मतलब छेद का जो रीजन है ओजोन लेयर के, ये दोनों ही गैसेज होते हैं। एटमोस्फेयर में ये दोनों ज्वालामुखी विस्फोट होता है, क्लोरीन और ब्रोमीन, ये दोनों ओजोन क्षयकारी का कारण बन जाते हैं और हमारे लिए बहुत ज्यादा प्रॉब्लम देते हैं। तो ओजोन लेयर में जो गैसेज आपकी चाहिए वो मैंने यहाँ पे इमेज के थ्रू भी आपको दिखा दिया है, आप देख सकते हो। अब यहाँ पे ओजोन लेयर डिप्लीशन जो होता है, ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंस, वो कौन कौन से हैं मैंने यहाँ पे लिख भी दिए। आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो गया, सीएफसी हो गया, ब्रोमीन हेलोजन हो गया, हेलोन हो गया, कार्बन हो गया, कार्बन टेट्राक्लोराइड, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन हो गया। तो ये आपके पदार्थ जो भी हैं वो सारे के सारे ओजोन लेयर में इफेक्ट करने का कारण बनते थे। कॉजेस आपने पढ़ लिया, अब इफेक्ट क्या है। सपोज मानो कि छेद हो गया, उस छेद के बाद क्या होगा, तो हमने कहा कि अगर छेद हो गया तो उसमें से अल्ट्रावायलेट रे आ रही है। अब हम जिस रेज को रोक रहे थे जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम होनी थी, वो रेज अगर अंदर आ जाएगी तो क्या होगा, कैंसर जैसी बीमारियां स्टार्ट हो जाएगी, तो ह्यूमन हेल्थ जो होंगे वो इफेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो जो बीमारियां है वो आनी स्टार्ट हो गई, कैंसर डिसीज, स्किन प्रॉब्लम, ये सारी की सारी इसके कारण से बनी है। इफेक्ट होगा सबसे पहले हेल्थ पे, फिर सेकंड होगा इन्वायरमेंट पे। इन्वायरमेंट पे आप ग्लोबल वार्मिंग जानते ही हो, फोटोसिंथेसिस को खराब कर देगा ये। तो पर्यावरणीय इफेक्ट होगा जिसमें आपका परावैगनी किरणों की वजह से आपके पौधे जो होंगे वो फोटोसिंथेसिस ना कर पाए, तो इसकी वजह से आपका जो फॉरेस्ट होगा वो खत्म होता जाएगा और जो पौधे होंगे वो भी खत्म होने लग जाएंगे। तो इन्वायरमेंटल इफेक्ट हुआ। Impact of ecosystem, aquatic जो है जलीय पारिस्थितिकी तंत्र पर प्रभाव कैसे होगा। नेक्स्ट आपका इंपैक्ट ऑन एक्वाटिक इकोसिस्टम, मतलब जलीय पारिस्थितिकी तंत्र पर प्रभाव क्या होगा। सपोज मानो कि जैसे ही आपके परावैगनी किरणें आ रही है वो बहुत हानिकारक है, हार्मफुल है, इसकी वजह से इफेक्ट हुआ और टेम्परेचर बढ़ गया, पानी में एक्वाटिक लाइफ है वो कम टेम्परेचर में रहती है और ज़्यादा टेम्परेचर एकदम से होता है तो सारे के सारे एक्वाटिक लाइफ क्या हो जाएंगे, वो मरने लग जाएंगे, और मरेंगे तो जिसकी वजह से आपका क्या हो जाएगा, ये पूरा प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा और पॉल्यूशन का रीजन इकोसिस्टम खत्म होने लग जाएगा। तो मैरीन लाइफ जो होती है वो इससे इफेक्ट होती है। फिर डैमेज टू मटेरियल, सामग्री को नुकसान, प्लास्टिक, लकड़ी, कपड़ा, रबड़, बहुत ज़्यादा इससे नुकसान होगा इसकी वजह से, जो भी है यूवी के रेडिएशन की वजह से। इम्पैक्ट होना एयर क्वालिटी, एटमोस्फेयर में रेज आएगी तो वो आपकी एयर को तो खराब करते ही जाएगी, पॉल्यूशन बढ़ा देगा और पॉल्यूशन बढ़ाएगा तो हमारे लिए खराब होगा। स्ट्रेटोस्फीयर है क्या, ओजोन लेयर डिप्लीशन का एक ऐसा रीजन ही तो है। पॉल्यूशन बढ़ेगा, हेल्थ को खराब करेगा, हेल्थ खराब करेगा, इकोसिस्टम खराब। तो एट द लास्ट में कंक्लूजन आप कह सकते हो कि जो हमारा ओजोन लेयर है वो ह्यूमन मेड ओजोन डिप्लीटिंग जो है, मतलब हमने ही किया है, substance have significant harm the ozone layer. मानव निर्मित जो ओजोन घटना है वो हमने बनाया है, नए बीमारी का और एक पॉल्यूशन का रीजन बन गया है। आगे चल के जो हमारी पीढ़ी आने वाली है फ्यूचर, उन चीज़ों को सस्टेन करने के लिए हमें इस चीज़ों को क्लियर करना पड़ेगा, वरना हम ज़्यादा से ज़्यादा इन चीज़ों का यूज़ करते जाएंगे तो ओजोन लेयर में डिप्लीशन बढ़ता जाएगा और जल्द ही यहाँ पे सिर्फ बीमारी बचेगी और कुछ नहीं बचने वाला। पर्यावरण को बचाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले कदम उठाने पड़ेंगे और ऐसी ऐसी चीज़ों को कम करना पड़ेगा जिनसे हमारे ओजोन लेयर जो क्लोरीन और ब्रोमीन गैसेज है वो खत्म हो सके, और इसके लिए हमें कदम उठाना पड़ेगा। तो यहीं पे हमारा ये कंक्लूजन जो है वो आपका खत्म हो जाता है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain the aim objective of air prevention control of pollution act 1981। वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम 1981 के लक्ष्य उद्देश्य की व्याख्या करनी है हमें। फर्स्ट। सेकंड आपको explain aim objective of environmental protection act 1986, पर्यावरणीय संरक्षण अधिनियम 1986 के लक्ष्य उद्देश्य बताने। अब आपको दो क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए, दोनों एक्ट है। हम यहाँ पे 1981 वाले एक्ट को पहले पढ़ते हैं और समझते हैं कि क्या इस एक्ट के ऑब्जेक्टिव है क्या है, एंड then फिर 1986 के एक्ट के बारे में हम पढ़ेंगे क्या बनाया गया ये एक्ट पॉल्यूशन से रिलेटेड है। तो इंट्रोडक्शन में बात की जाए, एयर है उसको प्रिवेंशन करना है, पॉल्यूशन कंट्रोल एक्ट जो है 1981 में बनाया। जो केंद्र सरकार है वो केंद्र सरकार ने एक कानून बनाया है जो एक्ट अनुच्छेद 253 मतलब आर्टिकल 253 के अकॉर्डिंग बनाया गया। इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या कहा गया, पॉल्यूशन है वो पॉल्यूशन हमारे ऊपर एक हार्मफुल इफेक्ट, हानिकारक प्रभाव डाल रही है। उस हानिकारक प्रभाव को कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट को एक लॉ बनाया उन्होंने ताकि कंट्रोल किया जा सके, क्योंकि जब तक लॉ नहीं बनाया जाएगा, जब तक लोग अपने आप को कंट्रोल नहीं करते, जब तक उन पे कानून थोपा नहीं जाता। तो इसलिए उन पे एक कानून बना के दे दिया गया कि इस कानून के अकॉर्डिंग अगर आप ज्यादा से ज्यादा पॉल्यूशन करते हो तो आप पे ये दंड लगाया जाएगा, ये आपके अपराध की श्रृंखला में आप आ जाओगे। तो इसलिए ये चीज बनाई गई जिससे कि पॉल्यूशन जो एयर है उसकी क्वालिटी को ठीक किया जा सके। गवर्नमेंट इसीलिए काम करती है ताकि आपकी स्वास्थ्य, आपकी जो हेल्थ है वो ठीक रह सके। आप हो तभी ये चीज बिल्कुल बेटर हो पा रही है। तो आपको भी बेटर रहने के लिए गवर्नमेंट जो लॉज चला रही है उसको इंप्लीमेंट जो कर रही है उसको फॉलो करना चाहिए। तो ये इंट्रोडक्शन है। देन एम है और ऑब्जेक्टिव है, इसकी बात करते हैं उद्देश्य क्या है। सबसे पहला क्या आपको प्रिवेंशन करना और कंट्रोल करना है एयर पॉल्यूशन को, और ऐसे ऐसे कुछ भी प्रावधान जो कर सकते हो वो प्रावधान करना है कि वायु प्रदूषण का रोकथाम करो और नियंत्रण करो भैया, वायु पॉल्यूशन बढ़ना नहीं चाहिए आपका। फिर सेकंड है provide the establishment of central and state board, मतलब दो बोर्ड बनाए गए हैं जो इनको अधिनियम को चेक करेंगे कि किस तरीके से वर्क हो रहा है। एक आपका सेंट्रल बोर्ड बनाया गया, एक स्टेट बोर्ड बनाया गया। सेकंड इसके बाद क्या है कि बोर्डों को अधिनियम के प्रावधान को लागू करना है, प्रदूषण संबंधित कार्यों पर बोर्डों को सौंपने की शक्तियां प्रदान की, मतलब वो चेक करेंगे पॉल्यूशन सही में बहुत ज्यादा है, ज्यादा है तो उस अधिनियम को बहुत कड़ा कर देंगे। फिर the air prevention control pollution act 1981 में एक्सटेंड टू होल इंडिया, मतलब ये धीरे धीरे करके ये पूरे भारत में ये फैल गया। के लिए आपके तीन चार पॉइंट दिए हुए उद्देश्य के, आप वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण कैसे करते हो, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल कैसे करते हो, रेगुलेशन कैसे कर सकते हो इंडस्ट्री में, जन जागरूकता एवं भागीदारी है, पब्लिक अवेयरनेस फैला के कर सकते हो, केंद्र और राज्य सरकारों के साथ समन्वय करके, मतलब दो बोर्ड जो बनाए गए उनके गैर अनुपालन के लिए दंड कर सकते हो, मतलब जो ना माने उसे पेनल्टी ठोको, इमरजेंसी सिचुएशन में भी वर्क कर सकते हो। ये कुछ पॉइंट्स है। अब मुख्य विशेषता यहाँ पे बताई गई है इसकी कि जो वायु अधिनियम है ये 54 धाराएं शामिल है इसके अंदर, सेक्शन जो है 54 है। इसका एम इतना सही है कि जो पॉल्यूशन हो रहा है उस पॉल्यूशन को जल्दी से जल्दी वायु पॉल्यूशन को कम किया जाए, है ना, ये इसका एम था। सेकंड अगर है कि जो भी चीज़ है, अगर हम इस अधिनियम को लागू किया गया, इसमें लॉ जो बनाए गए, अगर कोई इसको उल्लंघन करता हुआ दिखता है, जो इसको नहीं मानता है, तो उस पर फाइन भी लगाना चाहिए, और वो फाइन जो है लगाओ, अगर वो फिर भी नहीं मानता है एक बार लगाने बाद, तो उस पर दोबारा से दोबारा तिबारा उस फाइन को, जुर्माने को बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ जब तक वो नहीं मानता। तो ये आपका इसका साइलेंट फीचर आ जाता है। फंक्शन क्या आ जाते हैं, मैंने यहाँ पे सेंट्रल बोर्ड के फंक्शंस लिखे, आप स्टेट बोर्ड सेंट्रल बोर्ड जो भी आपको बेस्ट लगे वो कर सकते हैं। इसका मेन मकसद यही होता है सेंट्रल बोर्ड का कि वो एयर की क्वालिटी को इंक्रीज कर सके, उसमें जो भी पॉल्यूशन के जो पार्ट्स है ना उन पार्ट्स को धीरे धीरे खत्म कर सके, ताकि वो हमारे लिए जो हेल्थ के लिए हानिकारक है वो खत्म हो। तो पॉल्यूशन जो है वो कंट्री से खत्म हो जाए धीरे धीरे, ये इनका काम होता है। फिर क्या है कि आप वायु की गुणवत्ता जो है, कैसे गुणवत्ता को आप इंक्रीज कर सकते हो, कैसे इंक्रीज कर सकते हो, इसका काम ये रहता है सबसे पहला। ये भी होता है कि स्टेट के साथ ये कोऑर्डिनेशन बनाए और स्टेट इसको चेक करके बताए कि हाँ पॉल्यूशन का ये रीज़न है, पॉल्यूशन का ये रीज़न है, ये इसके अकॉर्डिंग आप दोनों के दोनों समन्वय बना के काम करें, कोऑर्डिनेशन बना के, ताकि वायु को जो है मतलब जो एयर है उसकी क्वालिटी को और ज़्यादा तेज़ी से इंक्रीज किया जा सके। तो ये आपका पूरे लॉ के अकॉर्डिंग हो जाता है। अकॉर्डिंग टू इसके निष्कर्ष हम देख सकते हैं कि इसका सिंपल सा जो मोटिव है 1981 एक्ट का, जो आपका एयर पॉल्यूशन है उसको कंट्रोल वे में रखना चाहिए, नियमित रूप से रखना चाहिए। इतना ही हमें जो आपका पॉल्यूशन का जो कंपोनेंट है उसको उत्सर्जित करना चाहिए, निकालना चाहिए, जिससे कि वायु जो है वो आपकी कंप्लीट वे में बिल्कुल बेस्ट रहे और वो हमारे लिए हेल्थ के लिए हानिकारक ना बने। क्योंकि अगर हानिकारक है तो वो आपके लिए हानिकारक है, तो वो सभी के लिए हानिकारक है। आप तो निकाल रहे हो, इंडस्ट्री से निकाल रहे हो, लेकिन वो किस पे इम्पैक्ट डाल रहा है वो आप ये नहीं जान रहे हो, वो आपको भी इम्पैक्ट कर रहा है। तो इसलिए आपको जो है ये चीज़ समझना चाहिए और समझने के साथ साथ उस चीज़ को कंट्रोल करना चाहिए, तभी ये लॉ जो बनाया गया। और इसके साथ साथ जो भावी आने वाली जो पीढ़ी है उसको देखते हुए सारे काम करने चाहिए। यहीं पे हमारा ये कंक्लूजन हो जाता है, खत्म ये क्वेश्चन का। अब इसके बाद 1986 का यहाँ पे इंट्रोडक्शन, ऑब्जेक्टिव और कंक्लूजन दिया हुआ, छोटा सा पार्ट दिया हुआ है। तो ये सिंपल सा था, सिंपल एक्ट है, तो ये एक बार आपको पढ़ना है। ये यहीं पे हम ये क्वेश्चन छोड़ देते हैं। 1986 वाला जो एक्ट है वो सिंपल एक्ट है, एक्ट में कुछ नहीं है, एक बार इसे पढ़ना, ये नोट्स आपको दिया गया है उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, discuss the salient features of wild life protection act 1972। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के मुख्य विशेषता पर चर्चा कीजिए। अब वन्य जीव को संरक्षित करना हमारे लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि जो जानवर हैं वो हमारे लिए ही हेल्पफुल होते हैं और हमें ही उनसे बहुत चीज़ें प्राप्त होती है, तो उसके लिए हमें उससे प्रोटेक्शन देना जरूरी होता है। तो इसके लिए 1972 में एक एक्ट बनाया गया, उस एक्ट में क्या-क्या कहा गया उसके बारे में अब हम जानते हैं। तो आप जानते हो कि ये जो वन्य जीव शब्द है या कह सकते हो कि संरक्षण अधिनियम जो बना था 1972 में, वो आपका सेक्शन 2 जो है और 37 के तहत जो है इसकी एक डेफिनेशन दी गई, परिभाषा दी गई। और ये परिभाषा क्या थी वो देखिए, any animal aquatic and land vegetation which forms a part of any habitat, मतलब कोई भी पशु जलीय या भूमि वनस्पति जो किसी भी निवास स्थल का हिस्सा है वो हमारे इस अधिनियम के तहत जो है प्रोटेक्शन दिया जाएगा। प्रोटेक्शन एक्ट का एम बस इतना सही है, उद्देश्य इतना सही है कि जो जंगली जानवर, पक्षी, पौधे जो हैं जो खत्म होते जा रहे हैं या खत्म होने की कगार पे, उनको इस रूप में आपको सुरक्षित किया जाए। और इसमें टोटल जो थे वो 66 जो थे वो धाराएं, सेक्शंस जो थे वो बनाए गए। और इन सभी चीजों में क्या किया गया, बताया गया कि कैसे आपका जो वन्य जीव जो है, वाइल्ड लाइफ है, उसको आप कैसे संरक्षित कर सकते हैं। ये इंट्रोडक्शन था, थोड़े एक्ट के अकॉर्डिंग मैंने इंट्रोडक्शन बताया। अब इसका ऑब्जेक्टिव क्या था आइए देखते हैं, उद्देश्य क्या है इस, भैया कोई लॉ बनाया गया तो उद्देश्य तो देख के बनाया गया। The main objective of wild life protection act is protect animal and plant. इसका एक मेन ऑब्जेक्टिव था कि भैया जो पौधे हैं और जो एनिमल हैं उनको प्रोटेक्ट करो, उनको प्रोटेक्ट करो, वन्य जीव और पौधे की रक्षा करो। Prohibition on hunting specified wild animal, birds and plant, मतलब निर्देशित जंगली जानवरों, पक्षियों और पौधों के शिकार पर प्रतिबंध लगाया गया। फिर है control trade and commerce in wild life and wild life product, और वन्य जीवन उत्पादों में व्यापार और वाणिज्यों का पर नियंत्रण करना। ये सभी चीजें इसका उद्देश्य था। ये तीन उद्देश्य यहाँ पे बताए गए हैं, ये तीनों के तीनों उद्देश्य इसमें बताए गए। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम के फीचर वो क्या है, आइए सबसे पहला फीचर इसके अंदर है कि जो भी संस्था चलाएंगे, जो भी बोर्ड्स होंगे, नेशनल बोर्ड हो गया आपका, स्टेट बोर्ड्स हो गए, ये बोर्ड्स अपने अकॉर्डिंग जो भी लॉज बनाए जा रहे हैं इनके अकॉर्डिंग वो इतने जो है वन्यजीव सुरक्षा पे वो उनको इम्प्लीमेंट करे और उनकी ड्यूटी है कि वो इम्प्लीमेंट के साथ साथ सारे वर्क अपने अकॉर्डिंग करे, जो भी लॉज वो बना रहे। फर्स्ट चीज। सेकंड थिंग, जब लॉ बना दिया गया तो ये नहीं कि ओनली लॉ बना दिया, उसको इम्प्लीमेंट करवाने के लिए उसके साथ वर्क भी करना होगा। इसके लिए उनको जागरूक अवेयरनेस भी फैलानी पड़ेगी। Prohibits hunting an animal specified in schedule 1 to 4 of the act. मतलब ये अधिनियम जो था वो अनुसूची 1 से 4 में निर्देशित किया जाता है कि जानवरों का शिकार पर प्रतिबंध लगाया जाता है। आज से जानवर अगर इस सेक्शन के अकॉर्डिंग अगर कोई जानवर का हंटिंग करता है, मारता है, तो इस सेक्शन के अकॉर्डिंग उस पर जो भी दंड लगेगा, जो भी अपराध लगेगा, वो चीज बताया जाए। Lays down the procedures for declaration and protected area such as national park, wildlife sanctuaries, conservation reserve and community reserve. मतलब आपको इसके लिए इसी कारण से क्या किया गया, आपका राष्ट्रीय उद्यान जो है, वन्यजीव अभयारण्य जो है, संरक्षण रिजर्व समुदाय, बहुत सारी चीजें बनाई गई है। जू बना दिया गया, अभ्यारण्य बना दिया गया। इन सभी चीजों को क्यों बनाया गया? इसीलिए ताकि वहां लोग जो है संरक्षित रह सके, ये इनको कोई ना जाके टच कर सकता ना कुछ कर सकता, इसीलिए ये चीजें बनाई ताकि प्रतिबंधित किया जाए, लोग वहां जा ही ना पाए और काम कर ही ना पाए उनके। नेक्स्ट पॉइंट आपके कि जंगली जानवर हो गए, पौधे हो गए, जानवरों वस्तुएं हो गई, उन चीजों को पे जो कब्जे किए जाते हैं उनको भी हस्तांतरित करना चाहिए, उन पे भी रोक लगाना चाहिए, कब्जे नहीं कर सकते। फिर अधिनियम में यह भी बताया गया कि अगर कोई इस लॉ को नहीं मानता है तो उस पर पेनल्टी भी लगाई जाएगी और पेनल्टी जो होगा वो धीरे धीरे बढ़ भी सकता है। वन एंड सेकंड क्या है जो अकॉर्डिंग है, जो भी जानवर होंगे वो जैसे पूरे लुप्त नहीं होने वाले थे उनको इसमें रखा गया, जिनको मारना या जिनको हंटिंग करना बिल्कुल दंडनीय अपराध है, अगर ये करता हुआ कोई मिल जाए तो उस पर ज्यादा से ज्यादा क्या लगाया जाएगा, आपको पेनल्टी लगाई जाएगी। फिर थर्ड एंड फोर्थ के अकॉर्डिंग जो है इसमें जो है जानवर वो कम संरक्षित है, मतलब है थोड़े बहुत उनकी मात्रा, तो इसलिए वो कम सुरक्षित है, बस जुर्माना जो है वो भी काफी कम होता है इसके लिए थर्ड एंड फोर्थ में जो भी जानवर। फिफ्थ वाले जो होंगे उनका हंटिंग है, कोई बात नहीं, कर लो आप। क्रो हो गया आपका, फ्रूट बैट्स हो गए एंड माइक हो गया एंड रैट्स हो गए ओनली, मतलब चूहे वूहे इन सबको क्या होगा, बहुत है, मार लो कोई बात नहीं है, लेकिन ये भी लिमिट में। शेड्यूल 6 के अंदर जो प्लांट्स है, खेती और रोपण पे भी प्रतिबंध लगाया गया है कि ये पौधों को ना ही ये चीज किया जाएगा हंटिंग। तो इस तरीके से यहाँ पे आपका इन द लास्ट में कंक्लूजन कह सकते हो कि 1972 वाला जो एक्ट बनाया गया वो स्पेशली जो उनका वर्क था या स्पेशली वो फोकस्ड है, वो फोकस किस पे है कि वन्य जीव जो है, जो भी फ्रेमवर्क में डेडिकेटेड है, उनके लिए वर्ल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और इसके लिए क्या किया जाए, हंटिंग को रोका गया है, हंटिंग नहीं कर सकते, कंजर्वेशन के लिए जू वगैरह, अभ्यारण्य वगैरह ये सब बनाया गया ताकि जो भी जीव जंतु हैं उनको संरक्षित रखा जा सके। और इस पे प्रतिबंध भी लगाया गया, पेनल्टी भी लगाई जाएगी सकी है, क्योंकि आपको वो चीज़ आपको मिल चुकी है। आने वाली जो पीढ़ी है वो भी Sustainable development पे वर्क कर सके, उन्हें भी इन चीज़ों का जो लाभ है वो मिल सके। इसी को देखते हुए ये जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 बनाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, how does human population growth affect the environment, human health and wellbeing. मानव जनसंख्या वृद्धि पर्यावरण, मानव स्वास्थ्य और कल्याण को कैसे प्रभावित करती है, इसके बारे में हमें बताना है। और ये इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल आप देख सकते हो, India is most populated country in a world, ये घोषित कर दिया गया है हमारे को कि इंडिया का 140 करोड़ के साथ, मतलब 141 के आसपास दिया हुआ है रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग देखा जाए अप्रॉक्सीमेट, लेकिन 140 करोड़ के आसपास फर्स्ट नंबर पे हम पॉपुलेटेड कंट्री में आ चुके हैं। तो पॉपुलेशन के क्या इफेक्ट पड़ते हैं वो आप डेली लाइफ से भी देख सकते हो, और आप थोड़ी बहुत भी जानकारी अगर न्यूज़ से रखते हो तो आप बहुत अच्छे तरीके से इससे वाकिफ होगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने इंट्रोडक्शन को, फिर और अच्छे तरीके से आप समझ पाओगे इस पॉपुलेशन ग्रोथ का क्या इफेक्ट पड़ता है, इंपैक्ट क्या है, सब कुछ हम जानेंगे एक एक करके बिल्कुल सीक्वेंस में। अब पॉपुलेशन ग्रोथ मतलब क्या होता है कि नंबर ऑफ जो मनुष्य हैं अर्थ पे उनका बढ़ जाना, बढ़ रहे हैं तो उनकी नीड्स भी बढ़ेगी। अब सिर्फ ये थोड़ी ना कि आपने पॉपुलेशन को बढ़ा दिया, नीड्स उनकी दो ही मत, उन्हें गाड़ी दो ही मत, कपड़ा पहनने के लिए दो मत, उन्हें रोजगार दो मत, ऐसा नहीं है ना, सब कुछ उन्हें चाहिए होगा। तो पॉपुलेशन बढ़ेगा तो पॉपुलेशन बढ़ने के साथ साथ इकोसिस्टम में जो चेंजेस आनी है वो अपने आप से आनी स्टार्ट हो जाएगी। औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ेगा, मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ेगा तो उसमें ऊर्जा की खपत बोली जाए, हर चीज जो है आपकी धीरे धीरे क्या हो जाएगी, इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगी। फूड्स हो गए, उनके डिमांड्स बढ़ जाएगी, पॉपुलेशन रैपिडली इंक्रीज होगा तो उसकी वजह से आपके क्लाइमेट जो होगा वो ग्लोबल चेंज होगा। क्लाइमेट चेंज का रीजन क्या है? पहले देखा जाता था कि चार चार मंथ का सारे के सारे जो आपके गर्मी, ठंडी, बरसात ये मौसम होते थे। अब तो भैया ठंडी पता ही नहीं चलती कहाँ गई। क्यों? क्योंकि हमने जितना ज्यादा पॉपुलेशन बढ़ रहा है उतना ज्यादा पॉल्यूशन बढ़ रहा है। पॉल्यूशन बढ़ेगा तो पॉल्यूशन बढ़ाओगे तो वो आपके इफेक्ट तो करेगा ही करेगा, कहीं तो इफेक्ट करेगा, वो इफेक्ट आपको आज यहाँ दिख रहा है। एक जना नहीं है ना, सारा पूरा वर्ल्ड लगा पड़ा है इस बोर्ड में कि हाँ ये चीज हम करेंगे, ये चीज हम करेंगे। तो उस चीज को कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए जाते हैं, लेकिन इन चीजों का इफेक्ट करने के लिए हम धीरे धीरे कम कर सकते हैं, एक साथ कम नहीं हो सकता। पॉपुलेशन बढ़ेगी तो उनकी नीड्स बढ़ेगी, और नीड्स जब बढ़ेगी तो वो नीड्स आपके इन चीजों का रीजन बनेगा, जलवायु और परिवर्तन का रीजन। तो ये आपका क्या हो गया, पॉपुलेशन की ग्रोथ का इंट्रोडक्शन हो गया। क्या इंट्रोडक्शन होगा, क्या इंपैक्ट होगा और क्या बातें होगी इन चीजों को। तो सबसे पहले हम इंपैक्ट पे आते हैं, इनके क्या क्या इंपैक्ट पड़ने वाले हैं, ग्रोथ होते ही आपका इंपैक्ट जो एनवायरमेंट के ऊपर पड़ेंगे वो देखते हैं। तो अगर एनवायरमेंट पे ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है, सबसे पहले अगर कोई आया, कोई जन्म लेता है, तो अगर वो आएगा तो उसके लिए क्या चाहिए, सबसे पहले रहने के लिए घर चाहिए होगा। घर चाहिए होगा तो सपोज मानो यहाँ पे घर नहीं बने हुआ, वहाँ फॉरेस्ट बने हुए हैं, तो फॉरेस्ट बने हुए हैं तो डिफॉरेस्टेशन करना स्टार्ट कर देंगे हम, वनों की कटाई होनी स्टार्ट हो जाएगी। जब कटाई होगी तो कटाई छटाई दोनों होनी स्टार्ट हो जाएगी, समझ रहे हो ना। वन कटेंगे तो पॉल्यूशन अपने आप बढ़ने लग जाता है, डिफॉरेस्टेशन होने की वजह से पॉल्यूशन एक्सटेंड हो जाएगा, क्योंकि पौधे ही तो है जो पॉल्यूशन को कम करने का, सीओ टू गैसेस इन सभी गैसेस को कम करने का रीजन बनते हैं। अब पेड़ ही हटाने लग जाओगे तो क्या होगा, पॉल्यूशन बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो डिफॉरेस्टेशन की वजह से पॉल्यूशन बढ़ेगा। रिसोर्स डिप्लीशन मतलब क्या होगा, यहाँ पे संसाधनों की कमी स्टार्ट हो जाएगी। जो दस लोगों के लिए पहले था संसाधन, दस लोग जिसमें अब काम कर रहे थे, अब वही संसाधन सौ लोगों के पास चला जाएगा, तो संसाधनों में कमी हुई कि नहीं हुई? जो दस लोगों के पास दस रोटी मिल रही है, अब वही सौ लोगों में बटेगा तो कितनी रोटी जाएगी, पता भी नहीं है कितने पार्ट जाएंगे, तो वो संसाधनों में कमी आनी स्टार्ट हो जाएगी आपकी। तो जनसंख्या होने की वजह से संसाधन में कमी होगी। जैसे जीवाश्म ईंधन, फॉसिल फ्यूल धीरे धीरे खत्म होता जा रहा है, सब यूज में लगे पड़ेंगे, फोड़ो फोड़ो मैं सबसे ज्यादा यूज करूंगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। देन आपका क्या होता है कि क्लाइमेट चेंज, हमें इन चीज को इकोसिस्टम को बनाए रखने के लिए इन्हें एक स्ट्रेटेजिकल रूप में हमें यूज करना चाहिए ताकि हमारा जो यूज है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क कर सके, जो कि ओनली थियोरेटिकली बोलूंगा मैं, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं कर पाते हैं लोग। क्लाइमेट चेंज की बात करें तो हम जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ रही है उनकी नीड्स भी बढ़ रही है, फॉसिल फ्यूल जलाना भी बढ़ रहा है तभी खत्म हो रहा है। फॉसिल फ्यूल बढ़ रहा है तो पॉल्यूशन बढ़ रहा है, ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ रहा है, मतलब ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, जिसकी वजह से एटमोस्फेयर खराब हो रहा है, और एटमोस्फेयर खराब होगा तो वो जलवायु को परिवर्तन करेगा ही करेगा, क्लाइमेट को चेंज करेगा ही करेगा। क्लाइमेट पहले क्या होते थे, बादल साफ साफ दिखते थे, तारे भी दिखते थे, स्टार भी, आज देख के देखो एक स्टार नहीं दिखेगा। तभी कहा जाता है पहाड़ों वाले इलाके में अगर चले जाओगे आप तो आपको सुकून मिलेगा, जन्नत। जनरेशन ऑफ वेस्ट मतलब अपशिष्ट का सृजन कैसे होता है। अब अपशिष्ट का सृजन, अब लोग बढ़ेंगे, आप ही देखो कि आपने कोई टॉफी खाई या कुरकुरे खाया, कुछ भी खाया, आप एक बार दिल पे हाथ रख के सोचना कितने जने हैं जो उस रैपर को डस्टबिन में डालते हैं, चल रहे चल रहे चल रहे, कोई नहीं देख रहा, चल भैया यहीं गिरा देते हैं। तो जब वेस्ट मटेरियल है वो पॉलीथीन आपके डिकम्पोज थोड़ी ना होता है, वो तो पड़ा रहेगा पड़ा रहेगा पड़ा रहेगा पड़ा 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 गैस निकालने लग जाएगा, और जब गैस निकलेगी तो इन्वायरमेंटल इफेक्ट होगा, और इफेक्ट होगा तो वो आपके बॉडी पे, जो आपके हेल्थ है उस पर हानिकारक प्रभाव डालेगा। यही चीज तो है। अब लॉस ऑफ फ्रेश वाटर, ताजे पानी की हानि, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी वो पॉपुलेशन क्या करेगी, पानी की तो नीड्स उन्हें है ही, वो ज्यादा से ज्यादा पानी निकालेगी, बोरिंग करेगी, आपका पानी निकाल निकाल के जितना ज्यादा यूज कर सकती है। पानी को तो बहुत जने होते हैं कि ब्रश कर रहे हैं, टूटी को ऑन कर दिया है, ब्रश करे जा रहे करे जा रहे करे जा रहे, तो आप जो भी पानी है उनको वेस्टेज करते जा रहे हो, यूज तो नहीं कर रहे ना ड्रिंकिंग वाटर का। तो अनुमान लगाया है कि दो हज़ार पच्चीस तक दुनिया का टू बाय थर्ड आबादी जो है पानी की कमी से जूझ रही होगी। हर चीज को एक प्यारे रूप से अच्छे तरीके से यूज करोगे ना तो वो आपको इंपैक्ट नहीं डालेगी, वरना इंपैक्ट तो हर चीज का होता है, नेगेटिव एंड पॉजिटिव, ऐसा तो कुछ है नहीं कि इंपैक्ट नहीं होगा। फिर आता है आपका लैंड डिग्रेडेशन, मतलब भूमि का क्षरण। अब जैसे जैसे आप ज्यादा से ज्यादा यूज करोगे तो यूज करके आप सॉइल में सपोज मानो कि पॉपुलेशन बढ़ गई तो उन्हें खाने के लिए तो चाहिए ही होगा, अब खाने के लिए चाहिए होगा तो उन्हें फार्मिंग करके तो देनी ही पड़ेगी। अब ज्यादा से ज्यादा फार्मिंग हम करेंगे, अब फार्मिंग भी होगी तो हम चाहेंगे कि ये ज्यादा से ज्यादा जल्दी पक जाए हमारे फल, तो हम क्या करेंगे उसके अंदर ज्यादा से ज्यादा हम उर्वरक, कुछ इंजेक्शन बोला जाता है ना, इंजेक्शन लगा के फलों को पका दिया जाता है। मौसम भी नहीं है उससे पहले आम आ जाते हैं बिकने के लिए। क्या होता है रीजन? यही तो, जिससे हमारा सॉइल डिग्रेडेशन होता है, सॉइल इरोजन होता है, ये सभी चीजों का रीजन बन जाता है और हमारा जो भूमि होती है वो एक से दो फसलों के बाद खराब हो जाती है। फिर आता है हमारा क्या यहाँ पे ह्यूमन हेल्थ, मानव स्वास्थ्य। अब धीरे धीरे जैसे जैसे आपका ये पॉल्यूशन बढ़ेगा, चैलेंजेस बढ़ेगी, एक्सेस ऑफ हेल्थ केयर, स्वास्थ्य सेवा तक पहुंच, तो हमारी जो घनी आबादी होती जाएगी तो वो हमारी सीमित बीमारियों का रोकथाम भी, अब बीमारियां बढ़ेगी तो उनके रोकथाम के लिए लोग भी तो होने चाहिए ना। हेल्थ केयर की सर्विसेज जो होगी वो लिमिटेड है, वो उसको भी आपको इंक्रीज करवाना पड़ेगा, तो लिमिटेड सोर्स को इंक्रीज करवाना पड़ेगा। स्प्रेड ऑफ डिसीजेस, रोगों का प्रसार, मतलब उच्च जनसंख्या घनत्व जो होती है वो आपके क्या होती है, रोग जो होते हैं वो फैलाने का रीजन बनता है। बोलते हैं ना भैया कि खांसी जुकाम है, भीड़ भाड़ वाले इलाके में मत जाओ, क्यों? क्योंकि अगर वहां जाओगे तो वहां पे एक जने को हो रखा है, उसने छींका, उसके पार्टिकल यहाँ घूम रहे होंगे, आप जो उसके कॉन्टैक्ट में जाओगे उस कॉन्टैक्ट की वजह से आपके नाकों में वो इनहेल होगा, उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम होगी। तो रोग जो होंगे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट होना स्टार्ट हो जाएंगे, तो इसका प्रसार भी बहुत ज्यादा होता है ह्यूमन हेल्थ में इसके अंदर। फिर देन आया आपका क्या, लॉस ऑफ Biodiversity. देखो इजी इजी कॉन्सेप्ट है, अपने डेली लाइफ से कनेक्ट करके देखो हर चीजों को, आपको समझ आता जाएगा। अब यहाँ पे हमने लॉस ऑफ Biodiversity, जैव विविधता का नुकसान। अब सोचो कि जैव विविधता, पेड़ पौधे, अलग अलग जीव जंतु हमारे पाए जाते हैं, यही चीज है। अब हमने क्या किया, लोग बढ़ गए, अब लोग बढ़े तो वो क्या चाहेंगे, अब पोचिंग आप जानते ही हो, हाथी के दांत, शेरों के खाल, इन सभी चीजों को बेचना, तो उनको मार के ही तो बेचा रहा है। तो Biodiversity का तो हम प्रॉब्लम कर ही रहे हैं। पेड़, चंदन की लकड़ी, इनको तस्करी करना, पोचिंग करना, ये सभी चीज क्या है, Biodiversity का लॉस ही तो हो रहा है। अपने रीजन से उन चीजों का लॉस कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए क्या होता है, आपका कारण बन जाता है Biodiversity के लॉस का। इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब धीरे धीरे हमारे क्या होगा, आबादी बढ़ेगी तो आबादी क्या चाहेगी कि हमारी नीड्स पूरी हो, और नीड्स पूरी होगी तो वो क्या होगा, सीमेंट, इस्पात, रसायन, तेल, रिफाइनिंग, सभी चीजों को बढ़ावा दिया जाएगा, जो कि हमारे लिए क्या है, खराब है। औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन है। अब आता है ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, परिवहन अवसंचरण, मतलब परिवहन है तो उसके अंदर ऑयलिंग, गैसेस, ये सब चीजें तो जाएगी ही। अब ये जा रही है, ऑयल जा रहा है, तो उसकी वजह से आपका वो बर्न होगा, तो बर्न होने की वजह से वो गैसेस तो रिलीज करेगा ही, गैसेस रिलीज होगा तो सल्फर और नाइट्रोजन रिलीज होगा ही, और वो रिलीज होगा तो वो एयर में मिलेगा ही, और एयर में मिलेगा तो वो आपके ऑक्साइड जो होंगे वो आपके रीजन बनेंगे इकोसिस्टम को पॉल्यूटेंट करने के लिए, जिससे हमारा इकोसिस्टम होगा, पारिस्थितिकी तंत्र होगा, वो आपका बैलेंस से अनबैलेंस हो जाएगा। तो इसके लिए हमें बना के रखना चाहिए, ये एक रीजन बनता है। अब सामाजिक और आर्थिक दबाव, मतलब सोशल एंड इकोनॉमिक प्रेशर। अब क्या होता है, जो पॉपुलेशन होता है, तीव्र वृद्धि जो होती है सामाजिक सेवाओं में, जो रैपिड पॉपुलेशन ग्रोथ हो रहा है, वो आपके स्ट्रेन सोशल सर्विसेज जो होती है, एजुकेशनल सर्विस। अब कोई बढ़ रही है तो ऐसा तो है नहीं कि पढ़ाई लिखाई नहीं करेंगे, उन्हें पढ़ाई के लिए भी सिस्टम चाहिए, जॉब भी चाहिए, सब कुछ हमें चाहिए होगा, जिससे क्या होगा, सामाजिक पे आर्थिक प्रभाव पड़ना स्टार्ट हो जाए। इसलिए कहा जाता है इस टाइम पे, अभी के टाइम पे स्किल बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि हम जो पढ़ते हैं वो कभी काम नहीं आता, स्किल ही है जो हमारे लिए काम आता है। तो ये जो पॉइंट है वो आपके स्किल के ऊपर है, अपने स्किल पे काम करना स्टार्ट करो, सभी कुछ आपके लिए बेस्ट हो जाएगी। एंड द लास्ट में आप कंक्लूजन कह सकते हो, impact of population growth is required to combination of strategy including the sustainable resource management. मतलब कि जनसंख्या वृद्धि हो रही है तो हमें क्या करना होगा, ऐसी चीज़ों को देख के चलना पड़ेगा जिससे कि हर चीज़ आपको एक सस्टेनेबल रूप में मिल सके। अभी यूज़ कर रहे हो तो बाद में भी उसका यूज हो सके, ऐसा एक मैनेजमेंट सिस्टम हमें बनाना पड़ेगा जिससे जो पर्यावरण है वो भी हमारा खराब ना हो, पर्यावरण में जो पॉल्यूशन हो रहे हैं उसे भी हम बचा के रख पाए और सस्टेनेबल पॉपुलेशन ग्रोथ जो है उसे बनाए रखे ताकि आपकी जो संतुलन बन जाए, तो इसकी वजह से हमारा कोई भी प्रॉब्लम ना आए। क्योंकि जनसंख्या बढ़ेगी तो उसकी चुनौतियाँ आना जरूरी है, ऐसा नहीं है कि चुनौतियाँ नहीं आएगी, चुनौतियों का सामना करें, उसे दूर ना भागे। तो ये है Environmental issues, तो ये आप जानते हो और इन चीज़ों को आपने कवर कर लिया, तो ये आपका क्वेश्चन यहीं पे खत्म होता है। निष्कर्ष अपने अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो, वरना मैंने यहाँ पे आपको दिया भी है, एक बार पढ़ भी सकते हो, मैंने आपको बता भी दिया। तो ऐसी पॉलिसीज बनाओ ताकि आपकी जो पॉपुलेशन ग्रोथ बेशक हो जाए पर सभी को हर चीज़ जो है वो अपने अकॉर्डिंग मिल सके, जिससे वो भी खुश और सब खुश। तो यहीं पे हमारा क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the main element of disaster mitigation strategy, मतलब आपदा न्यूनीकरण राजनीति के मुख्य तत्व क्या क्या है। आपदा को आने से नहीं रोक सकते लेकिन उसको लिमिटेड तो जरूर कर सकते हो। लोगों के उसके बारे में जानकारी दे दो कि ये चीज़ होगी तो हम इस चीज़ से अपने आप को बचा सकते हैं। तो इसी के ऊपर ये पूरा क्वेश्चन है। आइए सबसे पहले इंट्रोडक्शन की बात करते हैं एंड then start करते हैं हम आज के इस क्वेश्चन को। डिजास्टर मिटिगेशन मतलब न्यूनीकरण कैसे की जा सकती है, मतलब एक ऐसा कंडीशन, इमरजेंसी कंडीशन आ जाए जिस टाइम पे पता चल जाए कि फ्लड आई हुई है, तो कैसे बचोगे, कैसे उसके इम्पैक्ट को कम से कम करोगे, लिमिटेड करोगे, क्योंकि अगर आई है, भूकंप आ गया, अर्थक्वेक आ गया, तो उनके लिमिटेशन, उनकी लिमिटेशंस भी होगी ही होगी, कुछ फ्लड आया है, कुछ भी आया है, तो उन चीज़ों को कैसे रोका जाए, इसके ऊपर हम बात करते हैं। तो सिंपल सी बात यह है कि इसको हम परिभाषित इस तरीके से करते हैं कि ये एक नेचुरल खतरा है, यह डिजास्टर है, वो आती है तो एक नया रूप दे के जाती है, रूप मीन्स वो पूरा तहस नहस कर देती है, तहस नहस करके चली जाती है। तो वो हमारे घरों, हमारे कम्युनिटी, हमारे अर्थव्यवस्था, इकोसिस्टम सब पे जो है एक गहरा प्रभाव डाल के चली जाती है। तो इस आपदा न्यूनीकरण के तरीके क्या हैं, किस किस तरीके से आप इनको बचा सकते हो। कम्युनिटी रेजिलेंस है, मतलब आप कम्युनिटी के बारे में, इनको जोखिमों के बारे में बता सकते हो, प्लानिंग कर सकते हो, है ना। आप सार्वजनिक शिक्षा दे सकते हो, पब्लिक एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हो, त्वरित प्रक्रिया कर सकते हो, बहुत तेज़ी से एक्शन ले सकते हो किसी के लिए, है ना। किसी चीज़ में एक्शन लेने के जो क्षमता होनी चाहिए, मेंटलिटी होनी चाहिए, वो बहुत तेज़ होनी चाहिए। आपने खतरा प्रतिरोध डिजाइन और निर्माण, मतलब घरों को इस तरीके से डिज़ाइन करो कि अगर होने वाला कोई भी खतरा है उसे आप पहले ही भाव लो कि भैया ये खतरा आने वाला है, उसको ख़त्म करना है। जोखिम मूल्यांकन और संवेदनशीलता विश्लेषण हो गया। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो मैंने आपको चार्ट के थ्रू भी दिखाया है। यूज़ हमें हमेशा एग्जाम में ऐसे ऐसे चार्ट का करना चाहिए। तो अब बात करते हैं हमें the main elements of mitigation strategy are, मतलब इसकी रणनीति क्या है और रणनीति के मुख्य तत्व क्या है उसके बारे में, मतलब कैसे असेसमेंट कर सकते हो, किस तरीके से कर सकते हो इसके बारे में। तो हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले सोच लो, ठीक है, पोटेंशियल डिजास्टर होना चाहिए, मीन्स हमें क्या पता होना चाहिए, उसकी पहचान करो किस प्रकार का डिजास्टर है, डिजास्टर से कैसा प्रॉब्लम हमें क्रिएट हो सकता है, जानकारी डेटा को इकट्ठा कर लो। इस तरीके से आप कोई भी चीज़ जो रिस्क होने वाला है या कोई भी प्रॉब्लम होने वाली है उसे आप कम कर सकते हो, लिमिटेड कर सकते हो, ठीक है। फर्स्ट हुआ। सेकंड क्या होता है आपका, पब्लिक अवेयरनेस एंड ट्रेनिंग, जन जागरूकता एवं प्रशिक्षण। अब पब्लिक को अवेयर करो इसके बारे में कि जैसे भूकंप आया हुआ है तो हमें पता है कि अर्थक्वेक आता है तो हमें बाहर निकल जाना चाहिए, खाली एरिया में चले जाना चाहिए, बिल्डिंग वाले इलाके में नहीं रहना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें हमें क्या है, पब्लिक को अवेयर ही तो किया गया। Land use planning and regulation की बात करें, भूमि उपयोग योजना एवं विनियमन की। बहुत जने जब बना रहे होते हैं, बिल्डिंग्स बना रहे होते हैं, भैया बिल्डिंग्स तो बना देते हैं लंबी लंबी, लेकिन उसमें मजबूती का कुछ नाम ही नहीं है, सीमेंट यूज़ अच्छा किया ही नहीं है। तो जब भूमि का उपयोग कर रहे हो या भूमि बनाई जा रही है तो उसमें जोखिमों को देख के ही सब कुछ काम करना चाहिए कि जब हम कोई काम कर रहे हैं तो इससे किसी और को तो इम्पैक्ट नहीं होगा ना। कंस्ट्रक्शन वर्क जो कर रहे हैं उससे हमें किसी और को इम्पैक्ट नहीं होना चाहिए। तो कोई भी इम्प्लीमेंट किया जा रहा है तो उसका रिस्क और डिजास्टर को चेक किया जाए, ठीक है। और जो भी फ्लड आए, कुछ भी अर्थक्वेक आए, तो उसका पहले से ही उसका जो सॉल्यूशन है वो अपने बिल्डिंग्स में लगा के रखो। तो जैसे फोर्थ पॉइंट आता है आपका यहाँ पे, hazard and resistant design and construction, खतरा प्रतिरोध डिजाइन और निर्माण। तो मैंने अभी ये चीज़ एक्सप्लेन किया, दोबारा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि हमें डिजास्टर से पहले क्या करना चाहिए। इमारत का निर्माण करते टाइम ही उसमें जो है मजबूती बिल्कुल अच्छे तरीके से दे दो, ताकि हमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो इंजीनियर जो है उसमें सभी माल जो है अच्छा लगाए, किफ़ायती लगाए, सब कुछ लगाए, पैसे के साथ साथ सब कुछ। क्विक रिस्पॉन्स की बात करें, त्वरित प्रतिक्रिया की, तो कोई भी काम जो है बड़ी तेज़ी से होनी चाहिए। कोई रिस्पॉन्स जो है हमें पता चलना चाहिए डिजास्टर के प्रति, ये नहीं कि डिजास्टर आ चुका हम भैया रिस्पॉन्स करते ही जा रहे करते जा रहे। प्रतिक्रिया करनी चाहिए, रिएक्शन करनी चाहिए, वो हाईली एक्टिव होकर करना चाहिए आपदा के प्रति, आपातकालीन इमरजेंसी कंडीशन में, जिससे डैमेज को कम से कम किया जा सकता है। फिर क्या, संचालन की निरंतरता, व्यवधानों को कम करने के लिए महत्वपूर्ण सेवा और उद्योगों के लिए व्यवसाय निरंतरता योजना विकसित करें। जो बिजनेस कंटिन्यूटी प्लान्स है उन्हें करना चाहिए और मिनिमाइज करना चाहिए आपको, किसको, उनके जो भी खतरे हैं उनको करो, कम से कम मिनिमाइज करो, ठीक है। फिर आता है, आप जैसे ही इन सभी चीज़ों को पढ़ लेते हो, सुनिश्चित करना आपदा, क्योंकि देखो आपदा है तो वो आएगा तो आपका तहस नहस को करेगा, कितना भी कुछ कर लो रोक नहीं कर सकते, है ना। पब्लिक एजुकेशन, लोगों को पढ़ाओ, समझाओ और बताओ कि भैया इस तरीके से रिस्क आएगी तो इस तरीके से आपको काम करना है, पब्लिक को अवेयर करना पड़ेगा। इंश्योरेंस एंड फाइनल प्रिपेयर्डनेस की बात हो रही है, बीमा और वित्तीय तैयारी, तो आपको अब जो भी है जैसा भी है बीमा के पीछे पड़ना चाहिए। कोई भी चीज़ आप ले रहे हो, आप आज एप्पल का फ़ोन उठा लो, इंश्योरेंस करवा लेते हैं, क्यों? क्योंकि अगर टूट गया तो आपको इंश्योरेंस क्लेम कर दिया जाएगा।
तो ये चीज़ है, गाड़ी है, गाड़ी की इंश्योरेंस हो जाती है, तो ये हमारे लिए फ़ायदेमंद चीज़ है। तो जो भी बिल्डिंग है, ये चीज़ है, उनका इंश्योरेंस करवा के रखो ताकि जब भी आपका डिजास्टर आए, आपदा आए, तो आपदा बीमा के थ्रू वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो भी प्राइवेट के थ्रू होता है वो आपका क्लेम हो सके। लास्ट में कंक्लूजन आप कह सकते हो कि जो ये Disaster management है वो एक तरह का आपके लिए सामूहिक प्रयास हो सकता है कि आप उसे कम कर सकते हो, लेकिन मानव जीवन के अंदर ये डिजास्टर जो है एक तरह का रिस्क है, तो हम कितना भी कुछ कर ले इसको रोक नहीं सकते, बट हाँ लिमिटेड कर सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन होता है हमारा यहीं पे खत्म हो जाता है और अपने अकॉर्डिंग भी आप जो भी बेस्ट लगे लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, write the causes, effect and mitigation measures of the disaster. आपदाओं के कारण, प्रभाव, शमन, उपाय लिखिए। ठीक है भाई, आपदाओं के बारे में बताना है, उसके क्या कारण होते हैं, क्या क्या इंपैक्ट वो डालता है और कैसे मिटिगेशन को मेजर किया जा सकता है, ये सब चीजें हमें बतानी है। और में भी एक क्वेश्चन दिया हुआ है, describe the implication of earthquake and cyclones disaster. इसमें और भी डिजास्टर हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको दो दिए हुए हैं, भूकंप और चक्रवात आपदाओं के निहितार्थ का वर्णन करना है। चलिए हम देखते हैं एक एक करके क्या है आपदाओं के बारे में। तो अभी आपने इससे पहले वाले क्वेश्चन में पढ़ा कि आपदा के कारण क्या होते हैं, क्या क्या इंपैक्ट उसका होता है आपकी लाइफ के ऊपर, वो सब चीज़ आप जानते हो। कोई भी आपदा जब आती है तो वो हमें कोई बेनिफिट तो दे के नहीं जाती है। आपदा आई है, डिजास्टर आया है, तो उससे हमें लॉस होने वाला है, टाइम का लॉस, कॉजेज जो होंगे इसके, आपके ह्यूमन लाइफ, इकोनॉमी, इन्वायरमेंट, सब कुछ का लॉस होगा ही होगा। सबसे पहले अर्थक्वेक के बारे में बताना है। अर्थक्वेक का मतलब ये होता है कि जो आपकी अर्थ सरफेस होता है वो सेक करना स्टार्ट कर देता है। जैसे हम भूपर्पटी कहते हैं ना, अगर कोई सेक कर रहा है, उसके ऊपर कोई चीज़ रखा हुआ है जो मैन मेड है, तो वो टूटेगी ही टूटेगी। ये आपका भूकंप का एक मेन रीज़न होता है, कॉज होता है सरफेस का। सडन रिलीज हो जाता है एनर्जी, और ये एनर्जी जो रिलीज होता है वो अर्थ क्रस्ट से बाहर आ जाता है। तो भूकंप का तात्पर्य इतना ही है, जो परपटी के भीतर जो ऊर्जा इकट्ठा हुई है वह ऊर्जा अचानक से क्या हो जाती है, बाहर निकल जाती है, जिसकी वजह से हिलने लग जाता है और भूकंप तरंगे जो है वो उत्पन्न होनी स्टार्ट हो जाती है। इंटेंसिटी को जो मेजर किया जाता है वो रिएक्टर स्केल में किया जाता है। देन आता है कॉजेस क्या क्या होते हैं। सबसे पहला देखो यहाँ पे टेक्टोनिक प्लेट जो होता है उसका मूवमेंट। सिंपल सी बात है, टेक्टोनिक प्लेट है वो हिलने लग जाता है, गति में आ जाता है, उस गति के कारण होता है। वोल्केनिक जो एक्टिविटी होती है, मैग्मा जो होता है उसका हलचल होने की वजह से भी भूकंप आता है। ह्यूमन एक्टिविटीज़ की बात की जाए तो मानवीय गतिविधियाँ की बात की जाए, हम किसी चीज़ को बाहर निकालने के लिए हम मिनरल्स निकाल रहे हैं, ये सभी चीज़ें कर रहे हैं, भूकंप का कारण बन जाता है। इसके बाद आता है आपके भूकंप के प्रभाव। तो भूकंप के प्रभाव में क्या आ जाता है, जमीन का हिलना, सतह टूटना और बाद के झटके। अब ये तीनों जो पॉइंट है आपके, ये तीनों पॉइंट आप जानते ही हो, ये मैंने कोई बड़ा पॉइंट नहीं लिखा है, एक सिंपल सा पॉइंट लिखा गया है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो और भी ऐड कर सकते हो जो आपको बेस्ट लगे, तो ये तीनों पॉइंट आप एक्सप्लेन कर सकते हो, एक्सप्लेनेशन में कुछ भी नहीं। मिटिगेशन मेजर कैसे किया जाता है, बिल्डिंग कोड मानक द्वारा और भूमि उपयोग योजना द्वारा। नेक्स्ट आता है अब आपका साइक्लोन, मतलब चक्रवात। अब चक्रवात का मतलब क्या है, समुद्र के ऊपर जो है गर्म नम हवा होती है, कम घनत्व के कारण ऊपर की ओर उड़ जाती है, मतलब जो उसकी डेंसिटी कम होती है तो गर्म हवा तो ऊपर ही चली जाती है, ठंडी हवा जो होती है वो ओशियन के पास रह जाती है, जिससे कम दाब से जो होता है क्षेत्र बनना शुरू हो जाता है, ऊपर से जो नीचे की ओर लो प्रेशर जोन बनना स्टार्ट हो जाता है। तो ऊपर जा रहा है तो लो प्रेशर जोन के कारण क्या होता है, ठंडा गर्म ठंडा गर्म ऐसा होता जाता है, ऊपर गर्म है नीचे ठंडा है, तो ऐसे आ रहा है और ऐसे जा रहा है, इसकी वजह से एक सर्कल बनना स्टार्ट हो जाता है और सर्कल बनने के वजह से ये आपका साइक्लोन बन के स्टार्ट हो जाता है। The storm caused by the wind blowing around the low pressure area is called cyclone. जब कम प्रेशर वाले एरिया में घूमता है तो उसे चक्रवात कहते हैं, साइक्लोन कहते हैं, और जब हाई प्रेशर वाले एरिया में, उच्च दाब वाले एरिया में घूमता है तो उसे एंटी साइक्लोन्स कहते हैं, प्रति चक्रवात कहते हैं। अब इसके कॉजेज़ क्या है, तो सबसे पहला है कि जो गर्म महासागरीय जल है, वार्म ओशियन वाटर है, वो, वो जो होता है वो वेपराइज होके ऊपर जाता है और इसकी वजह से टेम्परेचर की वजह से वो आपका थ्रेशोल्ड बना देता है, तो वो आपकी साइकिल बनाना स्टार्ट कर देती है। फिर आता है आपका कोरियोलिस प्रभाव। आपकी सिंपल सी बात है, इसको कोरियोलिस को ही हम कहते हैं कि जो पृथ्वी अपने अक्ष पे घूमता है उसी इफेक्ट को हम कोरियोलिस इफेक्ट कहते हैं, उसकी वजह से भी चक्रवात बनता है। निम्न वायुमंडलीय दाब की बात करें तो वो कम होने की वजह से भी आपका ये गर्म हवा हो जाती है और उसकी वजह से भी आपका ये चक्रवात बनना स्टार्ट हो जाता है। साइक्लोन के इफेक्ट क्या होते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पे हवा की क्षति होती है, विंड जो होती है वो डैमेज होती है, बहुत तेज़ी से भागती है, जो लहरें जाती है वो तटीय बाढ़ का भी कारण बन सकती है। हैवी रेनफॉल जो होती है, भारी वर्षा इसी की वजह से होती है। जो बादल है आपके हाई एयर प्रेशर के कारण वो दोनों के दोनों बादल टकराना स्टार्ट हो जाते हैं और बादल टकरा रही है तो एनर्जी का लॉस होगा और एनर्जी का लॉस जो होता है वो आपकी बारिश की बूंदों के रूप में हो जाता है। लास्ट में कंक्लूजन कह सकते हैं कि डिजास्टर जो होता है, आपदा जो होती है, वो भूकंप आए, चक्रवात आए, सुनामी आए, कोई भी आए, भूवैज्ञानिक जो होते हैं इसके बारे में पहले से बता के हमें रखते हैं कि ये चीज़ आने वाला है, तो हम उसको रोक तो नहीं सकते कि वो रुक जाए, उसके जो इफेक्ट होने वाले हैं उसको थोड़ा कम करने के लिए हम कुछ समाधान कर सकते हैं। कोई भी अगर आपदा आई है, डिजास्टर आया तो विनाशकारी प्रभाव दे के ही जाएगा, ऐसा नहीं है कि वो आपसे प्यार करके जाएगा, उससे आपकी इकोनॉमिक पे इफेक्ट पड़ेगा ही, आर्थिक इफेक्ट पड़ेगा ही। इसके लिए हमें लैंड यूज प्लानिंग करनी चाहिए, फॉरेस्ट प्लानिंग करनी चाहिए, ठीक है, जिससे कि फ्लड वगैरह इन सबको रोका जा सके। तो इस तरीके से यहाँ पे आप कंक्लूड कर सकते हो और कंक्लूजन के बाद यहीं पे हमारा ये क्वेश्चन फिनिश। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain how energy level flow in a ecosystem. बताइए कि किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा स्तर कैसे प्रभावित करता है, मतलब एक जने से दूसरे में जो हमारी एनर्जी है वो कैसे ट्रांसफर करती है, इसके ऊपर हमें पूरी बात करनी है। बी दिया है mention the type and structure and function of forest ecosystem. One पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार, संरचना और कार्य का उल्लेख करना है, किसका, हमें फॉरेस्ट इकोसिस्टम का। चलिए इंट्रोडक्शन की बात करते हैं, देन हम आगे की ओर बढ़ेंगे कि इकोसिस्टम क्या है, इकोसिस्टम के बारे में हम पूरी बात करते हैं। अब सिंपल सी बात में की जाए, energy flow in ecosystem, एक या दूसरे जो जीव जंतु होते हैं वो अपने खाने पीने या कोई भी सुविधा के लिए एक दूसरे पर निर्भर करते हैं और बातचीत करते हैं, उसी को हम इकोसिस्टम कहते हैं। एक सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको बताया जो। अब एनर्जी फ्लो इन इकोसिस्टम की बात करें, जानते हैं कि सन से आने वाली जो रेज होती है उससे सबसे ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस होती है। तो 50% जो उसकी रेडिएशन है उसका हम यूज़ फोटोसिंथेसिस में कर पा रहे हैं। अदरवाइज हम सारी एनर्जी का यूज़ अगर सन की करने लग जाए तो हमें इतना पॉल्यूशन का रीज़न ही नहीं बनेगा, पॉल्यूशन नहीं बनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा जीव जंतु जो होंगे वो इकोसिस्टम में जो होगा हमारे पारिस्थितिकी तंत्र में सन की एनर्जी के अकॉर्डिंग अपना वर्क करेंगे। तो देन क्या आता है ट्रॉफिक लेवल, मतलब ट्रॉफिक के स्तर क्या होता है। ये स्तर एक ऐसा स्तर होता है जो हमें एक लेवल बताता है, एक फूड चेन की जो पूरी विधि होती है, ठीक है, मेथड होता है, उसको हमें ये बताता है कि पहला कंज्यूमर कौन होगा, सेकंड कौन होगा, थर्ड कौन होगा, फोर्थ कौन होगा। तो मैं ट्रॉफिक लेवल को एक टेबल के थ्रू आपको बताता हूँ कि कैसा आपका टेबल यहाँ पे होता है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, सबसे पहला प्राइमरी जो होता है, सपोज प्राइमरी जो है वो सनलाइट, जैसे फोटोसिंथेसिस करने के लिए पेड़ पौधे हैं यहाँ पे, तो प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं, कंज्यूमर होते हैं। इस पिरामिड के अंदर सनलाइट के अकॉर्डिंग अपना खाना स्टार्च बनाते हैं। पौधे उन्होंने खाना बनाया, उनके पास हंड्रेड परसेंट एनर्जी है, प्राइमरी कंज्यूमर, तो उन्होंने इसको खाया तो उनके पास ओनली टेन परसेंट ही एनर्जी आई, ninety percent energy heat loss में चली गई, मतलब वो खत्म हो गई। फिर इसका जो था टेन परसेंट सेकेंडरी के पास गया, जो एक परसेंट जो था वो कंज्यूमर के पास आया। फिर इसका भी टेन परसेंट जो एनर्जी थी वो थर्ड कंज्यूमर के पास आया और उसके बाद ये फोर्थ कंज्यूमर। जो ये पिरामिडल जो एनर्जी लॉस है वो चीज़ यहाँ पे बता रहा है। जैसे हमारा ग्रीन प्लांट फर्स्ट में आता है जो हमारा प्रोड्यूसर होता है, हार्बीवोरस जो शाकाहारी होते हैं वो सेकंड ट्रॉफिक लेवल मतलब प्राइमरी कंज्यूमर के अंदर आते हैं, कार्निवोरस जो होते हैं वो आपके थर्ड ट्रॉफिक लेवल मतलब सेकेंडरी कंज्यूमर के अंदर आते हैं, और यहाँ पे सेकेंडरी आपके कार्निवोरस है जो आपके बहुत ज़्यादा ही बोला जाए तो सभी जानवरों को ही खा जाते हैं, वो टर्सरी कंज्यूमर में कहलाते हैं फोर्थ ट्रॉफिक लेवल में। पहले यहाँ हंड्रेड परसेंट था एनर्जी, यहाँ टेन परसेंट हुआ, यहाँ वन परसेंट हुआ, फिर यहाँ जीरो पॉइंट वन परसेंट हो गया। टेन परसेंट लो का फॉलो करते हैं ये एनर्जी, और एनर्जी धीरे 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 कम होता जाता है। तो इस तरीके से एनर्जी का ट्रांसफॉर्मेशन होता है फूड चेन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो हमने यह ट्रॉफिक लेवल पढ़ा, उसी का ये खाद्य श्रृंखला होती है जो हम बना सकते हैं देखा जाए तो, कि कैसे कौन किसको खाता है इकोसिस्टम में पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए जो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो आपको यहाँ पे दिख पा रहा होगा। देखो पहले इसने इसको खाया, इसने इसको खाया, इसने इसको खाया और इसने इसको खाया, तो ये पूरा प्रोसेस एक चेन बन गया ना। अब इसमें से किसी एक को भी अगर आपने ख़त्म कर दिया ना, इसको भी अगर आपने ख़त्म कर दिया तो ये पूरा फूड चेन जो होगा वो तहस नहस हो जाएगा चूहे के ख़त्म होते ही। तो इस तरीके से हमने देखा कि एनर्जी जो है इकोसिस्टम में फ्लो करती है टेन परसेंट लो के अकॉर्डिंग। इसमें हीट जो लॉस होता है वो नाइन्टी परसेंट लॉस हो जाता है, टेन परसेंट फर्स्ट कंज्यूमर से सेकंड कंज्यूमर में ट्रांसफर हो जाता है। देन इसके बाद हमारा सेकंड आ जाता है mention the type and structure of function of forest ecosystem. One पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार, संरचना, कार्य का उल्लेख करना हमें। तो अब यहाँ पे वनों की बात आ रही है, कितने टाइप्स के वन होते हैं, स्ट्रक्चर कैसी होती है, क्या क्या होता है, तो इसके बारे में हम बात करते हैं कि the ecosystem is a structure functional in unit of ecology. मतलब ये जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो हमारी पारिस्थितिकी की संरचनात्मक या कार्यात्मक इकाई है जो एक सिस्टम या एक वन्य जीव दूसरे वन्य जीव के साथ परस्पर क्रिया करते हैं और परस्पर क्रिया मीन्स मतलब एक संबंध बनाते हैं और अपनी जो बातचीत होती है वो अपने अकॉर्डिंग चलाते हैं, अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। इसी को कहा जाता है परस्पर वातावरण के साथ बातचीत करते रहते हैं, इसी को हम पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। अब इकोसिस्टम को भी दो तरह में डिवाइड किया है, एक अबायोटिक एक बायोटिक, एक लिविंग एक नॉन लिविंग कह सकते हो। ये नॉन लिविंग थिंग्स होती है, ये लिविंग थिंग्स होती है। इसमें रॉक्स वगैरह ले लोगे, लिविंग थिंग मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल आपको दिया हुआ है, ये आप देखो तो आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा। बायोटिक अबायोटिक में, अबायोटिक सन जो है अबायोटिक है, यहाँ देखो है ना बायोटिक है, अबायोटिक है, ये रॉक को देखो अबायोटिक है। तो इससे आप समझ पाओगे बहुत अच्छे तरीके से, जिसमें जान वो बायोटिक, जिसमें जान नहीं वो अबायोटिक। तो यहाँ पे हम टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट की बात करते हैं। ट्रॉपिक रेन फॉरेस्ट होता है आपका, उष्णकटिबंधीय वन, ये कौन से होते हैं? ये हमारे जो इक्वेटर होता है ना, भूमध्य रेखा, वहाँ पे स्थित होते हैं और यहाँ का तापमान टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में वर्षा होती है जिसकी जैव विविधता विकसित है। उदाहरण के लिए अमेजन जो होता है वर्षा वन, ये इसका एग्जाम्पल हो गया। टेम्परेट जो फॉरेस्ट होता है, ठीक है, शीतोष्ण वन जिसे कहते हैं, टेम्परेचर कम होने की वजह से यहाँ जो क्षेत्र में पाए जाते हैं वृक्ष जो होते हैं वो पर्णपाती होते हैं, पतझड़ वाले होते हैं। डिसाइडियस एंड कॉनिफेरस ट्रीज आपके इसमें काम करते हैं, शंकुधारी और पर्णपाती वन वाले, ठीक है। थर्ड आपका यहाँ पे आ जाता है बोरियल फॉरेस्ट। यहाँ पे बोरियल फॉरेस्ट कौन से होते हैं? शंकुधारी वृक्ष होते हैं। शंकुधारी मतलब आप समझ जाओगे, शंकु, शंकु मतलब जानते हो ना, कोन टाइप में होते हैं, ठीक है, ये सारे के सारे तो कौन टाइप में वृक्ष होते हैं। बस आप इतना समझो कि ठंडे इलाके में होते हैं और कैसा टाइप होता है, स्ट्रक्चर की बात और क्लाइमेट की बात करनी है आपको। नेक्स्ट हम डिसिडियस फॉरेस्ट की बात करें, जिसे पर्णपाती वन कहते हैं। झड़ने वाले जो पौधे होते हैं, मीन्स जिनके पत्ते झड़ने वाले होते हैं, उन पेड़ों की विशेषता जो होती है पतझड़ में अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं। और कॉनिफेरस जो होता है, शंकुधारी वन जो होते हैं, इसके एग्जाम्पल दिए हुए हैं आपको, चीड़ का हो गया, देवदार हो गया, जैसे शंकु पेड़ों का प्रभुत्व होता है। स्ट्रक्चरल इकोसिस्टम की बात की जाए तो इसमें कैसे तंत्र होते हैं, किस तरीके से पारिस्थितिक तंत्र में संरचना होती है, उसकी बात हो रही है, कैसे कैसे होते हैं। आपका कैनोपी होता है, आपका छत्र होता है, अंडर स्टोरी होती है, ठीक है, आपकी वनतल होता है और उभरती हुई परत होती है। ये चार पार्टों में डिवाइड किया हुआ है, अंडर स्टोरी, फॉरेस्ट फ्लोर और इमरजेंट लेयर। इन चारों में कहाँ पे क्या वर्क होता है ये बताना। ये यहाँ सबसे अपर मोस्ट फॉर्मेट है। यहाँ पे ये ट्री का जो होता है, जहाँ पे लोग सबसे अपर मोस्ट रहेगा, तो जहाँ पेड़ पौधों पे क्या होंगे, सब आके बर्ड्स वगैरह इंसेक्ट वगैरह क्या बनाएंगे, अपनी जगह रहने के लिए एरिया बनाएंगे, तो ये वो जगह होती है। स्ट्रक्चर में आपको ये बस पॉइंट लिख दोगे ना तो भी चलेगा, इसमें पूरा एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है, बट हाँ ये लेयर एक्सप्लेन कर देता है तो बहुत अच्छा है। वाइल्ड लाइफ जो होती है वो उनके आवास के लिए बनाया जाता है। अब फॉरेस्ट फ्लोर जो होता है, वन तल जो होता है वो कार्बनिक पदार्थों के लिए होता है, मतलब जो आपके ज़मीन के परत जैसे होते हैं ना, उनके अकॉर्डिंग जो रिच ऑर्गेनिक मैटर, मतलब जहाँ पे आपके ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज करते हैं, ब्रेक डाउन होते हैं और उसके अकॉर्डिंग ग्रोथ करते हैं सारे प्लांट और फंगीज जो होते हैं वो, ठीक है। तो जो खाने पीने का जो समाधान करता है वो ये बनतल करता है, मान लो रूट समझ लो। और इमरजेंट लेयर की बात करें, उभरती हुई परत की बात करें, तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में ऊंचे पेड़ों की एक परत सामान्य छत स्तर से ऊपर उठती है, जिसे उभरती हुई परत कहते हैं। मतलब जितना सामान्य रहना चाहिए उससे ऊपर हो जाए, तो हम कहते हैं उसको आपका इमरजेंट लेयर के नाम से जानने लगते हैं। अब फंक्शन क्या है, कैसे कैसे फंक्शन, आप बताओ पेड़ के होने के फायदे क्या है, बस ये चीज़ पूछना है। तो सबसे पहले तो बायोडाइवर्सिटी सपोर्ट देती है, मतलब जैव विविधता में समर्थन देती है। पेड़ पौधे रहेंगे, सब कुछ रहेंगे तो जानवर उसके अंदर अपनी स्पीसीज को ज़्यादा से ज़्यादा लेके आएंगे, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा स्पीसीज उसमें पनपेगी, तो बायोडाइवर्सिटी ग्लोबली हो जाएगी। सेकंड, सब जानते हैं पेड़ लगाओगे ऑक्सीजन पाओगे, ऑक्सीजन का उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा होगा, प्रकाश संश्लेषण होगा तो पेड़ों से ऑक्सीजन मिलेगा और जो हमारे आसपास में जितने भी पॉल्यूशन है उन पॉल्यूशन को कम करने का कारण करेगा। कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन आ जाता है, मतलब आपका कार्बन का पृथक्करण, वन बढ़ेंगे, सब कुछ बढ़ेगा, ऑक्सीजन बढ़ेगा, तो कार्बन अपने आप से क्या होने लग जाए, कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित होने लग जाए, एब्जॉर्ब करने लग जाएंगे। तो कार्बन को कम करना, ऑक्सीजन को बढ़ाने का काम पौधे करते हैं। वाटर रेगुलेशन, जल विनिमय की बात करनी है, उसमें क्या होता है, वाटर रेगुलेट करना है। तो पेड़ पौधे हैं, पेड़ पौधे वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं, उसे इवेपोरेट करते हैं, इवेपोरेट करके बादल पे जाते हैं और फिर वापस वो फिर बारिश बन के नीचे आ जाते हैं। तो वाटर रेगुलेशन में पूरा पूरा अपना योगदान देते हैं। हैबिटेट एंड शेल्टर की बात करें, आवास और आश्रय की बात करें तो पेड़ पौधे जो होते हैं वो पक्षियों, जानवरों सभी के लिए रहने के साधन का भी काम करते हैं। न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग कहते हैं, नाइट्रोजन को कम करना, तोड़ना, फिर उसको रेगुलेट करना। क्लाइमेट रेगुलेशन मतलब अगर पेड़ पौधे ना हो तो आपकी पता भी ना चले कब बारिश हो जाए, कब क्या हो जाए। तो इसको क्लाइमेट जो होती है, जलवायु का जो होता है, उसको भी विनियमित करके रखते हैं। ह्यूमन रिसोर्स एंड प्रोविजन की बात करें तो मानव संसाधन और प्रावधान में आप जानो तो ह्यूमन रिसोर्सेज में लकड़ियों की बहुत ज़्यादा योगदान है, तो हम उसमें भी काम कर सकते हैं। लास्ट कंक्लूजन में कह सकते हैं कि जो इकोसिस्टम होती है अनबैलेंस हो जाए, जो इंसान है उसकी कम्युनिटी अपने आप से अनबैलेंस्ड हो जाएगी, इसलिए हमें इकोसिस्टम और हर चीज़ को बैलेंस रखना चाहिए। यहीं पे हमारा ये क्वेश्चन खत्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, write the short notes on, संक्षिप्त में नोट्स लिखना है हमें। फर्स्ट है ग्लोबल वार्मिंग, सेकंड है the water act 1974, Chipko movement, Kyoto protocol, CNG vehicles in Delhi. Global warming पे लिखना है, जल अधिनियम आपको 1974, चिपकू आंदोलन क्या था, क्योटो प्रोटोकॉल क्या था, और दिल्ली में सीएनजी वाहन, उनके ऊपर हमें बातें बतानी है किस तरीके से ये वर्क कर रहे हैं। शॉर्ट नोट्स में आपको एक एक करके मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले हम अपना ध्यान केंद्रित करते हैं आपका फर्स्ट पॉइंट ग्लोबल वार्मिंग पे। ग्लोबल वार्मिंग का मतलब ही होता है इंक्रीज इन टेम्परेचर, मतलब आप नहीं कर रहे, अपने आप से टेम्परेचर के अंदर इंक्रीज हो जा रहा है लॉन्ग टाइम के लिए। मतलब जो एवरेज टेम्परेचर हमने दिया हुआ है कि भैया इतना टेम्परेचर से ज्यादा नहीं होना चाहिए, वो टेम्परेचर, अर्थ का टेम्परेचर, एटमोस्फेयर का टेम्परेचर अपने लिमिट से ज्यादा हो जाए, उसी को ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है। तो इंट्रोडक्शन में हम कह सकते हैं कि जो हमारे अल्ट्रावायलेट रे है, जो हम पॉल्यूशन कर रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग का कारण होता है CO2, carbon dioxide gas. जब हम ज्यादा मात्रा में इसका इमिशन करने लग जाते हैं तो इसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट बनाता है। ग्रीन हाउस इफेक्ट मतलब ग्लोबल वार्मिंग का कारण, जिसकी वजह से हीट जो होता है वो बंद के रह जाता है। जीवाश्म ईंधन जलाओगे, कोयला पेट्रोलियम जलाओगे तो उससे CO2 तो अपने आप ही निकलेगा, और जब CO2 निकलेगा तो ग्लोबल वार्मिंग का कारण बनेगा, और उसकी वजह से सोलर रेडिएशन है वो होगा। अब साइंटिफिक बातें भी इसमें की गई है कि ग्लोबल वार्मिंग के बारे में वैज्ञानिक क्या सोचते हैं, क्या बताते हैं। उनका कहना बस इतना सा है, ग्लोबल वार्मिंग होती है और वो होने का रीजन CO2 गैस है। फॉसिल फ्यूल जलाती है, कई सारे फ्यूल्स यूज करती है, गाड़ी चलाते हैं तो उसमें भी यूज होता है, उस फ्यूल का जो है बर्न होने की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, जो रिलीज हो रही है वो आपके एटमोस्फेयर में गैस बंधी की बंधी रह जाती है और वो आपके CO2 gas heat को इंक्रीज करने का काम करती है और हीट इंक्रीज होता है तो अर्थ पे टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है और वो टेम्परेचर इंक्रीज हुआ वही हमारे ग्लोबल वार्मिंग का कारण बन जाता है। कितनी ज्यादा गर्मी पड़ती है वो आप सब जानते ही हो, ये आपको समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे क्या होगा कि धीरे धीरे अगर हम ग्लोबल वार्मिंग को कम ना करें, ह्यूमन बीइंग जो होगी मानवता को पूरा विनाश कर देगी, खत्म कर देगी यहाँ से, क्योंकि टेम्परेचर हम इतना थोड़ी ना कि झेल पाएंगे, हमें टेम्परेचर एक लिमिट होती है उस तक तो झेल सकते हैं, उससे ज्यादा थोड़ी ना झेल सकते हैं। झेलने के लिए हमने क्या किया है, अपने टेम्परेचर और ये जो टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, इसकी वजह से हम लिमिटिंग जो रूल के अकॉर्डिंग होता था वो अब कोई भी रूल के अकॉर्डिंग कुछ भी काम नहीं होता। टेम्परेचर जो एवरेज टेम्परेचर इंक्रीज हुआ उसकी वजह से क्लाइमेट जो है चेंज हो रहा है। क्लाइमेट चेंज, टेम्परेचर का अपने आप से बढ़ जाना, कभी ठंड हो जाना, कभी गर्मी हो जाना, कभी अचानक से बरसात हो जाना, तो ये सभी चीजें अपने आप से हो रही है, हमने थोड़ी ना किया। तो क्लाइमेट जो चेंज हो रही है वो ग्लोबल वार्मिंग का सबसे बड़ा इशू है। इशू की वजह से ही क्लाइमेट चेंज जो है बहुत तेजी से होता है। वेदर जो है वो फिनोमिना होते हैं, मौसम जो है संबंधित घटनाएं बढ़ रही है। तो ये ग्लोबल वार्मिंग के साइंटिफिक रीजन है जो साइंटिस्टों ने बताया है। अब क्या कारण होते हैं ग्लोबल वार्मिंग के, कॉजेस क्या है, इसके कारण क्या है? तो सबसे पहला है ग्लोबल वार्मिंग होने का कि टेम्परेचर को कम करने का कारण तो एक ही होता है। कभी गर्मी में आप पेड़ के नीचे खड़े होना, आपको कितनी ठंडक महसूस होती है, क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं वो ऑक्सीजन गैस रिलीज करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो ग्लोबल वार्मिंग को कम करने का रीजन क्या है, पेड़ों को लगाओ, ना कि डिफॉरेस्टेशन करो। डिफॉरेस्टेशन करोगे तो CO2 absorb नहीं होगा, CO2 की मात्रा इंक्रीज होगी और ये इंक्रीज होगी तो इसकी वजह से टेम्परेचर इंक्रीज होगा और टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी और वो बढ़ेगी हमारे लिए हानिकारक होगा। ऑक्सीजन को बढ़ाना है ना कि कार्बन डाइऑक्साइड को बढ़ाना है। पेड़ पौधों को काटोगे तो वो अनबैलेंस हो जाएगा और वो अनबैलेंस हमारे लिए बहुत हानिकारक होगा। यूज ऑफ व्हीकल्स की बात करें, वाहनों का उपयोग, जब व्हीकल्स यूज करते हैं उसके अंदर हम फ्यूल्स यूज करते हैं। जब फ्यूल है तो वो फ्यूल का बर्न भी होगा और फ्यूल अगर बर्न हो रहा है तो उसमें से CO2 gas अपने आप से निकलेगी और जब ये निकल रही है तो टेम्परेचर अपने आप से इंक्रीज हो जाएगा। तो ये पूरा का पूरा व्हीकल्स में जो फ्यूल्स यूज हो रहे हैं उसकी जगह पे हमें कोई सी एनर्जी, बैटरी वाली हर चीज चल रही है, इलेक्ट्रिक क्यों आ रहा है, क्यों प्रमोट किया जा रहा है, रीजन ग्लोबल वार्मिंग की इश्यूज बढ़ गए हैं, लॉज बनाए जा रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है तो पर्यावरण को सुधारना है, उसके लिए हमें ऐसे कदम उठाने पड़ेंगे ताकि एनवायरमेंट के अंदर पॉल्यूशन बढ़ रहे हैं, फॉसिल फ्यूल को कम करो और इसकी जगह पे दूसरी ऑल्टरनेट चीज लाओ। नेक्स्ट कि नेचुरल कॉजेस क्या है ग्लोबल वार्मिंग के, हम नहीं कर रहे, अपने आप से हो रहा है। वॉल्केनोज मतलब ज्वालामुखी फटती है, वो ज्वालामुखी के फटने की वजह से भी ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता है, उसमें से कई सारी एनर्जीज होती है और राख धुआं जो निकलता है वो सारे वायुमंडल में फैल जाते हैं, उसकी वजह से भी क्लाइमेट इफेक्ट होता है। वाटर वेपर्स जो होते हैं, बाष्प जो होता है वो ग्रीन हाउस इफेक्ट का रीजन बनता है, क्योंकि जो बाष्प बन रहा है ऊपर जा रहा है वो भी गैसेस को इमिट करता है और वो गैसेस जो इमिट हो रही होती है वो भी आपके टेम्परेचर को इंक्रीज करने का रीजन बन जाती है। तो ये वाटर वेपर और ज्वालामुखी ये दोनों के दोनों नेचुरल इशूज है, ये तो हम नहीं रोक सकते, बट ये जो है मैन मेड जो हम करते हैं उसको तो हम रोक सकते हैं। इफेक्ट क्या है ग्लोबल वार्मिंग के? टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है, वो इंक्रीज होने की वजह से मेल्टिंग जो ग्लेशियर्स है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं, और जब ये मेल्ट हो रहे हैं तो जो पानी का स्तर है समुद्र में इन सब चीजों में वो इंक्रीज हो गया है, और जो पानी की जगह पे रहने वाले जो लोग हैं कॉर्नर पे जो रहते हैं उनको वहां से पलायन करना पड़ रहा है क्योंकि वो पानी का स्तर बढ़ जाता है, उनका घर जो है तहस नहस हो जाता है। थ्रेट्स ऑफ द इकोसिस्टम, पारिस्थितिकी तंत्र के लिए भी खतरा है। टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो जानवर भी तो जीवित नहीं रह रहे, पेड़ पौधे जल रहे हैं, पेड़ पौधे पनप नहीं पा रहे हैं, इन सब चीजों को भी बना के रखना पड़ेगा। तो ग्लोबल वार्मिंग का इफेक्ट ये दो लिखे हुए हैं। कंक्लूजन की वायुमंडल में जो ग्लोबल वार्मिंग है आज का एक बहुत बड़ा इशू बन गया है और उसका एक सबसे मेन रीजन है कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसका उत्सर्जन। तो हम इसका जो है इमिशन कम करें, अभी की जो एनवायरनमेंट है उसको हम बिल्कुल क्लीन करें ताकि हम जो है अपने एजेस या अपने आप को बचा के रख सकें। और ज्यादातर केस में हो तो हम फॉसिल फ्यूल का यूज ना करके हम ऐसे फ्यूल का यूज करें जो कम पॉल्यूशन करे और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो कम से कम इमिट करे, जिससे कि हमारा जो एनवायरनमेंट है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से क्लीन रहे। तो ये हमारा पूरा पूरा निष्कर्ष होता है और यहीं पे हमारा ग्लोबल वार्मिंग फिनिश। नेक्स्ट है हमारा द वाटर एक्ट 1974, जल अधिनियम 1974 की बात करेंगे। परिचय क्या है इसका, हम पहले बात करते हैं इंट्रोडक्शन का कि जल अधिनियम बनाया गया है, इसका मतलब जल में भी पॉल्यूशन फैल रहा है, उसको बचाने के लिए हमें एक ऐसा कानून लागू किया गया, क्योंकि जो लोग होते हैं वो ऐसे तो मानेंगे नहीं डायरेक्ट हम बोले जब तक उन पे कोई दंड न लगाया जाए, इसीलिए कानून बनाया गया। क्या है वाटर एक्ट जो था वो prevention and control the pollution, मतलब जो वाटर पॉल्यूशन हो रहा है उसके रोकथाम के लिए ये लॉ बनाया गया 1974 के अंदर, और ये प्रिवेंशन किसका, वाटर का किया गया। 1988 के अंदर इसमें चेंजेस भी की गई प्रिवेंशन लॉ के अंदर, और इस लॉ के अंदर जो प्रिवेंशन की गई उस उपकर अधिनियम 1977 में लागू किया गया था ताकि कुछ प्रकार की औद्योगिक गतिविधियों को संचालित करने के लिए व्यक्ति द्वारा उपयोग किए जाने वाले पानी पर उपकर लगाने और संग्रह करने का प्रावधान किया जा सके। अब इस एक्ट का बस मोटिव इतना सही था कि जो वाटर पॉल्यूशन हो रहा है, जो आप पॉल्यूशन दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है वाटर के अंदर, वाटर जो है वो हमारे लिए डेली लाइफ के लिए देखा जाए तो जैसे एनवायरमेंट है उसका सेकंड कंपोनेंट है वो वाटर है, पानी के बिना हम जीवित नहीं रह सकते, तो उसको तो सबसे पहले हमें साफ रखना चाहिए। जो ऐसे कचरा हम डालते जा रहे हैं, पानी को गंदा करते जा रहे हैं, एक टाइम ऐसा आएगा कि पानी जो है वो पूरा गंदा हो जाएगा और हमारे पीने लायक भी पानी धरती पे नहीं बचेगा। तो इसलिए जो कदम उठाए गए और कहा क्या गया, इस एक्ट के अंदर दो बोर्ड सामने आए, वो कौन से, सीपीसीबी, एक आपका सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड आया और एक आपका स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड आया, सीपीसीबी और एसपीसीबी, दो बोर्ड्स आपके यहाँ पे आ गए। इन दोनों बोर्ड्स के अंदर हमने प्रिवेंशन देखा और कंट्रोल पॉल्यूशंस को हमने देखा इंडिया के अंदर जलधाराओं की सफाई के लिए काम करते हैं। इनके दोनों के मोटिव हम एक एक करके आगे पढ़ते हैं कि इन दोनों के फंक्शंस क्या क्या है। इंट्रोडक्शन आप समझ गए हो कि मोटिव क्या है इनका। इनका मोटिव सिंपल सा है कि पानी को साफ करो, जल ही जीवन है। सबसे पहले हम function central pollution control board की बात करते हैं, सीपीसीएस की कार्य की बात करेंगे। इसमें क्या setting standard for the water quality. यहाँ पे हमें पहले चेक करो कि पानी जो है वो आपकी साफ है, स्टेट बोर्ड के द्वारा कौन कौन से कदम चलाए गए ताकि वो पानी आपका बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ हो सके। अगर बिल्कुल क्लियर है तो हम जो भी लॉज है उनको रद्द भी कर सकते हैं, अगर नहीं है तो हम उसको बहुत तेजी से लागू भी कर सकते हैं। Planning and implementation of national wide programme, मतलब कुछ ऐसे प्रोग्राम चलाओ जल प्रदूषण के रोकथाम नियंत्रण के लिए जिससे लोग जो है वो अवेयर हो, सही में हम कोई बड़ी गलती कर रहे हैं ये चीज करके, उन्हें ये रियलाइज होना चाहिए। तो ऐसे कार्यक्रम हमें चलाना चाहिए, कानून तो लागू हो जाए और उसके साथ साथ लोग भी जो है अवेयर हो जाए। Developing the manual code guides related to the sewage effluent treatment and disposals, मतलब जो हम सीवेज हो गया, अपशिष्ट उपचार हो गया, मतलब घरों से निकलने वाला कचरा, सीवेज में जाने वाला कचरा, उन सभी का निपटारन अलग से करो, वो पानी में जाके वो पॉल्यूशन को बढ़ाते ही हैं। इस पे भी आपका सीपीसीबी काम कर रहे हैं। Advising the central government on the water pollution matter, जल प्रदूषण मामलों पर केंद्र सरकार को सलाह देता है, ऐसा ऐसा होना चाहिए और ये चीज हमें चेंज करना चाहिए, वो मान लेते हैं और करते हैं। Providing the technical assistant to the SPCB and coordinate their activities, मतलब एसपीसीबी की जो तकनीकी सहायता है उनसे कोऑर्डिनेट करते हैं कि तुम इस तरीके से वर्क कर रहे हो, मैं इस तरीके से कर रहा हूँ, दोनों मिल के साथ काम करेंगे तो आगे चल के इसका मोटिव और इसका आउटपुट हमें बहुत बेस्ट मिलने वाला है। Conducting investigation and research to control the water pollution, जल प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए अनुसंधान करना, चेक करना कि वाटर का पॉल्यूशन लेवल बिल्कुल ठीक है कि नहीं है, ये काम इनका होता है सीपीसीबी का। फिर फंक्शन आ जाता है आपका यहाँ पे एसपीसीबी का। एसपीसीबी जो होता है राज्य स्तर पे काम करते हैं, ये दोनों के दोनों मिलके ही काम करते हैं, एसपीसीबी हो या सीपीसीबी हो, स्टेट लेवल पे। और गवर्नमेंट जो होता है वो सीपीसीबी जो होता है डायरेक्शन देता है, डायरेक्शन देता है, उसके अकॉर्डिंग ये एसपीसीबी जो है वो चलता है। फिर क्या करता है, जल स्रोतों के प्रदूषण करने वाले उद्योगों को चेक किया जाता है कि इंडस्ट्री ऐसा तो नहीं है जो ज्यादा पॉल्यूशन को निकाल रहा बना, उसको वहां से हटा दिया जाता है। इंडस्ट्री में जाओ और चेक करो जो रॉ मटेरियल वो ज्यादा पॉल्यूशन का रीजन तो नहीं बन रहा है, सैंपलिंग को टेस्ट करो, अगर टेस्ट में लगता है तो उस चीजों पर रोक लगाया जाता है। अपशिष्ट विश्लेषण के आधार पर उद्योगों को सहमति प्रदान करना, चेक करना इंडस्ट्री जो प्रोडक्ट बना रहे हैं वो ज्यादा पॉल्यूटेंट तो नहीं है, पहले उसको पास करना, आफ्टर ही इंडस्ट्री को चलने देना। फिर method to treatment and disposal utilization of trade effluent, मतलब इंडस्ट्री के थ्रू जो अपशिष्ट निकल रहे हैं उसको खत्म करना और उसका उपयोग अगर हो सकता है तो उसके उपयोग में लाना, ये इसका काम हो। तो सिंपल से कुछ फंक्शंस है जो आपको याद होने चाहिए, फंक्शंस को आप याद कर लेना। इन द लास्ट में कंक्लूजन आप कह सकते हो, निष्कर्ष ये कि वाटर पॉल्यूशन जो है वो आज के समय का सबसे बड़ा एक इशू बन के रह गया है, क्योंकि हम जितना भी ज्यादा कदम उठा ले, कुछ भी मुद्दे बना ले, कुछ भी कंट्रोलिंग कर ले, ये बढ़ती हुई जो जनसंख्या है, थोड़ा थोड़ा कचरा भी एक एक साथ फेंकने लग जाए तो वाटर पॉल्यूशन का गार्बेज का एक रूप बन जाएगा। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, बढ़ती हुई जनसंख्या जो है हमारी ग्रोइंग, उसको अवेयर करें। अवेयर करने के साथ साथ उन्हें इंपॉर्टेंस बताएं कि वाटर पॉल्यूशन जो है अपने आप को किस तरीके से अफेक्टेड कर रहा है। उसके लिए बेशक एक्ट बनाया जाए, कुछ समूह बनाया जाए, ग्रुप बनाया जाए, ताकि वह उसको अवेयर कर सके। और अधिनियम शिकायत दर्ज करने के लिए विभिन्न प्रक्रिया एवं प्रत्येक बोर्ड की शक्तियों को निर्धारित करना चाहिए और इन बोर्डों को जो शक्तियां दी गई है उसके अकॉर्डिंग ये पूरा वर्क करना चाहिए। तो यहीं पे ये कंक्लूजन खत्म। चलते हैं हम नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हमारा चिपकू मूवमेंट, चिपकू आंदोलन। इसके बारे में हम स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पढ़ते हैं। सबसे पहले हम इसकी इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। तो चिपकू मूवमेंट जो था, चिपकू आंदोलन, वो 1970 में स्टार्ट किया गया। जो हमारे उत्तराखंड के विलेजर्स थे, ग्रामीण इलाके में जो लोग रहते थे, उनके थ्रू आंदोलन था वो स्टार्ट किया गया। क्योंकि जो इसमें ट्रीज थे, सरकार ने ट्री को, पेड़ों को काटने का आदेश दे दिया था कि सारे पेड़ जो रोड्स बन रहे हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है, उसको बनाने के लिए उत्तराखंड इलाके में इन पेड़ों का डिफॉरेस्टेशन कर दिया जाए। इसलिए 1970 के अंदर एक खतरनाक बाढ़ आई थी। उन्होंने यहाँ के ग्रामीणों की आंखें खोल दी। यहाँ की जो ग्रामीण महिला थी गौरा देवी, और उन्होंने इसमें क्या किया, 23 मार्च 1974 को ये आंदोलन स्टार्ट कर दिया गया। बट 26 मार्च को जो सभी के सभी पुरुष थे उनको वहां से चिमोली गांव में बुला लिया गया। बचे गांव में ओनली महिलाएं, सभी के सभी अब पहुंच गए पेड़ को काटने के लिए। अब तो वहां महिलाएं थी, जो पुरुष थे वो गांव में तो थे ही नहीं, तो वो सोचे कि महिलाएं अब करेंगे क्या। तो वो जब पहुंचे तो उन्होंने पेड़ को काटना स्टार्ट किया। तो गौरा देवी ने उसका नेतृत्व किया और सारे पेड़ों के साथ ये सभी के सभी चिपक गए, मतलब उनसे आलिंगन कर लिया, हग कर लिया और उससे चिपक गए। और उनको कहा गया कि अब काटना है तो पहले हमें काटो एंड आफ्टर इस पेड़ को काट सकते हो। पेड़ को काटोगे तो पर्यावरण जो है वो नष्ट हो जाएगा, और पर्यावरण नष्ट हो जाएगा तो बाढ़ आएगी, सब कुछ आएगा, तो वो हमें खुद ही नष्ट कर देगी, तो हम क्या ही करेंगे। तो इससे अच्छा है कि हमें काट दो, उसके बाद पेड़ को काट दो। तो ये चीज कहा गया और यहाँ पे गौरा देवी ने ये चीज किया और इसकी वजह से आपकी 1974 के अंदर इस आंदोलन को पूरे अच्छे तरीके से चलाया गया। ये इंट्रोडक्शन पोर्शन था आपका जो आपको समझ आ चुका होगा। इसका बैकग्राउंड हम देखते हैं कि बैकग्राउंड ऑफ द मूवमेंट, आंदोलन की पृष्ठभूमि क्या क्या है। फॉरेस्ट था कि पेड़ों को काटने से रोकना है। फिर उत्तराखंड में 1973 में ये पूरे हिमालय के अंदर स्प्रेड हो गया। चिपकू का मतलब ही था आलिंगन करो, गले लग जाओ, हमें लड़ाई नहीं करनी है। ये मूवमेंट लड़ाई की नहीं थी, बस इस चीज की थी कि पर्यावरण को हमें बचाना है। आंदोलन बस इसी चीज पे था, पेड़ों को बचाओ, क्योंकि पेड़ हमें हर चीज प्रोवाइड करते हैं और हमें हर तरीके के जो Environmental issues होते हैं उससे बचाते हैं। सुंदरलाल बहुगुणा इसके लिए पर्यावरणविद के रूप में बाहर आए। ये प्रसिद्ध पर्यावरणविद थे, इन्हें ही फादर ऑफ चिपकू कहा गया, क्योंकि इन्होंने 70-30 के अंदर फर्स्ट टाइम चिपकू आंदोलन को राजस्थान में चलाया था, जहां अमृता देवी नामक महिला ने ऐसा ही आंदोलन का नेतृत्व किया था। यहाँ गौरा देवी ने 1730 के अंदर अमृता देवी ने। फादर ऑफ चिपकू सुंदरलाल बहुगुणा को कहा जाता है। इंडस्ट्रियल के कारण जो आपका ये चीज था, पेड़ों को तो काटने के लिए उन्होंने कह दिया, पेड़ को काटा भी जा रहा था, क्योंकि पेड़ ही हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है, हमें खाने के लिए सभी फल फ्रूट्स यही तो देते, हमें मेडिसिन प्रोवाइड करने का रीजन ये बनते, अगर यही नहीं तो हम नहीं। चिपकू आंदोलन का कारण क्या था? सबसे पहला तो 1963 में सीओ इंडियन जो वॉर चला था, भारत चीन बॉर्डर पे जो सीमा बनाई जा रही थी उसके लिए पेड़ों को काटा जा रहा था हिमालय एरिया में। तो पेड़ों को बहुत ज्यादा मात्रा में काटने के लिए बोल दिया गया, ये सीमा बनाने के लिए पेड़ों को मत काटो, पेड़ों को जो काटा है उनको वापस से लगाओ, तो इसलिए ये चिपकू मूवमेंट को चलाया गया। पेड़ों को काटने का 1963 में स्टार्टिंग की गई है। हमारे क्षेत्र के प्रचुर वन संसाधन जो तो पहुंच की तलाश में कई अंतर्राष्ट्रीय लॉगिंग नियम संघर्ष के दौरान नियमित आंतरिक मार्गों की ओर आकर्षित किया गया। मतलब बहुत सारे रोड्स वगैरह उत्तराखंड में जो बनाए जा रहे थे, इसकी वजह से भी पेड़ों को काटा जाने लग गया। पहले आप जानते हो कि लकड़ियों को पोचिंग की जाती थी, लकड़ियों को काटा जाता था, तो ये सभी चीजें जो देखी जा रही थी इसकी वजह से ही चिपकू मूवमेंट को चलाया गया। मैंने एक्सप्लेन कर दिया, एक ओवरव्यू आपको दे दिया। इंपैक्ट क्या पड़ा चिपकू आंदोलन का? सबसे पहला इंपैक्ट था 1980 के टाइम पे जो प्राइम मिनिस्टर थे श्रीमती इंदिरा गांधी, उन्होंने एक लॉ बनाया और कहा गया कि जो हमारे 15 ईयर तक उत्तर प्रदेश के जो हिमालय जंगलों के पेड़ पौधे हैं उस पेड़ पौधों को काटने पे रोक लगा दिया गया, पेड़ों को नहीं काटा जाएगा, पॉलिसीज बनाई गई और यही पॉलिसीज को देखा गया, बहुत सारे लॉज बना दिए गए क्योंकि पेड़ जो है वो हमारे पॉल्यूशन को लिमिटेड कर देते हैं, उससे बचाया गया। 2015 और 17 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पेड़ों की संख्या है वो इंक्रीज हुई है। Additional forest in Vindhyas and Western Ghat were include in the prohibition and green filling. जो हमारा इसके अतिरिक्त विंध्या और पश्चिमी घाट के जंगलों को हरित कटाई पर प्रतिबंध में शामिल किया गया। ये सारे के सारे जो लॉज थे वो सिंपल सी बात है कि जो पेड़ हैं उनको बचाओ, अपने जीवन को बचाओ। तो इससे हमारा ये पूरा का पूरा जो चिपकू आंदोलन था वो वर्क हुआ। और ये चिपकू आंदोलन मूवमेंट किस लिए, वो सिर्फ एक शहर तक नहीं रहा, ये धीरे धीरे इन द कंक्लूजन कह सकते हो नॉन वायलेंस मूवमेंट था। ये वायलेंस नहीं कर रहा था, ओनली एनवायरमेंटल मूवमेंट था। एनवायरमेंट को बचाना है, कम्युनिटी को बताना था, पेड़ आपके ही संपत्ति है, उनको बचाओ, ये चीज समझाया गया और बताया गया। इसी चीज से रिलेटेड, क्योंकि रेनी गांव जो था उत्तराखंड का, वहीं से ये स्टार्ट हुआ था, तो ये वहीं तक सीमित ना रह के ये सभी जगह फैला, इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस बना, मतलब ये इकोसिस्टम को बनाए रखा, इसने एक हार्मफुल एनवायरमेंट को हमारे लिए बेनिफिशियल बना दिया और Sustainable development की प्रथा को बढ़ावा दे दिया। तो चिपकू मूवमेंट आप जानते हो, मैंने और अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश की, बिल्कुल ईजीएस्ट लैंग्वेज में आपको बताइए। कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट करके बता सकते हो। नेक्स्ट है हमारा क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल किस लिए बनाया गया था, क्यों यूज किया गया था, क्या इसका मोटिव था, क्या इसका एम था, स्टार्टिंग से लेके अंत तक हम पढ़ते हैं। आप फिगर से तो समझ ही पा रहे होगे कि ये लगातार जो हम पढ़ रहे हैं वो Environment के ऊपर पढ़ रहे हैं, साइंस के ऊपर पढ़ रहे हैं, तो ये भी हमारा कुछ Environment से रिलेटेड ही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बारे में। ये क्योटो प्रोटोकॉल जो स्टार्ट किया गया था वो जापान के क्योटो शहर में लागू किया गया था। इंटरनेशनल ट्रीटी बनाई गई। इसके अंदर जो ग्लोबल क्लाइमेट चेंज हो रहा था, जो अंधाधुंध हम ग्रीन हाउस गैसेस का इमिशन कर रहे थे, उसको रिडक्शन को लेके इस पे बात की गई, ताकि जो ये CO2 gases है, मीथेन गैस हो गया, ये सारे के सारे कौन से गैसेज होते हैं, ये ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेज होते हैं। ग्रीन हाउस इफेक्ट मींस अभी आप पढ़ के आए ऊपर ग्लोबल वार्मिंग का कारण क्या था, ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेज ही थे। क्या होता है कि मॉर्निंग में जैसे ही सन जो होती है, जैसे ही सन से अल्ट्रावायलेट रे जब आ रहे होते हैं एटमॉस्फेयर में, तो हीट के कारण ये आ तो जाते हैं, लेकिन जैसे ही ठंड होती है इवनिंग के टाइम पे, ये गैसेस क्या होती है एटमॉस्फेयर में जाना स्टार्ट कर देती है। और जब एटमॉस्फेयर में जाती है तो ये कुछ गैसेस जो होती है वो ट्रांसमिट कर जाती है और कुछ ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेस जो होती है वो रिफ्लेक्ट होकर वापस अर्थ पे ही रह जाती है, जिसकी वजह से आपका अर्थ जो है पूरा ठंडा नहीं होता, वार्म होता है, मतलब वो गर्म होता है। और कुछ गैसेस चली जाती है लेकिन कुछ गैसेस फंस के इसमें रह जाती है। तो इसीलिए क्या किया गया, ये आपका दिसंबर 11 1997 में इसे अडॉप्ट किया गया था, क्योटो जापान के अंदर हुआ था और जापान ने इसको 2005 के अंदर इसको अपने फोर्सफुली इसको लागू किया और हमने इस ट्रीटी पे 2002 के अंदर क्या किया था, साइन कर दिया था। तो यह इंट्रोडक्शन था। देन हम क्या करते हैं कि क्योटो प्रोटोकॉल के फीचर्स क्या क्या थे। सबसे पहला मैं बताऊं इसका फीचर की बात करूं मैं तो ग्रीन हाउस गैस का रिडक्शन करना टारगेट था इसका, कि हमें जो CO2 गैस है, CH4 gases, इन सभी गैसेस को कम से कम उत्सर्जित करना। अगर आप 1750 से लेके 2000 तक का ही अगर देखो तो इसमें सबसे ज्यादा जो ग्रीन हाउस गैसेस को इमिट करने वाला जो कंट्री का नाम है वो यूनाइटेड स्टेट का नाम आता है। ज्यादा से ज्यादा क्या करती है, उन्होंने तो इमिट करना स्टार्ट कर दिया कि हमें तो भैया जो प्रोडक्ट चाहिए वो चाहिए, बाहर में जाए Environment, बाहर में जाए कुछ भी, उन्होंने अंधाधुंध यूज किया। अब हमें उस चीज का क्या करना है, खामियां भरना पड़ रहा है। तो इसलिए हमें क्या करना है, अपने Environment को बहुत अच्छा करते हुए चलना है और Environment को अच्छा करने के लिए हमें सबसे पहले अपना एक ऐसा मोटिव बनाना पड़ेगा कि जो CO2 गैस है, मीथेन गैसेज है, इन सभी जो ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेज है, उन गैसेस को हमें क्या करना होगा, कम से कम यूज करना होगा। ऐसे लॉज बनाए जाए, ऐसे यूज किए जाए ताकि हमारा टारगेट कमिटेड हो जाए। तो इससे हमें कमिटेड रहेगा और प्रतिबंध लगा दो, कोई यूज करता है तो उसे दंड मिलेगा, ये चीज मिलेगा, तो वो अपने आप से यूज करना बंद कर दे। मतलब जो 1990 की जो रिपोर्ट आई थी उससे 5.2% आपको कम करना है, ये इस रेंज में बताया गया। इस लॉ में ग्रीन हाउस इफेक्ट है। फ्लेक्सिबिलिटी मैकेनिज्म की बात की जाए, लचीलापन, तो इसमें आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, रिडक्शन फ्लेक्सिबल कर दिया गया, मतलब यूज करो बट इतना ही यूज करो ताकि आपके लिए बेस्ट रहे, क्योंकि जो आप कर रहे हो उससे आपको इम्पैक्ट होने वाला हो और किसी को नहीं। तो लचीलापन तंत्र देखा गया, देशों में अपने उत्सर्जन कटौती लक्ष्यों को अधिक लागत प्रभावी ढंग से पूरा करने में मदद करने के लिए क्योटो प्रोटोकॉल के तीन बाजार आधारित तंत्र पेश किए गए। उत्सर्जन व्यापार, इमिशन ट्रेडिंग किए गए, क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म, ये तो आप समझ जाओगे क्लीन कैसे करना है, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट चलाओ, स्वच्छ भारत अभियान देखा होगा आपने, ये चलाया जाए, तो ऐसे ऐसे कुछ अभियान चलाने चाहिए। फिर यहाँ पे है जॉइंट इंप्लीमेंटेशन, संयुक्त कार्यान्वयन, तो इसके अंदर भी देशों को उत्सर्जन कम करने वाली परियोजनाओं पर निवेश करके उत्सर्जन कटौती क्रेडिट अर्जित कर सकते थे। मतलब ज्यादा से ज्यादा हमें फोकस इस पे रहना है कि कम से कम हमें CO2 gas, methane gas, जो भी ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसेज है, कम से कम हमें इमिट करना है ताकि आप अपने Environment को ठीक कर सको। देन आता है अनुकूल एंड वित्तीय सहायता। क्या होता है? एडेप्टेशन एंड फाइनेंशियल असिस्टेंस, मतलब किसी को अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रही है तो उन्हें उनकी भी सहायता मिली जाए ताकि क्लाइमेट चेंज के ऊपर इम्पैक्ट ना डाले। ऐसा नहीं कि भैया पैसे चाहिए और तुम क्लाइमेट को खराब किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, किए जा रहे हो, उसके कारण से तुम भैया पैसे ले लो लेकिन क्लाइमेट को खराब मत करो। डेवलपिंग कंट्री है, डेवलप करना चाह रहे हैं अपने आप को, तो वो चाहेंगे कि मैं इस तरीके से डेवलप करूं। कंप्लायंस मैकेनिज्म की बात करें हम तो यहाँ पे आता है अनुपालन तंत्र। प्रोटोकॉल में यह सुनिश्चित करने के लिए अनुपालन तंत्र शामिल है कि अनुबंध पक्ष में अपने उत्सर्जन कटौती लक्ष्यों को पूरा करे। एक लिमिट सेट कर दिया गया है कि उस लिमिट तक अगर कर रहे हो तो कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन लिमिट से ज्यादा कर रहे हो तब प्रॉब्लम जरूर आएगी। तो इमिशन को रिडक्शन करो, टारगेट सेट करके काम करो। तो सिंपल सी बात यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये आपका निष्कर्ष देखा गया कि जो आपका क्योटो प्रोटोकॉल जो था कमिटेड पीरियड जो एंडेड होना था वो 2012 में समाप्त हो गई, जिससे कि क्लाइमेट जो चेंज हो रहा था उस क्लाइमेट चेंज के ऊपर हमने पूरा पूरा अपना योगदान दिया। और इस 2015 में जो पेरिस समझौता हुआ अपनाया गया और पेरिस समझौता में क्योटो प्रोटोकॉल द्वारा रखी गई नींव पर आधारित है, लेकिन इनमें से स्वच्छता के लिए जलवायु कार्रवाई के लिए अधिक समावेशी और लचीला दृष्टिकोण शामिल है। विकसित और विकासशील दोनों देशों का उत्सर्जन कटौती में राष्ट्रीय योगदान है। सिंपल सी बात में ये कही जाए इन द कंक्लूजन के अंदर कि क्योटो प्रोटोकॉल एक सिंपल सी वो लॉ है जो आपके Environment को ग्रीन हाउस इफेक्ट से बचाना चाहती थी, जिसके लिए पेरिस समझौते में ये बातें भी रखी गई। और दो हज़ार बारह में ये खत्म हो गया था वैसे क्योटो प्रोटोकॉल, 2015 में इसे रखा गया। और ये नहीं कि ओनली डेवलपिंग कंट्री का ही हाथ है ये ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ाने में और ये इम्पैक्ट डालने में, इसमें दोनों का ही पूरा पूरा हाथ है, डेवलपिंग हो या आपकी डेवलप्ड कंट्री हो। तो ये आपका कंक्लूजन था। आप कैसे इसे ठीक कर सकते हो, अपना एक ऐसा मोटिव बनाओ ताकि आप कम से कम ग्रीन हाउस इफेक्ट का इमिशन है वो करो। तो ये यहीं पे हमारा खत्म हो जाता है। तो ये क्लाइमेट चेंज पे और ग्लोबल वार्मिंग Environment से ही रिलेटेड है। तो Environment के बारे में आपने इतने क्वेश्चन पढ़ लिए तो ऐसे ये जो आएंगे लो तो उन्हें आप इजीली तरीके से कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा सीएनजी व्हीकल्स इन दिल्ली, मतलब दिल्ली में सीएनजी वाहन का चलाना इस क्यों जरूरत पड़ी, हमें इसकी क्यों नीड पड़ी। तो सबसे पहला इसका जरूरत पड़ने का रीजन यही है कि जितनी ज्यादा पॉल्यूशन करोगे एयर की क्वालिटी को उतना ज्यादा खराब करोगे। तो एयर की क्वालिटी को बचाने के लिए हम एक लिमिट कर दिया जाए, इसी के लिए सीएनजी का वो व्हीकल्स का यूज किया जाना लगा। अब हमने जो एक अचीवमेंट की है वो अचीवमेंट है हमने वर्ल्ड के सबसे ट्वेंटी मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी में अपना नाम दर्ज करवा लिया है। और इस चीज को देखते हुए हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया है कि इनिशिएटिव चलाया है कि कम से कम जो है पॉल्यूशन को कम करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, पर्यावरण को खत्म करने, एनवायरनमेंट के इकोसिस्टम जो है उसे बनाए रखने के लिए हमें कुछ ना कुछ योगदान देना पड़ेगा, प्रदूषण को कम करना पड़ेगा। तो व्हीकल से निकलने वाले जो भी पॉल्यूशन होते थे वो जानते हो कि गैसेज निकलते वो जाके आपके एयर में मिल जाते हैं, वो एयर को बिल्कुल खराब कर देते। सेकंड आता है वायु प्रदूषण हुआ, उसके साथ कुछ ऐसे पार्ट्स भी होते हैं जो पानी में मिलते हैं। यमुना का पानी हम शुद्ध पानी कहते हैं, लेकिन अब जो है इतना गार्बेज हो गया कि इतना ज़्यादा पॉल्यूटेंट इंडस्ट्री के सारे पॉल्यूशन उसके ही अंदर आ चुके हैं, तो वाटर पॉल्यूशन का रीजन बनता है। तो इसकी जगह अब हमारा इनिशिएटिव है सीएनजी गैसेस का यूज करना स्टार्ट करें, जो क्या है हमारे रिन्यूएबल रिसोर्सेज, मतलब नवीकरणीय संसाधन है जो कि कम मात्रा में हमें पॉल्यूशन करके देते हैं। इनिशिएटिव क्या है, किस लिए ये यूज किया गया, तो इंप्रूव किया जाए एयर क्वालिटी, जो वायु की गुणवत्ता है उसमें इंक्रीज किया जाए, परिवहन से जो निकलने वाली जो गैसेज है उन चीजों को कम किया जाए, गैसेज जो है एयर में मिलकर एयर पॉल्यूशन को बढ़ाती है। Provide affordable and environmental friendly transport, मतलब आपको किफायती और पर्यावरण के अनुकूल परिवहन मिले ताकि वो पॉल्यूशन भी कम करे और आपको एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए भी चीजें मिल जाए। इनहेंस करो नेशनल फ्यूल सिक्योरिटी को, मतलब राष्ट्रीय ईंधन सुरक्षा को बढ़ावा देना चाहिए। इसी बेस पे क्या किया गया है, जो आपका सर्वोच्च न्यायालय है, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने अप्रैल 2001 के अंदर एक लॉ बनाया जिसमें कहा गया कि सभी सार्वजनिक, मतलब ऐसे ट्रांसपोर्ट, पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलते हैं, व्हीकल्स चलते हैं, वो सभी सीएनजी बेस्ड चलेंगे ताकि पॉल्यूशन कम से कम हो। होगा, लेकिन उतना ज्यादा पॉल्यूशन नहीं जितना ज्यादा अभी होता है। ये चीज बताया गया ताकि एनवायरमेंट को ठीक किया जाए। लाभ क्या है, एडवांटेजेस क्या है आपके सीएनजी के, तो सबसे पहला एडवांटेज है जो व्हीकल्स होते हैं सीएनजी के वो 40 टू 50% सस्ते होते हैं, आपके लिए एक्सपेंसिव नहीं होते, इनएक्सपेंसिव होते हैं। सीएनजी जो है मेंटेनेंस भी बहुत इजीली हो जाता है, कम लागत में मेंटेनेंस हो जाता है। इसका लाभ ये भी है कि ये आपका जो इंजन है इसका नॉइस पॉल्यूशन बहुत कम करता है एडवांटेज में। डिसएडवांटेजेस में क्या होती है, सबसे पहला है कि इंक्रीज एग्जॉस्ट वाल्व वेयर, मतलब जो निकास वाल्व हिसाब में वृद्धि होती है, मतलब जितना ज्यादा एयर होता है ना जहाँ से गैस वेस भरते हैं वो बहुत तेजी से घिसाव होता है। लिमिटेड सर्विस अवेलेबल होता है, मतलब देखा जाए तो सीएनजी आप दिल्ली से बाहर चले जाओ, दिल्ली एनसीआर से, तो वहाँ सीएनजी आपको बहुत कम जगह पे मिलेगी। बूटिंग स्पेस भी बहुत कम होती है इसके अंदर। Limited availability of fuel station, station भी बहुत कम मिलते हैं इसके। तो ये सभी चीजें सीएनजी है तो हमारे लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, बट ये निष्कर्ष कंक्लूजन यही चीज यहाँ पे आता है लास्ट में कंक्लूजन कि आपके लिए बेस्ट है, हेल्पफुल है, सब कुछ है, एनवायरनमेंट इको फ्रेंडली है, बट ये आपका रिन्यूएबल एनर्जी ऑफ सोर्स है। सीएनजी मतलब कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है, इसका फुल फॉर्म देखा जाए, और ये रिन्यूएबल रिसोर्सेज है जो कि आपका क्या है, बहुत लॉन्ग टाइम तक चलेगा, ऐसा खत्म नहीं होने वाला। मिक्स किया जाता है बायोमीथेन के साथ, अगर इसे मिक्स कर दिया जाता है तो उसकी वजह से जो गैसेज निकलती है वो बहुत ज़्यादा हमें फायदेमंद होती है। तो हम जानते हैं कि अगर कोई चीज़ हम न्यू लेके आ रहे हैं तो उसकी चुनौतियाँ, चैलेंजेस होंगे ही होंगे। तो चैलेंजेस भी है तो हमारे पास उसकी एडवांटेजेस भी है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप एनवायरनमेंट के अंदर पॉल्यूशन को फैलाओगे वो क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट करेगा, और क्लाइमेट चेंज को इफेक्ट करेगा तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होगा। तो उस चीज़ों को बनाने के लिए हमने क्या किया, जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, मतलब आपका जो गैर नवीकरणीय संसाधन है, उसको हमने कम किया धीरे धीरे, और उनको कम करने के बाद हमने क्या किया है कि जो बदलाव आते गए हैं हमारे लिए, क्योंकि वो जो पॉल्यूशन करते हैं उनका पॉल्यूशन का जो रीज़न बनता है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज का, वो पॉल्यूशन हमारे लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है, क्योंकि उसकी वजह से जो एयर है उस एयर के अंदर गैसेज मिल जाती है, और अनवांटेड जो गैसेज है वो अगर एयर के अंदर मिल रही है तो वो एयर पॉल्यूशन का रीज़न बन जाती है। तो वो उसकी जगह पे हमने एक नया इनिशिएटिव चलाया कि अब हम नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज की जगह पे रिन्यूएबल रिसोर्सेज का यूज करेंगे, और जो आने वाली पीढ़ी है उसके Sustainable development को लेके हम सारे काम करेंगे, फ्यूचर को देखते हुए सारे काम करो। तो ये आपका कंक्लूजन था। एट द लास्ट हमने ये पूरे क्वेश्चंस जो थे इसके अंदर सारे क्वेश्चंस हमने खत्म कर लिए विद शॉर्ट नोट्स। पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे यहाँ पे खत्म हो चुके हैं। I hope आपको ये सारे क्वेश्चन बहुत ईजीएस्ट वे में और अच्छे तरीके से समझ आ गए होंगे। कोई भी डाउट होता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, नीचे कमेंट बॉक्स में बेझिझक आप बता सकते हो। किसी भी पोर्शन में कहीं भी आपको डाउट आता है तो इस नोट्स की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दी है, जरूर डाउनलोड कर लेना, क्योंकि बेस्ट वे में पढ़ने के लिए आपको बेस्ट एक नोट्स आपको मिलना चाहिए। इसी के साथ आज की क्लास हम यहीं पे खत्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में ऐसे धमाकेदार और मजेदार टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बने रहे विक्की वर्मा के साथ। जय हिंद, जय भारत।